Hello everyone, welcome back to the Ideal Expert channel. तो प्रीवियस वीडियो में हमने यूआई डिज़ाइन के बारे में बात किया एंड कम्प्लीटली Book App के बारे में बात किया। तो इस Book App को अभी हम क्रिएट करने वाले हैं हमारे Android Studio में। तो सबसे पहले आपको इस प्रोजेक्ट को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको Android Studio को ओपन करना है। तो मैं अभी Android Studio को ओपन कर देता हूँ। ओके, इसको ओपन करने के बाद अभी आपको मेक श्योर आपको इंटरनेट कनेक्ट होना चाहिए। तो मैं इंटरनेट को कनेक्ट कर देता हूँ। इंटरनेट कनेक्ट होने के बाद आपको सबसे पहले Android Studio में आना है एंड न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना है। तो मैं न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कर दिया है। जैसे हम न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसी एक्टिविटी ओपन हो जाएगी। फोर्थ नंबर में दिखाई दे रही है एम्प्टी एक्टिविटी, इसको हम सिलेक्ट करेंगे एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद अभी आपके सामने नेम का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ से Book App एंटर कर देना है या फिर जो भी आपका प्रोजेक्ट का नेम रहेगा उसको आपको यहाँ से एंटर कर देना है। तो मैं यहाँ से आपको Book App का नेम एंटर कर देता हूँ। यहाँ पे जो सेकंड में दिखाई दे रहा है पैकेज नेम, यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है पैकेज नेम मीन्स क्या होता है, एक हमारे ऐप की यूनिक आइडेंटिटी होती है। मीन्स कोई भी जैसे प्ले स्टोर पे सर्च करता है तो पैकेज नेम हमें हेल्प करता है हमारा ऐप रैंक करने में या फिर डिटेक्ट करने में। ओके, अभी जो थर्ड ऑप्शन दिखाई दे रहा है सेव लोकेशन, मीन्स हमारा प्रोजेक्ट ये कहाँ पे सेव होगा, कौन से फाइल मैनेजर में सेव होगा। तो यहाँ से आप कोई भी लोकेशन सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं बाय डिफॉल्ट रहने देता हूँ। एंड लैंग्वेज आपको जावा ही सिलेक्ट करनी है क्योंकि जो भी हम वर्क करने वाले हैं वो जावा पे ही करने वाले हैं। यहाँ से आपको मिनिमम एच डी के 5.0 सिलेक्ट कर देना या फिर आपके मर्जी से आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे कुछ एरर शो हो रहा है, you app will run on approximately 98%, क्योंकि आपने जितने भी अभी नए लॉन्च हुए मोबाइल उतने में भी आपको लॉलीपॉप देखने के लिए मिल जाएगा। ओके, तो इसलिए यहाँ पे शो हो रहा है 98.0। अभी हम क्या करते हैं, फिनिश बटन पे क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे हमारा इंटरनेट डिस्कनेक्ट कर हो चुका है, इसलिए मैं सबसे पहले इंटरनेट को कनेक्ट कर देता हूँ। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने इंटरनेट को कनेक्ट कर दिया है। अभी मैं फिनिश बटन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं फिनिश बटन पे क्लिक कर देता हूँ यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे शो हो रहा है scanning file to index, updating index, तो मीन्स यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो चुका है। तो हम ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक वेट करते हैं, तभी हम अपने प्रोजेक्ट पे वर्क कर सकते हैं। ओके, तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आ चुका है ग्रेडल सिंक फिनिश। अभी हम क्या करते हैं, अभी यूआई डिजाइन को अभी हम क्रिएट करते हैं। तो मैं आपको सबसे पहले स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ कि किस हम यूआई डिजाइन को क्रिएट करने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं इस यूआई डिजाइन को हम सबसे पहले क्रिएट करने वाले हैं, क्योंकि जैसे हम स्प्लैश स्क्रीन के बाद हमारा यूआई डिजाइन इसी ओपन होता है। ओके, तो इस यूआई डिजाइन को हम क्रिएट करेंगे। तो इसको क्रिएट करने के लिए सबसे पहले हम एक रिलेटिव लेआउट लेंगे एंड रिसाइकलर व्यू को प्रिंट कर देंगे। तो चलिए चलते हैं हम एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल में। तो आप देख सकते हो यहाँ पे आ चुके हैं एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल में।
एंड यहाँ से हम जो यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट दिखाई दे रहा है कंस्टिट्यूएंट लेआउट, इसको चेंज करके हम लिख देते थे रिलेटिव लेआउट। ओके, एंड इसके बाद इसको हम आईडी डिक्लेयर कर देते हैं, ID at the rate ID R L. ये होने के बाद अभी हम बैकग्राउंड सिलेक्ट कर देते हैं, क्योंकि रिलेटिव लेआउट में भी हमारा बैकग्राउंड शो होना चाहिए। तो यहाँ से आपको टाइप करना है, जो मैं कलर टाइप कर रहा हूँ zero seven one D three two. Okay, इसको आपको टाइप करना है। इसके बाद इस टेक्स्ट व्यू को रिमूव कर देना है, तो मैं इस टेक्स्ट व्यू को रिमूव कर देता हूँ। देन यहाँ से अभी हम रिसाइकलर व्यू को सिलेक्ट कर देते हैं। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे मैं इमेज में सिलेक्ट कर, शो कर देता हूँ आपको, ये जो दिखाई दे रहा है रिसाइकलर व्यू, इसको हमें शो करना है। तो मैं यहाँ से सिलेक्ट करूंगा रिसाइकलर व्यू एंड विड्थ इसको आपको दे देनी है मैच पेरेंट एंड हाइट आपको दे देनी है मैच पेरेंट एंड यहाँ से आपको आईडी डिक्लेयर करनी है, ID at the rate ID recycler view. इसके बाद आपको मार्जिन बॉटम दे देनी है एंड मार्जिन टॉप देनी है। तो margin top and margin bottom हम इसलिए देंगे क्योंकि आप देख सकते हो ये जो रिसाइकलर व्यू है यहाँ पे, यहाँ से तो यहाँ तक हमने मार्जिन टॉप दी है क्योंकि हमारा यहाँ पे टूल बार भी इंक्रीमेंट है एंड यहाँ पे मार्जिन बॉटम भी हमने दी है। तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ margin top sixty D P and margin bottom को भी इम्प्लीमेंट कर देता हूँ, margin bottom seven D P. Okay, and इसको मैं अभी क्लोज कर देता हूँ। तो अभी हम इस बैकग्राउंड को चेंज कर देते हैं क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट दूसरा यहाँ पे शो हो रहा होगा जो कलर है, तो मैं इसको कोई भी कलर दे देता हूँ अभी के लिए। तो यहाँ से मैं इसको सिलेक्ट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो अभी हमारा बैकग्राउंड इम्प्लीमेंट हो चुका है एंड रिसाइकलर व्यू को भी हमने इम्प्लीमेंट कर दिया है। अभी हम क्या करते हैं, जो हमने यूआई डिजाइन का रिसाइकलर व्यू इम्प्लीमेंट किया है उसको अभी हम जावा कोड में लिख देते हैं। तो मैं आ जाता हूँ मेन एक्टिविटी डॉट जावा में एंड रिसाइकलर व्यू को डिक्लेयर कर देता हूँ। तो यहाँ पे लिख देते हैं हम रिसाइकलर व्यू, <clears throat> रिसाइकलर व्यू एंड यहाँ से हम डिक्लेयर कर देंगे रिसाइकलर व्यू, जो हमारा रिसाइकलर व्यू है क्योंकि हमने यहाँ पे नेम दिया था इज इक्वल टू ब्रैकेट में हम जो भी रिसाइकलर व्यू है इसको डिक्लेयर करेंगे एंड यहाँ से find view by ID implement कर देंगे, R dot I D dot जो हमने यहाँ से आईडी दी थी। तो मैं सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल में जाके यहाँ पे देख सकते हो है ये हमने यहाँ पे आईडी इंप्लीमेंट की थी, उसी आईडी को यहाँ पे हम इम्प्लीमेंट करेंगे। ओके, तो अभी हमने रिसाइकलर व्यू का कंप्लीट वर्क कर दिया है। अभी हम क्या करेंगे, लेआउट प्रोडक्ट को क्रिएट करेंगे। तो लेआउट प्रोडक्ट आपको मैं सबसे पहले दिखा देता हूँ, जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है बुक वन, ये इतना यूआई डिजाइन जो आपको शो हो रहा है, इसको अभी हमें क्रिएट करना होगा, क्योंकि हम रिसाइकलर व्यू में सेम ऐसे ही क्रिएट करते हैं, एक को क्रिएट करते हैं एंड बाकी को हम प्रिंट करते हैं। ओके, तो मैं यहाँ पे अभी एक कोई भी लेआउट क्रिएट कर देता हूँ। तो मैं लेआउट में चला जाता हूँ एंड यहाँ से इसको सिलेक्ट कर देता हूँ, write new layout resource file, इस पे मैं क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ से अभी आपको फाइल नेम एंटर करने के लिए बोलेगा, तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर देता हूँ लेआउट प्रोडक्ट। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे फाइल नेम एंटर कर दिया है एंड यहाँ से कंस्टिट्यूएंट लेआउट को चेंज करके हम लीनियर लेआउट इंप्लीमेंट करेंगे एंड ओके बटन पे क्लिक करेंगे। तो अभी हमने सक्सेसफुली लेआउट प्रोडक्ट को क्रिएट कर दिया है। इसके बाद अभी हम कार्ड व्यू को इम्प्लीमेंट करेंगे। तो कार्ड व्यू मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ। ये आप देख सकते हो इस इमेज में, यहाँ पे हमने सबसे पहले कार्ड व्यू को इम्प्लीमेंट किया है। तो मैं इसलिए कार्ड व्यू को यहाँ से सिलेक्ट कर देता हूँ एंड विड्थ इसकी लिख देते हैं मैच पेरेंट। तो विड्थ हमने मैच पेरेंट इम्प्लीमेंट किए एंड हाइट आपको 80 डीपी दे देना है, तो मैं 80 डीपी दे देता हूँ एंड एंटर कर देना है। इसके बाद आपको कार्ड व्यू की आईडी दे देनी है, ID at the rate ID card view. Okay, ये होने के बाद आपको अगेन एंटर करना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अभी हमारा कार्ड व्यू शो हो रहा है। अभी हम लेआउट मार्जिन टॉप दे देते हैं। मार्जिन टॉप अभी हम फोर डीपी दे देना है एंड मार्जिन बॉटम भी आपको दे देना है फोर डीपी। ओके, ये होने के बाद मार्जिन स्टार्ट दे देना है आपको, margin start eight DP and margin end eight DP. तो भी आपको सबसे पहले मैं समझा देता हूँ ये मार्जिन टॉप क्या है, मार्जिन बॉटम क्या है। तो देखो मार्जिन टॉप मीन्स ये देखो यहाँ पे कितनी स्पेस शो हो रही है एंड मार्जिन बॉटम मीन्स यहाँ पे कितनी स्पेस शो हो रही है। Okay, and margin start means यहाँ पे हमने कितना स्पेस दिया है एंड मार्जिन एंड मीन्स यहाँ पे हमने कितना स्पेस दिया है। ओके, तो आई होप आपको इतना पार्ट समझ में आया होगा। इसके बाद अभी हम अगेन एंटर करेंगे एंड यहाँ से अभी हम बैकग्राउंड को चूज कर देंगे। Background hash F D F D F D, इस कलर को आपको चूज करना है। ये वाइटिश कलर में ही आ जाता है। मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ, तो देख सकते हो हमारा कार्ड भी व्हाइट कलर में ही है, इसलिए हमने इस कलर को चूज कर दिया है। इसके बाद अभी हम एंटर कर देते हैं एंड यहाँ से फोरग्राउंड सिलेक्ट कर देते हैं। तो देखो इसके हम सबसे पहले इसको क्यों सिलेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि कोई भी जब रिसाइकलर व्यू पे क्लिक करता है तो वहां पे हमने सिलेक्टेबल आइटम को इम्प्लीमेंट करना होता है, इसलिए हम इस फोरग्राउंड को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। तो यहाँ से मैं लिख दे देता हूँ foreground question mark attribute and selectable item background. Okay, इसके बाद आपको एंटर करना है एंड यहाँ से आपको एंटर करना है कार्ड कॉर्नर रेडियस। तो कार्ड कॉर्नर रेडियस हम एट डी पी दे देंगे एंड यहाँ से अभी हम एंटर कर देंगे एंड कार्ड एलिवेशन भी हम सेम एट डी पी दे देंगे। तो मैं इसको भी आपको सबसे पहले समझा देता हूँ ये card corner radius and card elevation क्या है। तो आप देख सकते हो ये जो आपको थोड़ी सी एलिवेशन दिखाई दे रही है एंड जो रेडियस दिखाई दे रही है यही इसको कार्ड कॉर्नर रेडियस बोलते हैं। ओके, तो अभी हमने कम्प्लीटली कार्ड व्यू का वर्क कर दिया है। आपको इस कार्ड व्यू को ऐसे क्लोज नहीं करना है, इसको आपको ऐसे क्लोज करना है। ओके, मीन्स आपको बस एरो इम्प्लीमेंट करना है। तो इसके अंदर अभी हम रिलेटिव लेआउट को इम्प्लीमेंट करेंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हम रिलेटिव लेआउट लेंगे एंड एक इमेज व्यू लेंगे एंड उसमें एक टेक्स्ट व्यू लेंगे। तो चलो जल्दी से हम प्रोजेक्ट में चले जाते हैं एंड रिलेटिव लेआउट को इम्प्लीमेंट कर देते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ से हमने रिलेटिव लेआउट को चूज कर दिया है। आपको यहाँ से विड्थ दे देनी है मैच पेरेंट एंड हाइट भी आपको दे देनी है मैच पेरेंट। एंड यहाँ से अभी हम बैकग्राउंड को चूज कर देते हैं जो भी हमारा रिलेटिव लेआउट रहेगा। तो मैं सबसे पहले इसको तो वाइट ही कलर दे देता हूँ, इसलिए हमने यहाँ पे एंटर किया हैश ट्रिपल एफ। ओके, इसके बाद अभी हम एंटर करेंगे एंड यहाँ से अभी हम पैडिंग को एंटर करेंगे सिक्सटीन डी पी। एंड जो यहाँ पे रिलेटिव लेआउट दिखाई दे रहा है इसको अभी हम क्लोज भी कर देते हैं। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे रिलेटिव लेआउट अच्छे से शो हो रहा है। अभी हम इस रिलेटिव लेआउट में इमेज व्यू को इम्प्लीमेंट करेंगे, क्योंकि हमारे यूआई डिजाइन में यहाँ पे एक इमेज व्यू है एंड एक टेक्स्ट व्यू है। तो भी आपको ध्यान में रखना है ये जो इमेज व्यू है वो सर्कुलर है, तो अभी हमें लाइब्रेरी को इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा सर्कुलर इमेज व्यू पे। ठीक है, तो ये जो आपको दिखाई दे रही है implementation com dot circular image view, तो इस डिपेंडेंसी को मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। तो मैं इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ एंड ग्रेडल स्क्रिप्ट को ओपन कर देता हूँ। तो इसको इंक्रीज कर देंगे एंड ग्रेडल स्क्रिप्ट को ओपन करेंगे एंड बिल्ड डॉट ग्रेडल पे क्लिक करेंगे एंड ये जो डिपेंडेंसी दिखाई दे रही है इसकी इसमें इसको पेस्ट कर देंगे। तो मैंने कंट्रोल भी यहाँ पे कर दिया एंड अभी हम सिंक नाउ पे क्लिक करेंगे। बट आपको ध्यान में रखना है सिंक नाउ पे क्लिक करने से पहले आपको इंटरनेट कनेक्ट कर देना है। तो मैं अभी सिंक नाउ पे क्लिक कर देता हूँ। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड फिनिश हो चुका है। अभी हम इंटरनेट को डिस्कनेक्ट कर देते हैं एंड लेआउट प्रोडक्ट पे क्लिक कर देते हैं। ओके, एंड इस रिलेटिव लेआउट में अभी हम इमेज व्यू को सिलेक्ट करेंगे। तो सबसे पहले मैं एंटर कर देता हूँ एंड इमेज व्यू, बट आपको ध्यान में रखना है यहाँ पे सर्कुलर इमेज व्यू जो दिखाई दे रही है इसको आपको सिलेक्ट करना है एंड विड्थ यहाँ से आपको दे देनी है सिक्सटी डीपी एंड हाइट आपको दे देनी है सिक्सटी डीपी।
एंड इसको हम आईडी डिक्लेयर करेंगे, ID at the rate ID image view. तो मैं आपको सबसे पहले समझा देता हूँ विड्थ एंड हाइट, तो ये तो आपको पता ही होगा कि इस इमेज व्यू की हाइट एंड विड्थ कितनी रहेगी। एंड इसको हमने आईडी डिक्लेयर कर दिए। तो आप देख सकते हो यहाँ पे इमेज व्यू हमारा शो हो रहा है। इसके बाद हम सेंटर वर्टिकल सिलेक्ट करेंगे, सेंटर वर्टिकल ट्रू, क्योंकि हमारा जो इमेज है वो कम्प्लीटली सेंटर में होना चाहिए, इसलिए हमने सेंटर वर्टिकल ट्रू इम्प्लीमेंट कर दिए। इसके बाद हम भी हम मार्जिन राइट दे देंगे, मार्जिन राइट हम देंगे। आपको मैं सबसे पहले दिखा देता हूँ यूआई इमेज मार्जिन राइट यहाँ पे 16 डीपी है, इसलिए हम 16 डीपी यहाँ पे एंटर कर देते हैं, 16 डीपी। ओके, तो अभी आप देख सकते हो हमारा इमेज व्यू यहाँ से तो यहाँ तक है, 16 डीपी इंप्लीमेंट कर दिए। इसके बाद अभी हम बैकग्राउंड को चूज करेंगे। तो बैकग्राउंड, तो बैकग्राउंड आपको मैं बाय डिफॉल्ट प्रोवाइड कर दूंगा। ये जो दिखाई दे रहा है आपको इमेज, इसकी जगह आपको कोई भी बैकग्राउंड इंप्लीमेंट कर सकते हो आपके मर्जी से, जो भी आपका ऐप, अ, लोगो रहेगा। ओके, तो मैं सबसे पहले अपने फोल्डर में चला जाता हूँ। ये जो इमेज दिखाई दे रही है तो मैं इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ एंड प्रोजेक्ट में आके ड्रॉबल में इसको कंट्रोल वी से पेस्ट कर देता हूँ एंड ओके बटन पे क्लिक कर देता हूँ। अगेन ओके करेंगे एंड जो हमने पेस्ट की इस इमेज को हम सिलेक्ट करेंगे, common full open on phone. Okay, इसके बाद अभी हम क्या करेंगे, एंटर करेंगे। ओके, तो मैं एंटर कर देता हूँ सबसे पहले एंड स्केल टाइप आपको चूज करना है, scale type centre crop, centre crop. Okay, centre crop से क्या होता है, जो भी हमारा इमेज रहेगा वो कम्प्लीटली अच्छे से विजिबल हो जाएगा। एंड यहाँ से आपको ट्रांजिशन नेम दे देना है, तो मैं जल्दी से नेम दे देता हूँ, transition name share view. And इसको भी आपको क्लोज कर देना है, क्योंकि हमने ये जो इमेज व्यू है इसको भी हमने कम्प्लीटली क्रिएट कर दिया है। तो आप देख सकते हो ये जो इमेज व्यू है अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। अभी हम टेक्स्ट व्यू को इम्प्लीमेंट करेंगे। यहाँ पे जो बुक वन दिखाई दे रहा है इसको हम इम्प्लीमेंट करेंगे। तो मैं यहाँ से सिलेक्ट कर देता हूँ टेक्स्ट व्यू विड्थ हम दे देंगे यहाँ से मैच पेरेंट एंड हाइट हम दे देंगे रैप कंटेंट। एंड यहाँ से आपको एंटर करना है एंड यहाँ से आपको आईडी चूज करना है, ID at the rate ID text view title. तो हमने यहाँ से हाइट एंड विड्थ चूज कर दी एंड जो हमने आईडी थी उसको भी सिलेक्ट कर दिया। यहाँ से मैं टेक्स्ट दे देता हूँ, टेक्स्ट। तो बाय डिफॉल्ट कोई भी हम टेक्स्ट हेलो वर्ल्ड ही देते हैं, तो इसलिए मैं हेलो वर्ल्ड ही दे देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो टेक्स्ट व्यू है विजिबल हो रहा है। तो अच्छे से विजिबल नहीं हो रहा है, इसलिए मैं टेक्स्ट कलर यहाँ से चूज कर देता हूँ। Text colour hash two zero one F one F, sorry यहाँ से मिस्टेक हो गई, इसलिए अच्छे से मैं दे देता हूँ वन एफ। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पे अच्छे से ब्लैक कलर शो हो रहा है। अभी हम इस टेक्स्ट स्टाइल को भी चेंज कर देते हैं बोल्ट में एंड एंटर पे क्लिक करेंगे। अभी आपको क्या करना है, मार्जिन लेफ्ट दे देनी है। तो सबसे पहले मार्जिन लेफ्ट देने से आपको यहाँ से टू एंड ऑफ करना है, क्योंकि ये जो इमेज व्यू है इसके राइट हैंड साइड में रहेगी, ठीक है, इसलिए हम दे देंगे to end of at the rate I D and जो इमेज व्यू है इसकी आईडी हम सिलेक्ट कर देंगे। तो आप देख सकते हो जैसे हमने इमेज सिलेक्ट कर दिया है, आईडी इंप्लीमेंट कर दी, तो यहाँ पे इसके राइट में ये आ चुका है। अभी हम इसको सेंटर में लेके आएंगे, तो इसको सेंटर में लेके आने के लिए हम एंटर करेंगे layout centre vertical true and यहाँ से आपको मार्जिन लेफ्ट भी एंटर कर देना है। तो मैं यहाँ से मार्जिन लेफ्ट दे देता हूँ फिफ्टीन डीपी। तो अभी आप देख सकते हो अभी हमने कम्प्लीटली वर्क कर दिया। ये जो यूआई दिखाई दे रहा है आपको बुक वन का, ये हमने कम्प्लीटली यहाँ पे क्रिएट कर दिया है। तो अभी हम क्या करते हैं, जावा प्रोजेक्ट में चले जाते हैं, क्योंकि ये जो हमने इम्प्लीमेंट तो कर दिया है बट ये एक्सएमएल का फाइल है, मीन्स यूआई डिजाइन का पार्ट है। तो अभी हमें जावा फाइल भी क्रिएट करना होगा। तो इस जावा फाइल को अभी हम नेक्स्ट वीडियो में क्रिएट करेंगे। ओके, तो प्रीवियस वीडियो में हमने इस यूआई डिजाइन को क्रिएट किए थे। तो मैं सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल में रिसाइकलर व्यू को हमने इंप्लीमेंट किए थे एंड इस लेआउट प्रोडक्ट को क्रिएट किए थे। ओके, अभी हम क्या करेंगे, इसका जावा कोड क्रिएट करने वाले हैं। तो जावा कोड क्रिएट करने के लिए आपको एक क्लास क्रिएट करनी होगी। तो मैं सबसे पहले इस पैकेज नेम पे क्लिक कर देता हूँ, यहाँ पे राइट क्लिक कर देता हूँ, न्यू एंड जावा क्लास पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ से आपको प्रोडक्ट कोई भी आपको नेम दे देना है, तो मैं प्रोडक्ट दे देता हूँ।
प्रोडक्ट देने के बाद आपको एंटर करना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे पब्लिक क्लास प्रोडक्ट यहाँ पे बाय डिफॉल्ट आ चुका है। अभी हम क्या करेंगे, इसमें आईडी एंटर कर देंगे। तो मैं यहाँ पे आईडी दे देता हूँ private int ID, okay. And यहाँ से आपको देना है प्राइवेट स्ट्रिंग टाइटल, इसको क्लोज करना है एंड सेम यहाँ पे प्राइवेट इंट इमेज। तो मैं बाद में इसको समझाऊंगा कि ये हमने क्यों इम्प्लीमेंट किया है। अभी के लिए आपको इसको सिर्फ एंटर करते जाना है, प्राइवेट स्ट्रिंग लिंक, ओके। तो अभी आप देख सकते हो अभी हमने आईडी, टाइटल, इमेज, लिंक को क्रिएट कर दिया। अभी हम इसका सबसे पहले कंस्ट्रक्टर क्रिएट करेंगे। तो कंस्ट्रक्टर क्रिएट करने के लिए आपको एंटर करना है एंड यहाँ से आपको राइट क्लिक कर देना है, ओके। एंड यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है जनरेट, इस पे आपको क्लिक कर देना। तो जैसे में हम इस पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे कंस्ट्रक्टर का ऑप्शन मिल जाएगा। तो मैं इसको सबसे पहले सिलेक्ट कर देता हूँ एंड जो भी यहाँ पे है इसको आपको सिलेक्ट करना है। तो इसको सिलेक्ट करने के लिए आपको शिफ्ट डाउन क्लिक करना है, इसके बाद ओके पे क्लिक कर देना है। तो जैसे हम ओके पे क्लिक करेंगे तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे कंस्ट्रक्टर आपको शो हो जाएगा। इसके बाद हम गेटर एंड सेटर को भी इम्प्लीमेंट करेंगे। तो सेम, सेम स्टेप है, इसको आपको एंटर करना होगा, यहाँ पे राइट क्लिक करना होगा, जनरेट बटन पे क्लिक करना होगा एंड यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है गेटर एंड सेटर, इस पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। तो मैं इसको शिफ्ट डाउन से सिलेक्ट कर देता हूँ एंड ओके बटन पे क्लिक कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो अभी हमारा कम्प्लीटली प्रोडक्ट का वर्क हो चुका है। हमने इस आईडी को क्रिएट किया, इसके हमने कंस्ट्रक्टर क्रिएट कर दिए एंड गेटर एंड सेटर भी क्रिएट कर दिए। अभी हमें सेम जावा क्लास क्रिएट करना होगा क्योंकि अभी हमने तो प्रोडक्ट तो क्रिएट कर दिया, इसका अभी हमें इम्प्लीमेंट एडेप्टर में लगाना होगा। तो आपको पता होगा रिसाइकलर व्यू में सबसे पहले हम रिसाइकलर व्यू को इम्प्लीमेंट करते हैं, जैसे कि हमने इम्प्लीमेंट कर दिया। इसके बाद हम इसका प्रोडक्ट क्रिएट करते हैं एंड इसका जावा फाइल में भी प्रोडक्ट डॉट जावा क्रिएट करते हैं एंड एडेप्टर क्रिएट करते हैं। तो अभी हमारा एक स्टेप बाकी है एडेप्टर क्रिएट करना। तो मैं सबसे पहले पैकेज नेम पे क्लिक कर देता हूँ, राइट पे क्लिक कर देता हूँ, new and Java class and यहाँ पे दे देता हूँ प्रोडक्ट एडेप्टर, ओके। तो ये आपको ध्यान में रखना है, कैपिटल में रखना है प्रोडक्ट एडेप्टर एंड यहाँ से आपको सेम एंटर कर देना है। ये होने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे एडेप्टर क्रिएट हो चुका है। अभी आपको इसको एंटर करना है एंड यहाँ से आपको एंटर करते जाना है क्लास प्रोडक्ट व्यू होल्डर। तो आपको बाय डिफॉल्ट अच्छे अच्छे से इसको लिखते जाना है प्रोडक्ट व्यू holder and इसको एक्सटेंड करना है, extends recycler view dot view holder, okay, and इसको आपको ब्रैकेट से क्लोज कर देना। तो अभी यहाँ पे एरर शो हो रहा है, तो इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए आपको इसको सिलेक्ट कर देना है। तो मैं इसको सबसे पहले सिलेक्ट कर देता हूँ। यहाँ पे बल्ब शो होगा, इस पे आपको क्लिक करना है। एंड यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है क्रिएट कंस्ट्रक्टर मैचिंग सुपर, अभी आपको इस पे क्लिक कर देना है। जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा कंस्ट्रक्टर क्रिएट हो चुका है। अभी हम इसको क्या करते हैं, एंटर करते जाते हैं। तो आपको ध्यान में रखना है, इस रिसाइकलर व्यू होल्डर में आपको जो भी हमने लेआउट प्रोडक्ट में इम्प्लीमेंट किया है उसको हमें डिफाइन करना होगा। तो सबसे पहले हमने कार्ड व्यू क्रिएट किया था, ओके, एंड इसके बाद रिलेटिव लेआउट में हमने circular image view and text view, means हमें तीन बटन को इम्प्लीमेंट करना है। तो अभी हम प्रोडक्ट अडेप्टर में चले जाते हैं एंड कार्ड व्यू को सबसे पहले इम्प्लीमेंट करते हैं। कार्ड व्यू एंड इसको आपको आईडी दे देनी है, मीन्स नेम दे देना है card view, and same image view, इसको भी नेम दे देंगे हम image view, text view and इसको भी नेम दे देंगे text view title, text view title. ये होने के बाद अभी हम क्या करेंगे, इसको हम आईडी डिक्लेयर कर देंगे, means find view by ID. तो कार्ड व्यू नेम यहाँ से उठा लेते हैं हम, card view is equal to item view, क्योंकि हमने यहाँ पे आइटम व्यू पे ही क्लिक करना है ना, इसलिए हम आइटम व्यू पे इसको सिलेक्ट कर देते हैं। Item view dot find view by ID, sorry हमने यहाँ पे डॉट नहीं दिया इसलिए एरर शो हो रहा था। Find view by ID R dot I D dot card view, क्योंकि हमने कार्ड व्यू की भी आईडी सिलेक्ट की थी। तो मैं सबसे पहले आपको दे, दे दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो कार्ड व्यू की जो आईडी दी थी हमने कार्ड व्यू दी थी, इसलिए यहाँ पे हमने सिलेक्ट कर दिया कार्ड व्यू। अभी हम इमेज व्यू यहाँ से ले लेते हैं। Image view is equal to same item view dot find view by I D R dot I D dot image view. तो आप देख सकते हो हमने इमेज व्यू को भी इम्प्लीमेंट कर दिया। अभी हम टेक्स्ट व्यू को इम्प्लीमेंट कर देते हैं। नेम दिया था हमने text view title is equal to item view dot find view by I D R dot I D dot text view title.
ओके, एंड इसको मैं क्लोज कर देता हूँ। तो मैं आपको सबसे पहले इस कोड को समझा देता हूँ। ये जो लेआउट प्रोडक्ट है इसमें हमने कार्ड व्यू को इम्प्लीमेंट किए थे, इमेज व्यू को एंड टेक्स्ट व्यू को। इसी को ही हमने यहाँ पे अच्छे से डिक्लेयर कर दिया है रिसाइकलर व्यू डॉट होल्डर में। ओके, अभी हमें क्या क्रिएट करना है, पब्लिक क्लास एडाप्टर के ऊपर चला जाना है। ओके, तो मैं यहाँ पे इस पे क्लिक कर देता हूँ एंड इसको भी हम एक्सटेंड करेंगे रिसाइकलर व्यू से। तो यहाँ पे आपको एंटर करना है extends recycler view dot adapter and यहाँ से आपको एरे में दे देना आपको प्रोडक्ट व्यू होल्डर। मैं यहाँ से दे देता हूँ, इस एरे में प्रोवाइड कर देता हूँ प्रोडक्ट व्यू होल्डर। बट यहाँ पे आपको एरर दिखेगा, तो इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए आपको सेम इसको आपको सिलेक्ट कर देना है। तो मैं इसको सिलेक्ट कर देता हूँ। अरे हो चुका है हमारा सिलेक्ट एंड इस बल्ब पे क्लिक कर देना है एंड इम्प्लीमेंट मेथड पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे by default on create view holder, on bind holder and get item count यहाँ पे बाय डिफॉल्ट सिलेक्ट हो जाएंगे। अभी आपको ओके पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप ओके पे क्लिक करोगे तो आपके सामने आप देख सकते हो जो भी मेथड थे वो क्रिएट हो चुके। अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले गेट आइटम काउंट का कोड एंटर करेंगे। तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ, तो सॉरी हम इसको बाद में क्रिएट करेंगे। सबसे पहले हम product list view and context create कर देंगे। तो मैं सबसे पहले प्राइवेट यहाँ पे एंटर कर देता हूँ, प्राइवेट कॉन्टेक्स्ट, यहाँ पे कोई भी आप नेम एंटर कर सकते हो, M T X private list and यहाँ से आपको प्रोडक्ट चूज कर देना है। तो मैं दे देता हूँ यहाँ से प्रोडक्ट एंड यहाँ से आपको प्रोडक्ट लिस्ट जो भी नेम रहेगा इसको आपको दे देना है। तो भी आप देख सकते हो यहाँ पे हमने क्रिएट कर दिया है। तो अभी हम एंटर कर देते हैं, यहाँ पे स्पेस ले लेंगे सबसे पहले एंड राइट बटन क्लिक करेंगे एंड यहाँ से अभी आपको कंस्ट्रक्टर क्रिएट करना है। तो सेम कंस्ट्रक्टर क्रिएट करने के लिए आपको right generate and constructor button पे क्लिक कर देना है एंड इसको दोनों को भी सिलेक्ट करना है। तो दोनों को सिलेक्ट करने के लिए शिफ्ट डाउन पे क्लिक करना है एंड ओके बटन पे क्लिक कर देना है। तो भी आप देख सकते हो अभी हमने इसका कंस्ट्रक्टर क्रिएट कर दिया। अभी हम एक एक को मेथड को इम्प्लीमेंट करेंगे, means on create view holder, on bind holder and get item count. तो अभी हम सबसे पहले गेट आइटम काउंट पे आ जाते हैं एंड ये जो रिटर्न जीरो दिखाई दे रहा है इसको हम चेंज कर देते हैं। तो रिटर्न जो हमने यहाँ पे नेम लिखा था प्रोडक्ट लिस्ट, जितने हम प्रोडक्ट प्रोवाइड करेंगे उतना ही हमारा रिसाइकलर व्यू का साइज रहेगा, इसलिए हमने एंटर कर दिया product list dot size. Okay, ये होने के बाद आपको क्रिएट व्यू होल्डर में आ जाना। इसके बाद अभी हम लेआउट इन्फ्लेटर का यूज करेंगे। तो लेआउट इन्फ्लेटर, इसका नेम दे देते हैं हम इन्फ्लेटर। ओके, तो आपकी मर्जी से आप कोई भी नेम दे सकते हैं। Inflater is equal to layout inflater dot from. तो हम कहाँ से यूज करेंगे, जो हमने एम टी एक्स यहाँ पे सिलेक्ट किया है इसी कॉन्टेक्स्ट को हम प्रोवाइड कर देंगे एंड इसके बाद इसको क्लोज कर देंगे। एंड अभी हम व्यू को पास करेंगे, view, view is equal to inflater dot inflate and यहाँ से अभी हम जो लेआउट क्रिएट की थी लेआउट प्रोडक्ट्स, इसको हम सिलेक्ट करेंगे। ओके, क्योंकि हमें रिसाइकलर व्यू में इसी को शो करना है। तो R dot layout dot product layout products. Okay, ये होने के बाद आपको नल पॉइंटर एक्सेप्शन नहीं आना है, इसलिए नल को प्रोवाइड कर देना है, नल, एंड इसको आपको क्लोज करना है and return new and product view holder को मैं पास कर देता हूँ, प्रोडक्ट व्यू होल्डर व्यू, ये जो हमने यहाँ पे व्यू क्रिएट किया था इसको हम पास करेंगे। तो देख सकते हो अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है प्रोडक्ट व्यू होल्डर का एंड गेट आइटम काउंट का। अभी हमारा वर्क बाकी है ऑन बाइंड होल्डर का, तो मैं इसको भी क्रिएट कर देता हूँ जल्दी जल्दी। तो इस पे एंटर कर देता हूँ एंड मैं अभी प्रोडक्ट को यहाँ से सिलेक्ट कर देता हूँ, product, product is equal to जो हमने यहाँ पे प्रोडक्ट लिस्ट प्रोवाइड की थी इसको हम बाइंड कर देंगे। तो product list dot get position and get में हम पोजीशन को प्रोवाइड कर देंगे एंड यहाँ से अभी इसको हम क्लोज करेंगे। एंड जो हमने होल्डर क्रिएट किए थे, ओके, तो इसको हम सबसे पहले होल्डर यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, होल्डर डॉट टेक्स्ट व्यू। तो जैसे कोई टेक्स्ट व्यू पे क्लिक करेगा तो जो भी हमने टाइटल पास किए थे set text product dot get title, वो हमें टाइटल मिल जाएगा। एंड इसके बाद सेम होल्डर, ये होल्डर कहाँ से आ रहा है, जो हमने यहाँ पे होल्डर प्रोवाइड किए थे बाय डिफॉल्ट, इसलिए हम होल्डर यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। Okay, holder dot image view dot set image drawable. तो अभी हम एम टी एक्स को प्रोवाइड कर देंगे। एम टी एक्स कहाँ से हम इमेज लेंगे, गेट रिसोर्स dot get drawable product dot get image. Okay, ये होने के बाद अभी आपको होल्डर पे सिलेक्ट करना है इसको, holder dot card view set on click listener. Okay, new on click listener. तो अभी आप देख सकते हो अभी हमारा ऑन बाइंड व्यू होल्डर का भी वर्क हो चुका है। तो मैं आपको इस कोड को भी समझा देता हूँ। तो सबसे पहले हमने प्रोडक्ट लिस्ट को यहाँ पे बाइंड कर दिया है। ओके, एंड जो हमने यहाँ पे टेक्स्ट व्यू इंप्लीमेंट किए थे तो मैं सबसे पहले दिखा देता हूँ। ये जो text view, image view and card view, ये जो हमने प्रोवाइड किए थे लेआउट प्रोडक्ट्स में, उसी को ही हमने यहाँ पे बाइंड कर दिया है। एंड जैसे कोई कार्ड व्यू पे क्लिक करता है तो यहाँ पे कुछ एक्टिविटी परफॉर्म होगी। मीन्स जैसे यहाँ पे जो कंप्लीटली दिखाई दे रहा है, जैसे इस पे कोई टैप करेगा तो कोई एक्टिविटी परफॉर्म होगी, तो हम लास्ट में डिक्लेयर करेंगे कि इस पे क्या वर्क होगा। ओके, तो अभी हम क्या करेंगे, अभी मेन एक्टिविटी में चले जाते हैं सबसे पहले। एंड यहाँ से अभी जो लिस्ट प्रोवाइड की थी प्रोडक्ट एडेप्टर में, इसको यहाँ से हम सिलेक्ट कर लेंगे लिस्ट। यानी यहाँ से आपको प्रोवाइड करना है प्रोडक्ट एंड इसका नेम हम दे देते हैं प्रोडक्ट लिस्ट। यहाँ पे एरर शो हो रहा है, एरर इसलिए शो हो रहा है क्योंकि हमने इसको इंपोर्ट नहीं किए, तो अल्ट एंटर से आपको एंटर कर देना। तो जैसे अल्ट एंटर प्रेस करेंगे यहाँ पे इंपोर्ट हो जाएगा। अभी हम इस प्रोडक्ट लिस्ट जो हमने प्रोवाइड की थी इसका हम एरे क्रिएट करेंगे। तो इसके रिसाइकलर व्यू के नीचे आ जाएंगे and product list, product list is equal to new, यहाँ से हम एरे पास कर देंगे new array list. Okay, array list and इसको सेम हम क्लोज करेंगे एंड यहाँ से अभी हम product list dot add new product, जो हमने एडेप्टर में प्रोडक्ट पास किए थे प्रोडक्ट, देखो तो आपको मैंने बोला था मैं आपको बाद में बताऊंगा, तो आप देख सकते हो ये जो प्रोडक्ट दिखाई दे रहा है इसमें आपको आईडी प्रोवाइड करनी है, अभी हम टाइटल प्रोवाइड करना है, इमेज प्रोवाइड करनी है एंड लिंक प्रोवाइड करनी है। तो अभी हम एक एक प्रोवाइड करते जाएंगे। तो हम प्रोडक्ट में सबसे पहले आईडी डिक्लेयर करेंगे 1, तो देख सकते हो आईडी बाय डिफॉल्ट आया है, कहाँ से आया ये प्रोडक्ट से आया। ओके, एंड सेकेंड हमें टाइटल प्रोवाइड करना होगा, तो टाइटल आप देख सकते हो यहाँ पे दिखाई दे रहा है बुक 1, तो मैं सेम यहाँ पे दे देता हूँ बुक 1। तो आपको डबल कोट सबसे पहले दे देना है एंड यहाँ से आपको एंटर करना है बी डबल ओ के।
ओके, तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे हमने बुक को प्रोवाइड कर दिया। यहाँ से आपको कॉमा देना है। टाइटल तो अभी हमने प्रोवाइड किए, अभी हमें क्या प्रोवाइड करना है, हम प्रोडक्ट में जाके सबसे पहले देख लेते हैं। अभी हमने इमेज प्रोवाइड करनी है, तो इमेज हम कहाँ से प्रोवाइड करेंगे, Drawable फाइल से। तो ये जो दिखाई दे रहा है आपको, इस इमेज को भी हमें इम्प्लीमेंट करना होगा। तो इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए सबसे पहले आपको ड्रॉबल में उसको सबसे पहले पेस्ट करना होगा। तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ये जो इमेज दिखाई दे रही है इसको मैं आपको दे दूंगा। तो मैं चला जाता हूँ अपने Drawable फाइल में एंड इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने रोहित नेम, जो मेरा नेम है उसी नेम से इस इमेज को इम्प्लीमेंट कर दिया है। एंड अभी हम क्या करेंगे, ड्रॉएबल को इसमें पेस्ट कर देंगे कंट्रोल वी से एंड अभी ओके बटन पे क्लिक करेंगे। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे कंफर्मेशन के लिए ओके पूछ रहा है, तो मैंने यहाँ पे ओके कर दिया। अभी हम इस इमेज को सेट करेंगे, तो R dot drawable dot Rohit means जो भी हमें इमेज सिलेक्ट की थी वो हमने प्रोवाइड कर दी है। अभी हमें लास्ट एक बाकी है लिंक, तो आप देख सकते हो जो हमने प्रोडक्ट के लिए, अ, क्रिएट किया था लिंक, तो यहाँ पे हम लिंक को भी प्रोवाइड करेंगे। तो लिंक हम कहाँ से प्रोवाइड करेंगे, तो देखो जैसे कोई यूजर आएगा, जैसे इस पे क्लिक करेगा, ओके, तो एक एक्टिविटी ओपन होनी चाहिए जिसमें हमें पीडीएफ को शो करना है। तो सबसे पहले हम पीडीएफ को फायरबेस में अपलोड कर देते हैं एंड बाद में इसको हम यहाँ पे लिंक देके इसको शो कर देंगे। ओके, तो अभी हम सबसे पहले फायरबेस को कनेक्ट कर देते हैं। फायरबेस को कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले आपको मेक श्योर इंटरनेट ऑन करना है, तो मैं इंटरनेट को ऑन कर देता हूँ। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने इंटरनेट को कनेक्ट कर दिया। अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले क्रोम में चले जाएंगे। तो क्रोम में जाने के बाद अभी हम फायरबेस सर्च करेंगे। तो हम वेट करते हैं सबसे पहले इस टैब को ओपन होने तक। तो मैं यहाँ पे सर्च कर देता हूँ सर्च बार में फायरबेस। जैसे हम फायरबेस सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ लिंक ओपन हो जाएगी। तो मैं इस पर अभी क्लिक कर देता हूँ फायरबेस। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे फायरबेस ओपन हो चुका है। ओके, यहाँ से आपको जो भी जीमेल आईडी से लॉगिन करना है वो जीमेल आईडी आपको यहाँ पे टाइप करना होगा। अभी मैं गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे यहाँ पे हमारा सामने फायरबेस कंसोल का पेज ओपन हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ऐड प्रोजेक्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो मैं ऐड प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देता हूँ and enter your project name दिखाई दे रहा है। इसमें हम नेम एंटर कर देंगे जो कि हमारा एप्लीकेशन का नेम है Book App.
एंड अभी हम कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देंगे। जैसे हम कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। अगेन हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा सिलेक्ट एन अकाउंट, तो हम default account for Firebase click करेंगे एंड क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देंगे। जैसे हम क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे, create your project please wait यहाँ पे शो हो रहा है। तो हम जब तक ये प्रोग्रेस बार कंप्लीट नहीं होता तब तक हम वेट करते हैं। तो अभी आप देख सकते हो अभी हमारा कम्प्लीटली प्रोग्रेस कंप्लीट हो चुका है। अभी मैं कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देता हूँ यहाँ पे फायरबेस ओपन हो रहा है। तो अभी मैं बुक ऐप का आपको दिखाई दे रहा होगा डैशबोर्ड ओपन हो चुका है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, एंड्रॉयड पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम एंड्रॉयड पे क्लिक करेंगे यहाँ पे पैकेज नेम एंटर करने के लिए बोलेगा। तो सबसे पहले आपको प्रोजेक्ट में चले जाना है एंड बिल्ड डॉट ग्रेडल पे चले जाना है एंड यहाँ पे इसको स्क्रॉल करना है। एंड यहाँ पे जो दिखाई दे रहा होगा एप्लीकेशन आईडी, इसको आपको कॉपी करना होगा क्योंकि यही आपका पैकेज नेम होता है। तो मैं कंट्रोल सी से इसको कॉपी कर देता हूँ एंड अपने प्रोजेक्ट में चला जाता हूँ। तो आप देख सकते हैं मैं फायरबेस के प्रोजेक्ट में आ चुका हूँ एंड यहाँ पे इसमें पेस्ट कर देता हूँ। जो भी हमारा पैकेज नेम था वो हमने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। And my Android app name में हम क्या करेंगे, कोई भी नेम दे देंगे by default nick name book app. तो अभी आप देख सकते हैं मैंने बुक ऐप यहाँ पे एंटर कर दिया। अभी हम क्या करेंगे, रजिस्टर ऐप पे क्लिक कर देंगे। जैसे हम रजिस्टर ऐप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ प्रोसेस ले रहा है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ऑप्शन दिखाई दे रहा है डाउनलोड गूगल सर्विस जेसन। तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारा जो भी जेसन फाइल रहेगा वो डाउनलोड हो जाएगा। तो हम वेट करते हैं डाउनलोड होने तक। तो हम डाउनलोड्स में चले जाते हैं। तो मैं यहाँ पे अभी डाउनलोड्स में चला जाता हूँ एंड आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा गूगल सर्विस ओपन हो चुका है। ओके, तो मैं इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ, कंट्रोल सी। एंड अभी मैं प्रोजेक्ट में चला जाता हूँ। यहाँ पे जो एंड्रॉयड है इसकी जगह हम प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे एंड इसके बाद यहाँ पे जो ऐप दिखाई दे रहा है इसमें हम पेस्ट कर देंगे जो भी हमारी सर्विस जेसन फाइल थी। ओके, तो मैं ओके पे क्लिक कर दिया। तो आप देख सकते हो अभी यहाँ पे शो हो रहा है गूगल सर्विस जेसन। अगेन हम एंड्रॉयड में चले जाते हैं अपने प्रोजेक्ट में। ये होने के बाद अभी आपको सबसे पहले सर्विस जेसन को क्लोज करना है एंड फायरबेस में आ जाना है एंड नेक्स्ट बटन पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे दिखाई दे रहा है ऐड फायरबेस एसडीके। तो आपको यहाँ पे डिपेंडेंसी को भी पेस्ट करना होगा। तो डिपेंडेंसी को पेस्ट करने के लिए मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक डिपेंडेंसी प्रोवाइड कर दूंगा। ये जो दिखाई दे रही है आपको फायरबेस, इसको आपको सबसे पहले कंट्रोल सी से कॉपी करना होगा एंड प्रोजेक्ट में आने के बाद आपको बिल्ड डॉट ग्रेडल पे क्लिक करना है एंड इसको आपको स्क्रॉल करना है। एंड यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है सर्कुलर इमेज व्यू, इसके नीचे आपको फायरबेस की जो भी डिपेंडेंसी उसको आपको पेस्ट कर देनी है। तो मैं कंट्रोल वी सी यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ एंड अभी मैं सिंक नाउ पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम सिंक नाउ पे क्लिक करेंगे यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी हम अल्टरनेट वर्क करते हैं क्रोम पे, तो हम चले जाते हैं ब्राउजर में सबसे पहले एंड यहाँ से नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। तो आप देख सकते हो अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है एंड यू आर रेडी करके यहाँ पे मैसेज आ चुका है। अभी हम कंटिन्यू टू कंसोल पे क्लिक कर देते हैं। तो अभी आप देख सकते हो हम कंसोल पे आ चुके हैं। अभी आपको क्या करना है, स्टोरेज पे सबसे पहले क्लिक कर देना है। तो मैं स्टोरेज पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम स्टोरेज पे क्लिक करेंगे यहाँ पे फायरबेस का आप देख सकते हो लोड शुरू हो चुका है। तो अभी मैं स्टोरेज गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देता हूँ and start in test mode ही हम रख देते हैं क्योंकि हमें प्रोडक्शन तो करना नहीं है, रिलीज नहीं करना है, इसलिए स्टार्ट इन टेस्ट मोड रख दिया है। एंड यहाँ से अभी हम बाय डिफॉल्ट कोई भी नेम एंटर कर सकते हैं। तो मैं सबसे पहले आपका रीजन, अपना रीजन सिलेक्ट कर देता हूँ। इंडिया यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिखा रहा है रीजनल, तो मैं बाय डिफॉल्ट जो भी है इसको सिलेक्ट करूँगा एंड डन बटन पे क्लिक करूँगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे setup cloud storage creating default buckets यहाँ पे आ रहा है। मीन्स हमारे ये बाय डिफॉल्ट जो भी क्लाउड स्टोरेज रहता है वो क्रिएट करके देगा। तो फायरबेस की यही सबसे बेस्ट है, ये फ्री में हमें प्रोवाइड करता है, कुछ लिमिट डेटा है। इसके बाद हमारे जब एक्टिव यूजर बढ़ जाता है फिर हम फायरबेस को परचेस कर सकते हैं, बट स्टार्टिंग में हमें फ्री ही प्रोवाइड करता है। ओके, तो यही सबसे इसकी बेस्ट क्वालिटी है। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा स्टोरेज का पेज ओपन हो चुका है। अभी हम कोई भी फाइल अपलोड करते हैं तो अपलोड फाइल पे क्लिक कर देते हैं एंड यहाँ से जो भी फाइल है वो यहाँ से हम अपलोड कर देंगे। तो आपके मर्जी से जो भी आपको शो करनी है PDF फाइल उसको आप अपलोड कर सकते हो। तो मैं जो स्टोरी होती है उसको अपलोड कर देता हूँ। 100 मोलर स्टोरीज फॉर किड्स जो कि बच्चों के लिए होती है, इसको मैं अपलोड करूँगा। तो अभी मैं इसको सिलेक्ट कर देता हूँ एंड ओपन बटन पे क्लिक कर देता हूँ। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे अपलोड हो रही है, यहाँ पे प्रोग्रेस बार शो हो रहा है पेंडिंग एंड ये जो फाइल है यहाँ पे साइज भी शो होती है 2.43 MB। तो हम वेट करते हैं जब तक अपलोड नहीं होता है। तो अभी आप देख सकते हो अभी हमने यहाँ पे इस फाइल को अपलोड कर दिया। अभी आपको क्या करना है, इस बॉक्स पे क्लिक कर देना है। तो मैं इसको सिलेक्ट कर देता हूँ सबसे पहले एंड ओपन बटन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम ओपन बटन पे क्लिक करेंगे जो भी हमारा PDF फाइल रहेगा वो ओपन हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे PDF फाइल ओपन हो जाएगी।
तो यहाँ पे पीडीएफ फाइल शो हो रही है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो हमने पीडीएफ फाइल अपलोड की अभी कम्प्लीटली शो हो रही है। इसको आप स्क्रॉल करके देख सकते हो जितने भी पेजेस की आपकी पीडीएफ फाइल है। यही पीडीएफ फाइल हम शो कर सकते हैं हमारे ऐप में। तो सबसे पहले अभी आपको क्या करना होगा, इसके यूआरएल को कॉपी करना होगा। तो यूआरएल को कॉपी करने के लिए आपको कंट्रोल सी यहाँ पे करना है एंड अपने प्रोजेक्ट में चले जाना है। एंड जो मेन एक्टिविटी डॉट हम जावा पे वर्क कर रहे थे इस पर आपको क्लिक कर देना है। एंड जो लिंक दिखाई दे रही है इसमें आपको उस लिंक को प्रोवाइड करना है। ओके, तो आप देख सकते हो हमने लिंक को प्रोवाइड कर दिया है। तो मैं अभी इसको एक एक डिवाइड कर देता हूँ। आईडी यहाँ पे अच्छे से शो होने के लिए ID, title, images and link. Okay, तो मैं इसको एंटर एंटर करते जाता हूँ। हमारा एक बुक वन का तो कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। तो आप देख सकते हो जैसे हम कोई भी यूज़र बुक वन पे क्लिक करेगा तो क्या होगा, उसको ये इमेज शो होगी। जो यहाँ पे हमने रोहित के नेम से इमेज दिखाई दे रही है ये इमेज शो होगी। एंड जैसे कोई उस पर क्लिक करेगा, मतलब बुक वन पे क्लिक करेगा, तो जो हमने यहाँ पे फाइल अपलोड की है वो शो हो जाएगी। जैसे आप कोई अगेन आप सेकंड यहाँ पे फायरबेस में जाके कोई अपलोड कर देते हो बुक ऐप में, कोई सेकंड फाइल अपलोड कर देते हो पीडीएफ फाइल, एंड उसकी भी आप लिंक कॉपी कर देते हो एंड बुक टू में इम्प्लीमेंट कर देते हो, तो उस पीडीएफ उसमें शो हो जाएगी। ओके, आई होप आपको समझ गया मैं क्या बोल रहा हूँ। तो अभी हम क्या करेंगे, ऐसे हम सेवन जो भी बुक है उसको हम कॉपी एंड पेस्ट करते जाएंगे। मैं इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ सबसे पहले। तो यहाँ पे हमने इसको क्लोज नहीं किया, इसलिए हम सबसे पहले इसको क्लोज कर देंगे एंड यहाँ से हम एंटर करते जाएंगे। एंड इसको मैं यहाँ से तो यहाँ तक इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ, कंट्रोल सी, एंड यहाँ पे हम एंटर करेंगे कंट्रोल वी। अगेन हम करेंगे सेवन टाइम हम कर देंगे three two four five and six and last seven. तो हम बुक नेम जो भी नेम रहेगा टाइटल उसको भी चेंज कर सकते हो आप। तो मैं इसको बुक टू कर देता हूँ, बुक थ्री कर देता हूँ, बुक फोर कर देता हूँ एंड बुक फाइव कर देता हूँ, book six, book seven and book eight. तो अभी आप देख सकते हो अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका, हमने कम्प्लीटली बुक सेवन क्रिएट कर दिए। तो आप यहाँ से कोई भी लिंक चेंज कर सकते हो, मीन्स फायरबेस पे अपलोड कर सकते हो एंड यहाँ पे इसमें लिंक पेस्ट कर सकते हो जो भी आपको पीडीएफ की रिक्वायरमेंट है। आप यहाँ से टाइटल को भी चेंज कर सकते हो, अपने Images को भी चेंज कर सकते हो। अगर आप चाहते हो यहाँ पे डिफरेंट इमेज आए, यहाँ पे डिफरेंट इमेज आए, यहाँ पे डिफरेंट इमेज आए, तो आप यहाँ से भी इसको चेंज कर सकते हो। At the rate drawable Rohit की जगह आप कोई भी जो भी इमेज रहेगी उसको आप यहाँ पे पेस्ट कर सकते हो एंड यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो। अभी हम इसको स्क्रॉल कर देते हैं एंड यहाँ पे अभी हम अपना वर्क करते जाते हैं। तो मैं इसको एंटर कर देता हूँ एंड यहाँ से हम सिलेक्ट करेंगे product adapter, product adapter and name दे देंगे हम adapter is equal to new product adapter. Okay, and यहाँ से इसके बाद हम दिस को प्रोवाइड कर देंगे क्योंकि हम इस एक्टिविटी में एंड हमें किसको प्रोवाइड करना है तो प्रोडक्ट लिस्ट को प्रोवाइड करना है, इसलिए हम प्रोडक्ट लिस्ट को यहाँ से हम प्रोवाइड कर देंगे। एंड इसको हम क्लोज करेंगे सेमी कॉलन से and recycler view dot set adapter, हम एडाप्टर को भी प्रोवाइड कर देंगे। एंड जो हमने यहाँ पे एडाप्टर नेम लिखा था सेम इसको हम यहाँ पे प्रोवाइड कर देंगे एडाप्टर। ओके, तो हमारा फायरबेस का तो वर्क हो चुका है, इसलिए मैं इस फायरबेस को अभी क्लोज कर देता हूँ। तो मैं क्लोज बटन पे क्लिक कर देता हूँ एंड सेम इसको भी क्लोज कर देता हूँ। ओके, ये तो हमने इसको क्लोज कर दिया। अभी हम क्या करेंगे, रिसाइकलर व्यू के जो साइज है इसको हम फिक्स कर देंगे। ओके, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, recycler view dot set has fix size हम करेंगे ट्रू एंड इसके बाद अभी हम एंटर करेंगे recycler view dot set layout manager and यहाँ से हम प्रोवाइड करेंगे new linear layout manager. Okay, and यहाँ पे हम प्रोवाइड कर देंगे दिस। हमने लीनियर लेआउट मैनेजर क्यों प्रोवाइड किए, क्योंकि हमें सीधे सीधे जो भी हमारा रिसाइकलर व्यू था उसे हमें इम्प्लीमेंट करना था, इसलिए हमने लीनियर लेआउट मैनेजर को इम्प्लीमेंट कर दिया। ओके, अभी हमारा मेन एक्टिविटी का वर्क हो चुका है। अभी हम प्रोडक्ट एडाप्टर पे चले जाते हैं एंड जो भी कोई कार्ड व्यू पे क्लिक करेगा, मीन्स जैसे कोई कार्ड व्यू पे क्लिक करेगा तो किस में जाना चाहिए, तो इसलिए हम इंटेंट यहाँ से प्रोवाइड कर देते हैं, मीन्स पीडीएफ डॉट जावा में जाना चाहिए क्योंकि हमें यहाँ से पीडीएफ को ओपन करना है जैसे हम कोई कार्ड व्यू पे क्लिक कर देते हैं। ओके, तो मैं यहाँ से इंटेंट पास कर देता हूँ। इंटेंट एक एक्टिविटी से दूस-, दूसरे एक्टिविटी में जाने के लिए हमें क्या करना होता है, इंटेंट का यूज करना होता है, इसलिए मैं यहाँ पे इंटेंट को प्रोवाइड कर देता हूँ। Intent I new intent and view dot get context कॉमा पीडीएफ जो भी हमारा क्लास का नेम रहेगा, मीन्स जिस भी एक्टिविटी में जाना है, तो अभी हम, अभी तक हमने पीडीएफ के नेम से कोई भी एक्टिविटी क्रिएट नहीं की, इसलिए मैं अभी इस पर राइट क्लिक कर देता हूँ, पैकेज नेम पे न्यू बटन पे क्लिक कर देता हूँ एंड एक्टिविटी चूज कर देंगे, हम एम्प्टी एक्टिविटी पे क्लिक कर देंगे। जैसे हम एम्प्टी एक्टिविटी पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ से आपको एक्टिविटी का नेम एंटर कर देना है, तो मैं पीडीएफ दे देता हूँ एंड फिनिश बटन पे क्लिक कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे Gradle sync in progress show हो रहा है, मीन्स यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो चुका है। तो अगेन हम प्रोडक्ट एडेप्टर में आ जाते हैं सबसे पहले एंड हम वेट करते हैं तो सबसे मेन ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड फिनिश हो चुका है एंड मैं यहाँ पे प्रोवाइड कर देता हूँ पीडीएफ डॉट क्लास एंड इसको मैं क्लोज कर देता हूँ। अभी हम क्या करेंगे, ये जो इंटेंट है इसके नेम की जगह आई डॉट पुट एक्स्ट्रा हम इम्प्लीमेंट करेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पे टाइटल भी शो करना होगा। तो टाइटल यहाँ से मैं प्रोवाइड कर देता हूँ, title comma product list dot get position dot get title and हम इसको सेमी कॉलम से क्लोज कर देंगे। ओके, एंड अगेन हम I dot put extra same हम प्रोडक्ट को प्रोवाइड कर देंगे, product comma product list dot get position, sorry dot get and position को हम इसमें प्रोवाइड कर देंगे। एंड जो हमने लिंक सॉरी प्रोडक्ट प्रोवाइड किया था उसको हम टाइटल से सेट कर देंगे, डॉट गेट टाइटल। तो मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा कर दिया, मीन्स इस सेमी कॉलम के अंदर चाहिए था इसलिए डॉट गेट टाइटल एंड इसको क्लोज कर देता हूँ सेमी कॉलम से। ओके, एंड सेम आपको लिंक के लिए भी करना है, I dot put extra link comma product list, product list dot get and position dot get link, क्योंकि हमें यहाँ से लिंक लेना होगा एंड यहाँ से हमें टाइटल लेना होगा, इसलिए हमने get title and get link provide कर दिए। एंड सेमी कॉलम से इसको क्लोज कर देता हूँ।
तो अभी आप देख सकते हो अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है, बट यहाँ पे एक एरर शो हो रहा है, तो एंड पोजीशन, तो एरर इसलिए शो हो रहा है क्योंकि अभी हमने इसको फाइनल इम्प्लीमेंट नहीं किया। तो मैं इसको फाइनल इम्प्लीमेंट कर देता हूँ, फाइनल, इसको फाइनल कर दिए, इसलिए हम प्रोडक्ट को भी फाइनल करेंगे एंड इसके बाद हमारा जो भी एरर रहेगा वो रिजॉल्व हो जाएगा। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा एरर रिजॉल्व हो रहा है, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कोई भी एरर शो नहीं हो रहा है। तो आई होप गाइस मैंने जो भी बताया इस वीडियो में आपको समझ में आएगा। तो प्रीवियस वीडियो में हमने रिसाइकलर व्यू को क्रिएट किए थे एंड इस लिंक को पेस्ट कर दिए थे। तो आपको मैं सबसे पहले वर्क दिखा देता हूँ। सबसे पहले हमने एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल में जाके रिसाइकलर व्यू को पेस्ट किए थे एंड इसके बाद अभी लेआउट प्रोडक्ट को क्रिएट किए थे, जो भी हमारा प्रोडक्ट था उसको शो किए थे एंड इसके बाद हमने प्रोडक्ट को क्रिएट कर दिए थे, जो भी जावा था, मीन्स इसमें हमने constructor and getter and setter को इम्प्लीमेंट किए थे एंड प्रोडक्टर अडोप्टर में जाके हमने जो on create on view and on bind holder होता है उसको हमने डिक्लेयर कर देते। ओके, एंड हमने पीडीएफ डॉट जावा को भी क्रिएट कर देते। तो ये सब हमने प्रीवियस वीडियो में क्रिएट किए थे। अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले कलर डॉट एक्सएमएल में चले जाएंगे एंड हम अपने कलर को सेट कर देंगे। जो हमारा primary and primary dark colour होता है, तो हमें इसको सेट करने के लिए आपको थीम में चले जाना होगा। तो मैं थीम को ओपन कर देता हूँ। ये जो दिखाई दे रहा है थीम डॉट एक्सएमएल, इसको मैं यहाँ से सिलेक्ट कर देता हूँ एंड यहाँ से आपको कलर प्राइमरी सिलेक्ट कर देना है, जो भी आपका कलर रहेगा। तो मैं कलर प्राइमरी यहाँ से बाय डिफ़ॉल्ट दे देता हूँ। तो यहाँ पे अच्छे से शो नहीं हो रहा है, इसलिए मैं बाय डिफ़ॉल्ट कलर दे देंगे हम C F D one zero three. Okay, D one zero three. तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे हमने इस कलर को यहाँ पे पेस्ट कर दिया। तो सेम इसको कॉपी कर देता हूँ C F D one zero three को एंड यहाँ पे भी मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ कलर प्राइमरी वेरिएंट में। तो यहाँ पे हमने हैश इंप्लीमेंट नहीं किया, इसलिए यहाँ पे एरर शो हो रहा है। अभी हम कलर डॉट एक्सएमएल में चले जाते हैं, तो आप देख सकते हो कलर डॉट एक्सएमएल यहाँ पे ओपन हो चुका है एंड यहाँ से अभी हम टूल बार का कलर दे देते हैं। तो मैं कंट्रोल डी कर दे देता हूँ क्योंकि यहाँ पे सेम यहाँ पे बाय डिफॉल्ट आ जाएगा। कंट्रोल डी एंड वाइट को हम चेंज करेंगे टूल बार में, तो टूल बार एंड यहाँ पे जो कलर दिखाई दे रहा है इसको मैं डिफरेंट कर देता हूँ हैश। तो आपको ये एंटर करना है hash F A F eight F eight. Okay, तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे वाइट कलर आ चुका है। तो अभी हमें क्या करना है, सबसे पहले पीडीएफ डॉट जावा में चले जाना है। तो मैं इसको ओपन कर देता हूँ पीडीएफ डॉट जावा को एंड पीडीएफ डॉट जावा में जाने के बाद अभी हम पीडीएफ को क्रिएट करेंगे। बट उससे पहले अभी हमने एक मिस्टेक कर दी है। यहाँ पे हमने रिसाइकलर व्यू को तो इम्प्लीमेंट कर दिया, बट ये जो टूल बार है इसको हमने इम्प्लीमेंट ही नहीं किया। तो इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए सबसे पहले एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल में जाना होगा। तो मैं चला जाता हूँ एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल एंड इसमें हम टूल बार को इम्प्लीमेंट करेंगे। तो इसको ओपन कर देता हूँ एंड टूल बार इम्प्लीमेंट कर देता हूँ। टूल बार एंड विड्थ इसको आपको रख देनी है, मैच पेरेंट एंड हाइट रख देंगे 55 डीपी। इसके बाद एंटर करना है एंड आईडी यहाँ से इम्प्लीमेंट करना है, ID at the rate ID tool bar. इसके बाद आपको एंटर करना है एंड यहाँ से आपको जो भी टूल बार रहेगा उसका बैकग्राउंड सिलेक्ट करना है। तो अभी अभी हमने कलर में टूल बार के नेम से एक टूल बार का कलर क्रिएट किए थे, तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे अभी हमने टूल बार भी कलर इम्प्लीमेंट कर दिया। तो मैं अभी आपको इमेज खोल के सबसे पहले दिखा देता हूँ। तो अभी आप देख सकते हो टूल बार यहाँ पे इम्प्लीमेंट हो चुका है, यहाँ पे भी टूल बार इम्प्लीमेंट हो चुका है एंड यहाँ पे रिसाइकलर भी इम्प्लीमेंट हो चुका है एंड यहाँ पे भी रिसाइकलर व्यू इम्प्लीमेंट हो चुका है। अभी हम क्या करते हैं, पीडीएफ की इसमें डिस्कशन करते हैं। मीन्स यहाँ पे जो पीडीएफ है इसको हम क्रिएट करेंगे, बट इससे पहले ये जो टूल बार है इसको जो हमने सिलेक्ट किया था उसका हम जावा कोड भी इम्प्लीमेंट करेंगे। तो मेन एक्टिविटी डॉट जावा में चले जाएंगे एंड यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है रिसाइकलर व्यू, इसके नीचे हम टूल बार को इम्प्लीमेंट करेंगे। तो मैं यहाँ पे नेम दे देता हूँ सबसे पहले tool bar, tool bar close and find by, find view by ID implement करेंगे। Tool bar is equal to find view by ID R dot I D dot tool bar. Okay, तो भी आप देख सकते हो हमने जो भी टूल बार थी उसकी आईडी यहाँ पे डिक्लेयर, डिक्लेयर कर दी। And set support action bar भी करेंगे हम, set support action bar true, sorry tool bar. तो अभी हमने कम्प्लीटली वर्क कर दिया है जो भी हमारा टूल बार का वर्क था। अभी हम क्या करेंगे, पीडीएफ डॉट जावा में जाएंगे, बट इससे पहले यहाँ पे एरर शो हो रहा है। तो एरर इसलिए शो हो रहा है क्योंकि हमने जो इंपोर्ट किए थे वो प्रॉपर नहीं किए। तो मैं सबसे पहले इसको क्लोज करूँगा एंड जो टूल बार है इसको मैं बैक स्पेस से रिमूव करूँगा। हमें विजिट को सिलेक्ट नहीं करना है, हमें कॉम्पैक्ट एक्स को सिलेक्ट करना है, इसलिए यहाँ पे एरर शो हो रहा है। तो मैं अल्ट एंटर करूँगा एंड जो कॉम्पैक्ट एक्स है एंड्रॉयड एक्स, इसको मैं सिलेक्ट करूँगा। जैसे हम इसको सिलेक्ट करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे एरर रिजॉल्व हो जाएगा। अभी मैं इसको ओपन कर देता हूँ एंड पीडीएफ में चले जाएंगे। तो मैं सबसे पहले पीडीएफ में आ चुका हूँ अभी एंड यहाँ पे हम इम्प्लीमेंट करेंगे ऑन बैक प्रेस। मीन्स जैसे ही कोई इस पे क्लिक करेगा तो सबसे पहले पीडीएफ में चला जाएगा। ओके, एंड जैसे इस पे बैक क्लिक करेगा तो अगेन इस यूआई पे क्लिक होना चाहिए। ओके, तो इसके लिए हमें कंट्रोल ओ प्रेस करना होगा। इसमें मैं इम्प्लीमेंट कर देता हूँ कंट्रोल ओ एंड यहाँ पे आपको सर्च करना होगा ऑन बैक प्रेस।
ओके, तो आपको अच्छे से यहाँ पे एंटर करते जाना है ऑन बैक प्रेस एंड यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है on back press and okay button पे क्लिक करना है। ये होने के बाद आपको इंटेंट पास कर देना है, क्योंकि जैसे कोई बटन पे क्लिक करेगा तो मेन एक्टिविटी में रीडायरेक्ट होना चाहिए। मैं यहाँ से पास कर देता हूँ इंटेंट। तो intent, intent is equal to new intent and जिस एक्टिविटी में हो उस एक्टिविटी का नाम means P D F dot this comma main activity dot class and इसको भी हम सेमी कॉलम से क्लोज करेंगे एंड यहाँ पे इंटेंट को पास कर देंगे स्टार्ट एक्टिविटी के नेम से, स्टार्ट एक्टिविटी इंटेंट। तो अभी आप देख सकते हो मैंने जैसे बैक बटन पे क्लिक करेंगे उसका कोड यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर दिया। बट अभी हम क्या करेंगे, मेन एक्टिविटी डॉट एक्सएमएल में है, इसके हम यहाँ पे एनिमेशन इंप्लीमेंट करेंगे। जैसे कोई रिसाइकलर व्यू आती है तो यहाँ पे इसे एनिमेशन शो होना चाहिए। तो उसके लिए अभी हमें क्या करना होगा, एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल में जाना होगा। तो मैं आ जाता हूँ सबसे पहले मेन एक्टिविटी में एंड इसको मैं स्क्रॉल कर देता हूँ एंड जो एनिमेशन है इसका जो कोड है ये है यहाँ पे हम एंटर करेंगे। ओके, तो animation, animation is equal to animation utils dot load animation this comma r dot anim dot. तो अभी तक हमने एनिमेशन में कोई भी ऐसा फोल्डर क्रिएट नहीं किया एंड एनिमेशन के लिए अभी तक हमने कोई भी रिसोर्स फाइल भी क्रिएट नहीं की। तो अभी हम क्या करेंगे, रिसोर्स में चले जाएंगे, इस पे राइट क्लिक करेंगे न्यू एंड यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है एंड्रॉइड रिसोर्स डायरेक्टरी, इस पे हम क्लिक करेंगे एंड इस पे भी वैल्यूज पे क्लिक करेंगे एंड इसको हम स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे जो टॉप में दिखाई दे रहा है एनिम, इस पे हम क्लिक करेंगे एंड ओके जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पे हम टैप करेंगे। जैसे ओके पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एनिमेशन फाइल क्रिएट हो जाएगी। अगेन हम इस पे क्लिक करेंगे, right button new animation resource file. तो मैं सबसे पहले अभी फाइल नेम एंटर कर देता हूँ, anim about card show. Okay, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ anim about card show. Okay, इसके बाद आपको ओके बटन पे क्लिक कर देना है।
तो अभी हम इसमें कोड लिखेंगे सबसे पहले। तो मैं यहाँ से इसको एंटर कर देता हूँ। यहाँ से हम सिलेक्ट करेंगे अल्फ़ा। अल्फ़ा सिलेक्ट करने के बाद एंड्रॉयड टू अल्फ़ा ज़ीरो कर देता हूँ एंड एंड्रॉयड फ्रॉम अल्फ़ा कर देता हूँ ज़ीरो। तो मैं इसको चेंज कर देता हूँ, टू अल्फ़ा को वन करेंगे हम एंड ये जो अल्फ़ा है इसको हम क्लोज करेंगे। एंड यहाँ पे हम ड्यूरेशन सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे एरर शो हो रहा था तो अगेन हम टाइप करके देखेंगे अभी एरर शो होता है कि नहीं होता है। ड्यूरेशन तो भी आप देख सकते हैं यहाँ पे एरर शो नहीं हो रहा है। एंड यहाँ पे हम 600 मिली सेकेंड को प्रोवाइड कर देंगे। एंड सेम एंड सेम अभी हम क्या करें, एंटर बटन पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ से हम ट्रांसलेट को सिलेक्ट करेंगे एंड यहाँ से हम ड्यूरेशन सेम सिलेक्ट करेंगे। तो मैं इसको कंट्रोल सी से ड्यूरेशन को कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ एंड ट्रांसलेट में इसको पेस्ट कर देता हूँ। तो ड्यूरेशन हमने सेम 600 सेकेंड लिख दिया है एंड फ्रॉम एक्स डेल्टा हम सिलेक्ट करेंगे ज़ीरो, फ्रॉम वाई डेल्टा हम सिलेक्ट करेंगे थ्री परसेंट एंड एंटर करेंगे एंड टू एक्स डेल्टा हम सिलेक्ट करेंगे ज़ीरो एंड टू वाई डेल्टा भी दे देते क्योंकि हमने टू एक्स डेल्टा तो दे दिया बट टू वाई डेल्टा नहीं दिया। तो अभी हमारा जो भी एनिमेशन था वो हमने क्रिएट कर दिया। अभी हम क्या करते हैं, मेन एक्टिविटी डॉट एक्सएमएल में चले जाते हैं एंड इसके बाद जो भी हमने एनिमेशन फाइल सिलेक्ट की थी वो यहाँ से हम क्लिक करेंगे, anime anim about card show, okay, and semi colon से इसको क्लोज कर देंगे। ये होने के बाद अगेन हम एंटर करेंगे एंड जो रिलेटिव लेआउट है इसको यहाँ से हम सिलेक्ट कर देंगे। Relative layout, relative layout is equal to find view by ID r dot I D dot R L. तो इसलिए हमने रिलेटिव लेआउट क्रिएट की थी क्योंकि उसमें हम एनिमेशन को फिट कर सके, क्योंकि कार्ड व्यू को हम अच्छे तरीके से एनिमेशन को फिट नहीं कर सकते, इसलिए हमने रिलेटिव लेआउट को इम्प्लीमेंट कर दिया यहाँ से। ओके, एंड रिसाइकलर व्यू में हम जो एनिमेशन रहेगा वो सेट करेंगे, इसलिए मैं लिख देता हूँ recycler view dot set animation and ये जो एनिमेशन है इसको हम प्रोवाइड कर देंगे। ओके, मैं यहाँ से पास कर देता हूँ एनिमेशन। तो मैंने यहाँ पे कम्प्लीटली वर्क कर दिया जो भी एनिमेशन का था। अभी हम पीडीएफ में चले जाते हैं तो activity P D F dot X M L में आ चुके हैं अभी हम एंड स्प्लिट बटन पे अभी हम क्लिक करते हैं। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे पीडीएफ को शो करेंगे, बट आपको ध्यान में रखना है पीडीएफ को शो करने के लिए आपको सबसे पहले डिपेंडेंसी को पेस्ट करना होगा। तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक डिपेंडेंसी प्रोवाइड कर दूंगा, आप यहाँ पे देख सकते हो। ये जो डिपेंडेंसी दिखाई दे रही है, मैं यहाँ से इसको कंट्रोल सी से कॉपी करूँगा एंड जो बिल्ड डॉट ग्रेडल है इसमें जाके इसको पेस्ट कर दूंगा। तो कंट्रोल वी से मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। मेक श्योर आपको ध्यान में रखना है आपका इंटरनेट कनेक्ट होना चाहिए। तो मैं इंटरनेट को कनेक्ट कर देता हूँ। तो अभी आप देख सकते हो मैंने इंटरनेट को अभी कनेक्ट कर दिया है। मैं अभी सिंक नाउ पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम सिंक नाउ पे क्लिक करेंगे यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो हम ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक वेट करते हैं। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आ चुका है ग्रेडल इंपोर्टिंग पॉजिटिव डेटा। ओके, अभी हमारा ग्रेडल जो भी था वो फिनिश हो चुका है। तो इसलिए मैं इंटरनेट को डिस्कनेक्ट कर देता हूँ एंड अभी हम एक्टिविटी डॉट पी डी एफ में चले जाते हैं। इसमें अभी हम पीडीएफ को इम्प्लीमेंट कर देते हैं। तो सबसे पहले हम इसको ओपन करेंगे एंड लिख देंगे पीडीएफ व्यू एंड इसकी विड्थ रखेंगे हम मैच पेरेंट एंड हाइट भी रख देंगे मैच पेरेंट, क्योंकि जो भी हमारा पीडीएफ रहेगा वो कम्प्लीटली पूरे स्क्रीन में शो होना चाहिए। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देख सकते हो आप हमारी पीडीएफ कंप्लीट इसमें शो हो रही है। तो इसलिए हमने मैच पेरेंट मैच पेरेंट इंप्लीमेंट कर दिया है। एंड अभी हम आईडी को भी डिक्लेयर कर देते हैं, ID at the rate ID PDF view. तो पीडीएफ व्यू शॉर्टकट में हम लिख देते हैं एंड इस पीडीएफ व्यू को क्लोज करेंगे। तो अभी आप देख सकते हो इस पीडीएफ व्यू को हमने डॉट एक्सएमएल फाइल में तो इम्प्लीमेंट कर दिया है, अभी हमें डॉट जावा फाइल में भी इम्प्लीमेंट करना होगा। तो इसके लिए अभी हम आ चुके हैं पीडीएफ डॉट जावा में एंड यहाँ पे हम डिक्लेयर करेंगे पीडीएफ। हाँ, तो आप देख सकते हो अभी पीडीएफ व्यू यहाँ पे शो हो रहा है। तो कभी-कभी हमें क्लीन प्रोजेक्ट करना पड़ता है या फिर ओपन करना पड़ता है। ओके, क्लोज प्रोजेक्ट करके। तो अभी हमारा पीडीएफ व्यू शो हो रहा है। अभी मैं पीडीएफ व्यू पे क्लिक कर देता हूँ। अगेन इसका नेम डिक्लेयर कर दिया हमने एंड यहाँ से हम फाइंड व्यू बाय आईडी से इसका जो भी है उसको डिक्लेयर कर देंगे। ओके, तो हम क्या करेंगे, पीडीएफ व्यू पे क्लिक करेंगे। PDF view is equal to find view by ID R dot I D dot, जो भी हमने आईडी दी थी पीडीएफ व्यू को वो यहाँ से आपको इम्प्लीमेंट करना है। ओके, तो R dot I D dot PDF view.
एंड सेमी कॉलम से इसको क्लोज करना है। तो अभी हमने कम्प्लीटली वर्क कर दिया है पीडीएफ व्यू का, क्योंकि अभी हमारा कम्प्लीटली पीडीएफ व्यू शो हो जाएगी। तो अभी हम नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे जो भी हमारा जावा कोड रहेगा पीडीएफ व्यू का, वो उसको हम इम्प्लीमेंट करेंगे। तो प्रीवियस वीडियो में हमने पीडीएफ व्यू को क्रिएट किए थे पीडीएफ डॉट एक्सएमएल में एंड पीडीएफ डॉट जावा में। ओके, एंड इसके आईडी को डिफाइन किए थे। अभी हम इस वीडियो में कम्प्लीटली पीडीएफ व्यू का जो भी स्ट्रिंग एंड लिंक जो प्रोवाइड करना होता है वो हम इस वीडियो में करने वाले हैं। ओके, तो सबसे पहले हम स्ट्रिंग को यहाँ से इम्प्लीमेंट करेंगे, स्ट्रिंग एंड नेम दे देंगे लिंक। ओके, एंड यहाँ से जो भी लिंक रहेंगी उसको हमें पेस्ट करना होगा। तो इज इक्वल टू यहाँ पे हम दे देंगे link comma same product list हम प्रोवाइड कर देंगे, product list. Okay, is equal to and double dot. Okay, and product is equal to double string and इसको भी हम क्लोज कर देंगे। ओके, इतना पार्ट होने के बाद अभी हमें क्या करना है, इस link product list and product को इंटेंट में पास करना है। तो इसके लिए हम इसको एंटर करेंगे एंड लिंक सबसे पहले, क्योंकि हमने यहाँ पे लिंक पास किया था इसलिए हम link is equal to get intent dot get string extra and जो भी हमने वहां पे टाइटल पास किए थे मेन एक्टिविटी में, यहाँ पे हम इस टाइटल को पास कर देंगे। तो टाइटल, इसके बाद अभी हमें इसको क्लोज करना होगा टाइटल को एंड सेम हम प्रोडक्ट लिस्ट के लिए भी करेंगे एंड प्रोडक्ट के लिए भी करेंगे। तो product list is equal to get intent dot get string extra, इसमें हम पास करेंगे product list, product list and इसको सेमी कॉलम से हम क्लोज कर देंगे। अभी हमने लिंक एंड प्रोडक्ट लिस्ट के लिए तो कर दिया, अभी हमें प्रोडक्ट के लिए करना होगा। तो product is equal to get intent dot get string extra, हम प्रोवाइड करेंगे यहाँ से लिंक। ओके, तो अभी हमने तीनों भी के लिए गेट इंटेंट प्रोवाइड कर दिया है। ओके, इसके बाद अभी हमें बंडल को प्रोवाइड करेंगे। तो बंडल को प्रोवाइड करने के लिए अगेन हम एंटर करेंगे bundle, bundle is equal to get intent dot get extra इसको हम सेमी कॉलम से क्लोज कर देंगे एंड यहाँ पे हम इफ एंड एल्स की कंडीशन लगाएँगे। If bundle not equal to null then तो उस केस में हम क्या करेंगे, link dot get intent, link is equal to get intent dot get string extra. अगर बंडल नल नहीं रहता है तो हम इसको हम प्रोवाइड करेंगे इसको, okay, get string extra link. इसको मैं अभी क्लोज कर देता हूँ एंड इसके नीचे आपको एंटर करना है new PDF dot retrieve PDF. Okay, तो हम रिट्राइव पीडीएफ स्ट्रीम के नेम से एक क्लास क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले मैं एक नेम दे देता हूँ यहाँ से PDF dot retrieve PDF stream, इसको मैं क्लोज कर देता हूँ, डॉट एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट एंड यहाँ से हम पास कर देंगे लिंक को एंड इसको हम क्लोज कर देंगे। तो आप देख सकते हो अभी हमने लिंक को प्रोवाइड कर दिया, बट यहाँ पे एरर शो हो रहा है। एरर इसलिए शो हो रहा है क्योंकि अभी तक इस नेम से कोई भी क्लास क्रिएट नहीं है। तो क्लास क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ से एंटर करना होगा एंड यहाँ पे लिखना होगा क्लास एंड इसको कंट्रोल सी से कॉपी करना होगा एंड पेस्ट करना होगा class retrieve PDF stream extend async, okay, async task. तो एरे प्रोवाइड करना है ऐसे आपको एंड यहाँ पे लिख देना है string comma void means null, void means null होता है, मैं प्रोवाइड कर देता हूँ यहाँ से void comma input stream, input stream and इस एरर को अभी क्लोज कर देंगे।
तो भी आप देख सकते हो हमने इस क्लास को तो क्रिएट कर दिया, क्लास रिट्राइव पीडीएफ। हमने यहाँ पे अभी ब्रैकेट दे दिया, बट यहाँ पे एरर शो हो रहा है। तो इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए आपको क्या करना होगा, सेम इंप्लीमेंट मेथड करना होगा। तो मैं इसको सिलेक्ट कर देता हूँ, एरर बटन पे क्लिक कर देता हूँ एंड इम्प्लीमेंट मेथड्स पे क्लिक कर देता हूँ एंड ओके बटन पे क्लिक कर देता हूँ। ओके, तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे जो भी एरर था वो रिजॉल्व हो चुका है। अभी हमें इनपुट स्ट्रीम के लिए कोड लिखना होगा, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ input stream, input stream, input stream is equal to null and semicolon से इसको क्लोज कर देता हूँ। मैं यहाँ पे अभी ट्राई कैच इंप्लीमेंट कर देता हूँ। तो यहाँ पे लिखेंगे हम ट्राई, यूआरएल को हम प्रोवाइड करेंगे यूआरएल एंड इसका हम नेम दे देंगे URLX is equal to new URL, new URL, okay. And यहाँ पे हम पास कर देंगे स्ट्रिंग एंड यहाँ पे हम कोड पास कर देंगे जीरो। तो मैं यहाँ पे एरे का साइन दे देता हूँ, तो आपको ध्यान में रखना है एरे का साइन आपको देना है एंड वहाँ पे आपको जीरो को पास कर देना है। तो मैंने यहाँ पे पास कर दिया एंड इसका आपको क्लोज कर देना है। ओके, ये होने के बाद आपको एच टी टी पी एस जो भी है H T T P U R L connection, U R L connection हम ने-, नेम दे देंगे इज इक्वल टू एंड जो भी था H T T P U R L connection इसको हम एंटर करेंगे। इसके बाद आपको एंटर करना है U R L X dot open connection and इसको भी आपको क्लोज कर देना है। ये होने के बाद आपको इफ कंडीशन इंप्लीमेंट करनी है। इफ यू आर एल कनेक्शन, अगर U R L connection dot get response, अगर response code is equal to 1200 आता है, ओके, तो देन आपको ब्रैकेट इंप्लीमेंट करने हैं, input stream is equal to, यहाँ पे हम बफर का यूज करेंगे क्योंकि हमें फायरबेस से इंप्लीमेंट करना है इसलिए। ओके, तो buffer input stream URL connection dot get input stream and इसको हम अभी क्लोज कर देंगे। तो अभी आप देख सकते हो हमारा इफ का इम्प्लीमेंटेशन हो चुका है। अभी हम क्या करेंगे, ये जो एरर शो हो रहा है इसके नीचे आ जाएंगे एंड कैच में प्रोवाइड कर देंगे आईओ एक्सेप्शन।
नेम दे देंगे ई एक्स एंड हम कैच में लिख देंगे जो भी कोड है उसमें हम लिख देंगे रिटर्न नल। रिटर्न नल होने के बाद आपको रिटर्न में रिटर्न इनपुट स्ट्रीम भी देना होगा, क्योंकि यहाँ पे एरर शो हो रहा है, तो इसलिए हम दे देंगे रिटर्न इनपुट स्ट्रीम। तो अभी आप देख सकते हो हमने जो रिट्राइव पीडीएफ स्ट्रिंग क्लास बनाई थी उसको एक्सटेंड किए एसिंक टास्क के साथ, एंड जो भी बैकग्राउंड में होता है उसके लिए अभी हमने ट्राई एंड कैच क्रिएट कर दिया है। ओके, अभी हम नेक्स्ट कोड की तरफ बढ़ते हैं, मीन्स प्रोग्रेस डायलॉग के लिए। मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ प्रोग्रेस डायलॉग कैसा है। तो भी आप देख सकते हो अगर कोई भी यूजर कार्ड व्यू पे क्लिक करेगा तो कंटेंट आने से पहले हमें यहाँ पे प्रोग्रेस डायलॉग को शो करना पड़ेगा। वहां पे शो होगा getting the content please wait. जैसे हमारा कंटेंट आ जाएगा तो इसको हमें डिसमिस करना पड़ेगा, मीन इसको क्लोज करना पड़ेगा। तो चलिए हम प्रोग्रेस डायलॉग के लिए कोड इंप्लीमेंट करते हैं। तो इसके लिए आपको प्रोग्रेस डायलॉग लिख देना है, प्रोग्रेस डायलॉग, प्रोग्रेस डायलॉग। इसके बाद आपको pre execute and post execute means progress dialog खत्म होने के पहले एंड खत्म होने के बाद क्या होना चाहिए, तो उसके मेथड हम इंप्लीमेंट करेंगे। प्रोटेक्टेड वॉइड ऑन प्री एग्जीक्यूट। तो आप देख सकते हो हमने प्री एग्जीक्यूट के लिए कोड लिख दिया, सॉरी कोड नहीं, हमने मेथड को इंप्लीमेंट कर दिया। अभी हम सेम पोस्ट एग्जीक्यूट के लिए भी कर देते हैं, प्री की जगह हम पोस्ट लिख देते हैं, तो सेम इसमें भी वही रहेगा पोस्ट। तो अभी हम प्री एग्जीक्यूट के लिए कोड इंप्लीमेंट करेंगे। Progress dialog is equal to new progress dialog. जो भी एक्टिविटी में है वो एक्टिविटी का नेम सबसे पहले पीडीएफ डॉट दिस एंड इसको सेमी कॉलम से क्लोज करेंगे एंड हम टाइटल में डाल देंगे गेटिंग द कंटेंट, जैसे कि मैंने आपको स्क्रीनशॉट में दिखाया था गेटिंग द कंटेंट। तो मैंने सेट टाइटल दे देता हूँ सबसे पहले, प्रोग्रेस डायलॉग को कॉल कर देता हूँ, progress dialog dot set title, यहाँ पे लिख देता हूँ गेटिंग द कंटेंट।
इसके बाद आपको क्लोज करना है एंड सेम आपको यहाँ पे लिख देना है progress dialog dot set message please wait का। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ प्लीज वेट डॉट डॉट यहाँ पे हम दे देंगे एंड गेटिंग द कंडक्ट कंटेंट में भी डॉट डॉट दे देंगे, क्योंकि आपको मैं सबसे पहले दिखा देता हूँ ये जो दिखाई दे रहा है सेम यहाँ पे प्लीज वेट लिख के आएंगे and getting the content. Okay, and इसके बाद आपको क्या करना है, एंटर करना है एंड अगर progress dialog dot set cancel on touch outside पे क्लिक होता है तो उसको हम फॉल्स कर देंगे एंड प्रोग्रेस डायलॉग शो को कॉल कर देंगे। तो अभी हमारा कंप्लीटली वर्क हो चुका है ऑन प्री एग्जीक्यूट के बाद। ओके, अभी हम क्या करेंगे ऑन पोस्ट एग्जीक्यूट। ओके, तो इसके लिए एकदम इजी है, अगर पीडीएफ शो हो जाती है तो प्रोग्रेस डायलॉग को हम डिसमिस कर देंगे, एकदम इजी है। PDF view dot from stream input stream stream dot load, अगर ये इनपुट स्ट्रीम लोड होता है तो यहाँ पे एरर शो हो रहा है, तो अगेन मुझे लग रहा है इस प्रोजेक्ट को क्लोज करना पड़ेगा एंड ओपन करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे सेम एरर शो हो रहा है। तो हम थोड़ी देर में करेंगे उसको input stream dot load. Okay, and हम इसके बाद इस प्रोग्रेस डायलॉग को डिसमिस कर देंगे। अगर हमारा पीडीएफ व्यू हो जाता है तो हम प्रोग्रेस डायलॉग डायलॉग को डिसमिस कर देंगे। ओके, तो आई होप गाइज अभी आपको समझ में आया होगा। अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस एरर को रिजॉल्व करेंगे। तो इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए सबसे पहले फाइल पे क्लिक करेंगे, क्लोज प्रोजेक्ट एंड अगेन इस प्रोजेक्ट को हम ओपन कर देंगे। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे स्कैनिंग फाइल टू इंडेक्स हो रहा है। तो अभी हम देखेंगे ये एरर शो हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो आप देख सकते हो ये अभी यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। तो हमारा प्रोग्रेस डायलॉग का on pre execute and on post execute हमारा वर्क हो चुका है। अभी हम इंटरनेट कनेक्टिविटी के लिए कॉल करते हैं। ओके, बट सॉरी यहाँ पे हमारा अभी भी एरर शो हो रहा है। आप देख सकते हो यहाँ पे एरर शो हो रहा है। तो इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको पास करना होगा इनपुट स्ट्रीम। तो मैं यहाँ पे आपको पास कर देता हूँ इनपुट स्ट्रीम एंड यहाँ पे नेम दे देता हूँ इनपुट स्ट्रीम। तो आप देख सकते हो जैसे हम यहाँ पे पास कर देंगे तो यहाँ पे एरर रिजॉल्व हो जाएगा। तो हमारा अभी वर्क हो चुका है प्रोग्रेस डायलॉग का ऑन प्री के लिए एंड ऑन पोस्ट के लिए। अभी हम कनेक्टिविटी के लिए कोड लिख देते हैं। तो इस कोड को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको सबसे नीचे आना होगा एंड यहाँ पे एंटर करना होगा।
Public boolean, public boolean is connected means अगर इंटरनेट कनेक्ट होता है तो क्या होता है, अगर इंटरनेट डिस्कनेक्ट होता है तो क्या होता है, हमें इसके लिए कोड इंटर करना होगा। तो मैं जल्दी जल्दी जो भी कोड रहेगा उसको इम्प्लीमेंट कर देता हूँ। पब्लिक बुलियन इज कनेक्टेड, इस मेथड को इम्प्लीमेंट करेंगे हम एंड ब्रैकेट यहाँ पे दे देंगे। ओके, ये होने के बाद अभी हम बुलियन को इम्प्लीमेंट करेंगे। बुलियन कनेक्टेड हम नाम दे देंगे connected, okay, is equal to boolean dot parse boolean and यहाँ पे हम पास कर देंगे फॉल्स को। मैं जल्दी से यहाँ से पास कर देता हूँ फॉल्स एंड सेमी कॉलम से इसको क्लोज कर देता हूँ। एंड इसके बाद हम ट्राई एंड कैच को इम्प्लीमेंट करेंगे। तो ट्राई में हम लिखेंगे connectivity manager, connectivity manager and name दे देंगे हम कनेक्टिविटी मैनेजर या फिर सीएम शॉर्टकट में। एंड अगेन हम पास करेंगे कनेक्टिविटी मैनेजर। सबसे पहले हम ब्रैकेट दे देते हैं यहाँ पे एंड इसमें हम पास कर देंगे कनेक्टिविटी मैनेजर। ओके, अभी हम जिस भी कॉन्टेक्स्ट में मीन्स किस एक्टिविटी में, इसलिए हम इसको यहाँ पे लिख देंगे गेट एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट एंड इसमें हम पास होने के बाद गेट सिस्टम सर्विस को पास कर देंगे। ओके, एंड यहाँ पे हम इम्प्लीमेंट करेंगे कॉन्टैक्ट। ओके, तो मैं यहाँ से पास कर देता हूँ कॉन्टेक्स्ट कनेक्टिविटी सर्विस। मैं यहाँ से अभी पास कर दूंगा कनेक्टिविटी सर्विस, बट आपको यहाँ पे कॉमा नहीं देना है, डॉट कनेक्टिविटी जो भी सर्विस रहेंगी उसको आपको पास कर देना है। इसके बाद अभी आपको क्या करना है, इसको सबसे पहले सेमी कॉलम से क्लोज कर देना है। तो मैं इसको सबसे पहले क्लोज कर देता हूँ। ये होने के बाद आपको नेटवर्क इंफॉर्मेशन आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है, network information and same network information में इसको नेम दे देता हूँ is equal to C M dot get active network information. Okay, ये होने के बाद सेमी कॉलम से इसको क्लोज कर देना है। ओके, अभी हम क्या करेंगे, इस कनेक्टेड को सबसे पहले पास कर देंगे। कनेक्टेड अगर कनेक्टेड है is equal to an information जो हमने यहाँ पे पास किए, N information is not equal to null, अगर ये नल नहीं रहता है तो is not equal to null. And आपको ध्यान में रखना है दो कंडीशन लगा ली है, इसलिए आपको एंड एंड को इम्प्लीमेंट कर देना है। N information dot is available and and information is connected. अगर ये सभी कंडीशन ट्रू होती है तो हम पास करेंगे is connected return connected. Okay, I hope आपको ये कोड समझ में आऊँगा एंड सेमी कॉलम से इसको आपको क्लोज कर देना। इसके बाद आपको कैच के लिए भी इंप्लीमेंट करना है, तो मैं यहाँ पे इंप्लीमेंट कर देता हूँ कैच एक्सेप्शन ई। ओके, ये होने के बाद आपको लॉग डॉट की करना है, लॉग डॉट ई। इसमें आपको कनेक्टिविटी एक्सेप्शन लिख देना है। अगर नेट नहीं रहता है तो यहाँ पे हम लिख देंगे कनेक्टिविटी एक्सेप्शन एंड कॉमा करके इसको e dot get message implement करना है। तो एंड इसको भी हम क्लोज कर देंगे। तो भी आप देख सकते हो हमने कैच का भी कोड लिख दिया, बट यहाँ पे एरर शो हो रहा है, तो एरर शो हो रहा है इसलिए हम लिख देंगे रिटर्न कनेक्टेड। जो यहाँ पे मेथड का नेम था वो यहाँ पे आपको पास कर देना है। ओके, तो आई होप अभी आपको समझ में आओगा। बट यहाँ पे एरर शो हो रहा है, एरर इसलिए शो हो रहा है क्योंकि आपको यहाँ पे एक्टिव नेटवर्क को सिलेक्ट करना है, मैंने इंफॉर्मेशन को सिलेक्ट कर दिया। ओके, गेट ऑल नेटवर्क नहीं, गेट एक्टिव नेटवर्क इंफॉर्मेशन पे क्लिक करना है। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पे एरर रिजॉल्व हो जाएगा। इसके बाद आपको सबसे टॉप में आ जाना है, तो मैं सबसे पहले अभी टॉप में आ जाता हूँ एंड जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है इसके नीचे हम कनेक्टेड को जो भी हमने यहाँ पे मेथड क्रिएट किए उसको इम्प्लीमेंट करेंगे। देखो ये जो मेथड दिखाई दे रही है पब्लिक बुलियन इज कनेक्टेड, इसको अभी हम इसके नीचे यूज करेंगे। तो मैं सबसे पहले लिख देता हूँ इफ इज कनेक्टेड, देन हम मैसेज शो कर देंगे टोस्ट इंटरनेट कनेक्टेड। तो हम मैसेज क्या शो कर देंगे, इंटरनेट कनेक्टेड। ओके, एंड यहाँ पे एरर शो हो रहा है, तो जिस एक्टिविटी में है इस एक्टिविटी का नेम लिखना पड़ता है, इसलिए मैं लिख देता हूँ डायरेक्ट गेट एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट। ये इफ का पार्ट हो गया। अभी हम एल्स लिखेंगे, तो एल्स में अगर इंटरनेट कनेक्ट नहीं है तो फिर क्या करेंगे हम, तभी भी हम टोस्ट मैसेज शो कर देंगे, इंटरनेट इज नॉट कनेक्टेड। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टोस्ट एंड यहाँ पे लिख देता हूँ सबसे पहले गेट एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट, क्योंकि जिस भी एक्टिविटी में हो उस एक्टिविटी का नेम इंप्लीमेंट करना पड़ता है टोस्ट मैसेज शो करने के लिए। एंड यहाँ पे हम लिख देंगे मैसेज में नो इंटरनेट कनेक्टेड। इसके बाद आपको एक अलर्ट डॉक डायलॉग शो करना होगा अगर नेट कनेक्ट नहीं है तो। Alert dialog dot builder builder is equal to new alert dialog dot builder and इसमें आप जिस एक्टिविटी में इस अलर्ट बॉक्स को शो करना चाहते हो उस एक्टिविटी का नेम लिखना होगा। तो PDF dot this and semi colon से इसको क्लोज करना होगा। एंड जो भी, जो भी अलर्ट डायलॉग रहेगा उसमें आपको टाइटल सेट करना होगा, builder dot set title not internet, not internet connection alert, okay. And dot set message में हम क्या लिख देंगे, आप सेटिंग में जाओ, means go to the setting, go to setting and हम लिख देंगे question mark is equal to, आप कुछ भी लिख सकते हो आपकी इच्छा। तो जल्दी से मैं कोई भी यहाँ पे सिंबल दे देता हूँ, go to setting and enter कर देंगे एंड डॉट सेट कैंसलेबल, अगर जब तक नेट नहीं होता, ऑन नहीं होता तब तक हम इसको हम फॉल्स कर देंगे। एंड अगर अगेन हम एंटर करेंगे and dot set positive button पर भी हम क्लिक कर देंगे। इसमें हम लिख देंगे एस कॉमा New dialog interface on click listener. Okay, तो आप देख सकते हो यहाँ पे डॉट सेट पॉजिटिव बटन खुद ब खुद यहाँ पे इतना कोड आ चुका है। तो इसमें आपको क्या करना है, स्टार्ट एक्टिविटी सबसे पहले पास कर देनी है एंड न्यू इंटेंट यहाँ से आपको सेटिंग में लेके जाना है। अगर पॉजिटिव बटन पे क्लिक कर देता ना, मीन्स एस बटन पे कर देता है कोई यूजर, तो मैं सबसे पहले सेटिंग पे क्लिक कर देता हूँ, setting dot action wireless setting. Okay, तो आई होप अभी आपको समझ में आया होगा जो भी मैंने यहाँ पे कोड लिखा, बट यहाँ पे कुछ एरर शो हो रहा है। तो एरर को रिजॉल्व करने के लिए यहाँ पे हमने सेट पॉजिटिव बटन तो लिख दिए, but dot not negative button तो लिखे ही नहीं। तो, तो सबसे पहले हम डॉट नेगेटिव बटन को भी इम्प्लीमेंट कर देते हैं जल्दी से, डॉट नेगेटिव बटन एंड यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ नो, एंड यहाँ पे लिख देता हूँ new dialog interfaces on click listener. इसमें हम टोस्ट मैसेज को भी शो कर देंगे, टोस्ट, एंड यहाँ पे हम लिख देंगे go to home page. Okay, go to home page and यहाँ पे हम जो भी कॉन्टेक्स्ट हो उसमें चले जाएंगे, गेट एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट, एंड यहाँ पे हम same alert dialog, dialog is equal to builder dot clear, click पे क्लिक कर देंगे। ओके, तो मैं सबसे पहले बिल्डर्स यहाँ से सिलेक्ट कर देता हूँ, बिल्डर डॉट क्रिएट। ओके, ये होने के बाद इसको सबसे पहले क्लोज करना होगा एंड डायलॉग डॉट शो को क्लिक करना होगा। तो अभी आप देख सकते हो हमारा कम्प्लीटली कोड क्रिएट हो चुका है। तो मैं सबसे पहले आपको अभी कोड समझा देता हूँ। तो देखो इफ इज कनेक्टेड, तो इस पे हम जैसे ही कंट्रोल करेंगे तो हम रिडायरेक्ट हो जाएंगे इज कनेक्टेड में, क्योंकि हमने सबसे पहले मेथड को क्रिएट कर दिया है। जो भी हमें नेट के रिलेटेड जो भी हमारा मेथड होता है वो हमने क्रिएट कर दिया है। ओके, इसके बाद अगर कोई कनेक्टेड है नेट से तो डायरेक्ट हम मैसेज शो कर देंगे इंटरनेट कनेक्टेड। अगर कोई यूजर नेट का कनेक्ट नहीं है तो हम मैसेज शो कर दें not internet connected. Okay, and इसके बाद अभी और डायलॉग मीन जो भी डायलॉग बॉक्स होगा वो यूजर को शो होगा उसी एक्टिविटी में, इसलिए पीडीएफ डॉट दिस एंड उनको मैसेज चला जाएगा no internet connected alert and go to setting. Okay, अगर वो कैंसिल करता है तो कैंसिल नहीं होगा। ओके, एंड जैसे सेट पॉजिटिव बटन पे क्लिक करेगा एस तो चला जाएगा सेटिंग में, वायरलेस सेटिंग में। ओके, अगर नेगेटिव बटन पे क्लिक करता है मीन उसको कैंसिल करता है तो डायरेक्ट चला जाएगा मेन एक्टिविटी डॉट एक्सएमएल में। ओके, तो आई होप गाइज अभी आपको ये भी कोड समझ में आओगा। अभी हम लास्ट कोड क्रिएट करेंगे, तो मैं इसको अभी स्क्रॉल कर देता हूँ जल्दी से एंड यहाँ पे एंटर कर देता हूँ एंड यहाँ पे मेथड को इम्प्लीमेंट करेंगे public boolean on option item selected. Okay, on options item selected and यहाँ से हम पास कर देंगे मेनू आइटम एंड इसके बाद हम ब्रैकेट दे देंगे। यहाँ पे हम कंडीशन पास कर देंगे if item dot get item ID is equal to android dot r dot id dot home. Again आपको क्या करना है, यहाँ पे ब्रैकेट दे देना है ये होने के बाद एंड यहाँ पे डायरेक्ट लिख देना है ऑन बैक प्रेस, इसको अभी हम कॉल कर देंगे एंड यहाँ पे लिख देंगे हम रिटर्न ट्रू। यहाँ पे एरर शो हो रहा है तो इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए हम पास कर देंगे रिटर्न फॉल्स एंड इसको भी मैं क्लोज कर देता हूँ। ओके, तो आप देख सकते हो अभी हमारा कंप्लीटली वर्क हो चुका है ऑन ऑप्शन आइटम सिलेक्टेड का। ओके, तो जो भी हमारा कोड था पीडीएफ डॉट जावा का वो अभी कंप्लीटली क्रिएट हो चुका है। अभी इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि स्प्लैश स्क्रीन को कैसे क्रिएट करते हैं, जो एंट्री होती है स्क्रीन। मैं आपको दिखा देता हूँ स्क्रीनशॉट पे, तो आप देख सकते हो इस स्क्रीन को हम, इस स्प्लैश स्क्रीन को आज के वीडियो में हम क्रिएट करने वाले हैं। ओके, तो सबसे पहले इसको क्रिएट करने के लिए आपको एक एक्टिविटी क्रिएट करनी होगी। तो मैं चला जाता हूँ पैकेज नेम पे एंड यहाँ पे राइट क्लिक कर देता हूँ। ओके, राइट क्लिक करने के बाद आपको न्यू में चले जाना है। न्यू में जाने के बाद आपको एक्टिविटी पे क्लिक कर देना है एंड एम्प्टी एक्टिविटी यहाँ से आपको चूज कर देनी है। तो मैं जल्दी से यहाँ से चूज कर देता हूँ एंड यहाँ पे मैं नेम लिख देता हूँ स्प्लैश स्क्रीन। ओके, तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन लिख दिया है। ओके, अभी हम लॉन्चर एक्टिविटी पे क्लिक कर देते हैं। तो देखो लॉन्चर एक्टिविटी क्यों? क्योंकि ये हमारी सबसे पहले एक्टिविटी होने वाली है, इसलिए मैं लॉन्चर एक्टिविटी पे क्लिक कर देता हूँ एंड मैं फिनिश बटन पे अभी क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम फिनिश बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा एंड थोड़ी देर में ग्रेडल बिल्ड फिनिश भी हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज भी आ चुका है Gradle project sync in progress. तो हम वेट करते हैं जब तक ग्रेडल फिनिश नहीं होता तब तक। तो भी आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आ चुका है ग्रेडल सिंक फिनिश का। अभी हम इस पे वर्क कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम एक्टिविटी स्प्लैश स्क्रीन को ओपन कर देते हैं। तो देख सकते हो यहाँ पे लेआउट में जाएंगे एंड एक्टिविटी स्प्लैश स्क्रीन को ओपन करेंगे एंड अभी स्प्लिट बटन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद अभी हमें क्या करना होगा, ये जो बाय डिफॉल्ट कंस्टिट्यूएंट लेआउट दिखाई दे रहा है इसको आपको चेंज करना होगा रिलेटिव लेआउट में। तो मैं जल्दी से चेंज कर देता हूँ रिलेटिव लेआउट। हाँ, तो अभी हमने कंप्लीटली इसको चेंज कर दिया है। तो हम बैकग्राउंड सिलेक्ट कर देते हैं यहाँ से। तो बैकग्राउंड, हाँ, तो हमें क्या करना होगा, यहाँ से कोई भी ड्रॉएबल में एक बैकग्राउंड क्रिएट करना होगा। तो सबसे पहले हम ड्रॉएबल में चले जाते हैं एंड यहाँ से राइट क्लिक कर देते हैं न्यू ड्रॉएबल रिसोर्स फाइल। तो मैं एक नेम दे देता हूँ ग्रे एंड ओके बटन पे क्लिक कर देता हूँ। हमने फाइल का नेम दे दिया है ग्रे एंड अभी हम ओके पे क्लिक करेंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक फाइल क्रिएट हो चुकी है। तो मैं इसको थोड़ा लॉन्ग कर देता हूँ। यहाँ से आपको जो सिलेक्टर दिखाई दे रहा है इसको आपको चेंज करना होगा शेप में। तो मैंने यहाँ पे शेप में चेंज कर दिया एंड यहाँ से आपको ये जो एरो दिखाई दे रहा है इसको आपको एंटर करना होगा एंड यहाँ से आपको शेप चेंज करना होगा। तो मैं शेप लिख देता हूँ रेक्टेंगल। ये होने के बाद आपको start colour, end colour and angle भी देना होगा। तो मैं सबसे पहले स्क्रीनशॉट में आपको दिखा देता हूँ, तो आप देख सकते हो जो स्टार्टिंग कलर है थोड़ा फेंट है एंड ये यहाँ पे आपको दिख रहा होगा थोड़ा एंड कलर है डार्क है, इसलिए हम क्या कर रहे हैं इसको क्रिएट कर रहे हैं Drawable फाइल में। ओके, अभी हम जल्दी से ग्रेडियंट दे देते हैं इस फाइल में। ग्रेडियंट आपको दे देना है एंड यहाँ से आपको स्टार्ट कलर चूज कर देना है। तो आप अभी के लिए स्टार्ट कलर हम कुछ भी रख देंगे, तो हैश ट्रिपल एफ ही रख देते हैं हम वाइटिश कलर में एंड एंड कलर में हम सिलेक्ट कर देते हैं यहाँ से। तो एंड कलर में हम हैश एफ एफ सिलेक्ट कर देते हैं। तो सबसे पहले हम इसको देखते हैं कि ये कैसे में है। तो थोड़ा यहाँ से वाइटिश है एंड ये थोड़ा ब्लूइश है। तो स्टार्ट कलर में हम थोड़ा वाइटिश यहाँ से सिलेक्ट कर देता हूँ। यहाँ से मैंने थोड़ा वाइटिश सिलेक्ट कर दिया एंड यहाँ से थोड़ा ब्लूइश, तो मैं ब्लू में चला जाता हूँ सबसे पहले। तो हमने ब्लूइश एंड यहाँ से एकदम फेंट ब्लूइश हमें यहाँ से सिलेक्ट कर देना है।
हाँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे थोड़ा अच्छे से शो हो रहा है। जैसे स्क्रीनशॉट में दिखाई दे रहा है, थोड़ा सिमिलर यहाँ पे अभी शो हो रहा है। ओके तो अभी आपको क्या करना होगा, एंगल भी सिलेक्ट कर देना है। तो मैं एंगल जल्दी से सिलेक्ट कर देता हूँ 360 एंड ये जो शेप है या फिर ग्रेडियंट है, इसको मैं अभी क्लोज कर देता हूँ। तो अभी हमने कम्प्लीटली इसको क्लोज कर दिया। तो थोड़ा ये जो स्टार्ट कलर है इसको मैं चेंज कर देता हूँ, थोड़ा वाइटिश में कर देता हूँ, थोड़ा अच्छे से और दिखेगा, विजिबल होगा। हाँ ओके, तो ये होने के बाद अभी आपको क्या करना है, अगेन फाइल में चले जाना है। तो हम एक्टिविटी स्प्लैश स्क्रीन में चले जाते हैं एंड जो बैकग्राउंड हमने अभी क्रिएट किया उसको यहाँ से बाय डिफॉल्ट सिलेक्ट कर देते हैं at the rate drawable grey के नेम से। तो अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है रिलेटिव लेआउट का। अभी हम क्या करेंगे, एक इमेज व्यू लेंगे। तो मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे इमेज व्यू शो हो रहा है, तो इसको आपको अभी सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको टेक्स्ट व्यू इंप्लीमेंट करना है एंड फिर टेक्स्ट व्यू इंप्लीमेंट करना है। तो जल्दी से हम इमेज व्यू को इम्प्लीमेंट कर देते हैं, बट इमेज व्यू हमारा सर्कल में है, इसलिए हम सर्कुलर इमेज व्यू को यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। तो चलो जल्दी से हम सिलेक्ट कर देते हैं, एरो दे देते हैं एंड यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है सर्कुलर इमेज व्यू। ओके, ये होने के बाद आपको विड्थ दे देनी है यहाँ से one one zero D P and height भी आपको दे देनी है वन वन ज़ीरो डी पी। हमने वन वन ज़ीरो डी पी क्यों दी है, क्योंकि यहाँ पे जो स्प्लैश स्क्रीन शो हो रही है यहाँ पे one one ten zero D P का ही हमने इमेज यूज किया है। ओके, अभी हम एंटर कर देते हैं एंड इसको सबसे पहले आईडी डिफाइन कर देते हैं at the rate ID logo. Okay, इसके बाद अगेन हम एंटर करेंगे and layout center in parent हम ट्रू कर देंगे। तो layout center in parent true. Okay, क्योंकि हमें ये जो इमेज चाहिए वो कम्प्लीटली सेंटर में चाहिए, इसलिए हमने layout center in parent true कर दिया है। अभी हम यहाँ से कोई भी सोर्स सिलेक्ट कर देंगे, मीन्स कोई भी इमेज सिलेक्ट कर देंगे। तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इस इमेज की यूआरएल प्रोवाइड कर दूंगा। ओके, तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो मैं इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ यहाँ से एंड ड्रॉबल में जाके इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। तो प्रीवियस वीडियो में हमने इसको पेस्ट कर दिया है। तो हम क्या करते हैं, अभी इसको सिलेक्ट कर देते हैं at the rate drawable Rohit. तो आप देख सकते हो यहाँ पे इमेज भी हमारे सिलेक्ट हो चुके हैं। मैं सीवी बॉर्डर कलर भी दे देता हूँ, जो यहाँ पे बॉर्डर कलर आपको दिखा देता हूँ। ये देख सकते हो यहाँ पे इमेज व्यू के बाजू में जो कलर है उसको बॉर्डर कलर बोलते हैं। तो सीवी बॉर्डर कलर इसको हम देंगे hash C A C four.
अगेन सी फोर, ठीक है। आपको सी ए सी फोर सिलेक्ट करना है, तो मैं जल्दी जल्दी सिलेक्ट कर देता हूँ सी ए सी फोर। इसके बाद आपको इसको क्लोज कर देना है। तो आप देख सकते हो अभी हमने इसको कम्प्लीटली इमेज व्यू को इम्प्लीमेंट कर दी है। अभी भारी आती है टेक्स्ट व्यू की, तो आप देख सकते हो यहाँ पे टेक्स्ट व्यू अभी हम इम्प्लीमेंट करेंगे। तो जल्दी से मैं यहाँ से टेक्स्ट व्यू ले लेता हूँ। टेक्स्ट व्यू विड्थ दे देते हैं हम रैप कंटेंट एंड हाइट भी सिलेक्ट करेंगे हम रैप कंटेंट। इसके बाद आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है आईडी, क्योंकि इसको आईडी भी हम डिक्लेयर कर देंगे, ID at the rate ID app name. तो मैंने यहाँ से इसको आईडी भी डिफाइन कर दी है। इसके बाद आपको लेआउट बिलो दे देना है। हम लेआउट बिलो क्यों चूज करेंगे, क्योंकि जो टेक्स्ट व्यू है यहाँ पे, इसलिए हम लेआउट बिलो इसके एट द रेट आईडी लोगो के, ओके, इसलिए हमने यहाँ पे लेआउट बिलो एंटर कर दिया। जैसे हम इसको चूज करेंगे तो देख सकते हैं हमारा टेक्स्ट व्यू यहाँ पे थोड़ी देर में शो हो जाएगा। तो मैं जल्दी से यहाँ पे इसको कोई भी टेक्स्ट दे देता हूँ शो होने के लिए, टेक्स्ट Book App, ओके। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अभी इसके नीचे यहाँ पे ये शो हो रहा है, बट ये सेंटर में नहीं है, इसलिए मैं कर देता हूँ इसको सेंटर हॉरिजॉन्टल ट्रू। ओके, अभी थोड़ी देर में सेंटर में आ जाएगा, तो आप देख सकते हो यहाँ पे सेंटर में आ चुका है, बट यहाँ पे थोड़ी स्पेस चाहिए, ठीक है, इसलिए मैं मार्जिन टॉप दे देता हूँ यहाँ से, मार्जिन टॉप ट्वेल्व डीपी। ये होने के बाद मैं एंटर कर देता हूँ एंड यहाँ से हम अभी इसको टेक्स्ट कलर चूज कर देंगे, व्हाइट में रख देंगे हम टेक्स्ट कलर को, text colour at the rate colour white select कर देंगे। एंड इसको अभी हम क्या करेंगे, अपीयरेंस दे देंगे, जो भी टेक्स्ट का अपीयरेंस रहेगा उसको भी हम डिक्लेयर कर देंगे। तो text appearance at the rate style medium, okay. तो आप देख सकते हैं आपको क्या चूज करना है, टेक्स्ट अपीयरेंस में मीडियम चूज करना है। एंड अभी हम इसको क्लोज करेंगे। सॉरी यहाँ पे एक मिस्टेक हो चुकी है, हमने यहाँ पे व्हाइट सिलेक्ट कर दिया, इसको हम ब्लैक कर देंगे, क्योंकि जो हमारा यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे ब्लैकिश कलर में, इसलिए हमने यहाँ पे ब्लैक कलर चूज कर दिया। तो हमारा सर्कुलर इमेज व्यू भी इम्प्लीमेंट हो चुका है, टेक्स्ट व्यू भी इम्प्लीमेंट हो चुका है। यहाँ पे हम अगेन यहाँ पे टेक्स्ट व्यू को इम्प्लीमेंट करेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमें लिखना है पावर्ड बाय रोहित। तो मैं इसको एंटर कर देता हूँ जल्दी से एंड यहाँ से मैं चूज कर देता हूँ टेक्स्ट व्यू। विड्थ आपको चूज कर देनी है, रैप कंटेंट, हाइट भी आपको चूज करनी है, wrap content and ID declare कर देनी है यहाँ से आपको, ID at the rate ID पावर्ड बाय। इसके बाद एंटर कर देना आपको। एंड सबसे पहले अलाइन बॉटम ट्रू करना है, क्योंकि यहाँ पे चाहिए इसलिए बॉटम में हम कर देंगे अलाइन बॉटम ट्रू। यहाँ पे एरर शो हो रहा है क्योंकि हमने अलाइन पेरेंट बॉटम ट्रू नहीं किया, सिर्फ अलाइन बॉटम किए। तो जल्दी से हम सिलेक्ट कर देंगे ट्रू एंड इसको रिमूव कर देंगे। यहाँ पे हमारा जो टेक्स्ट व्यू है वो शो नहीं हो रहा, इसलिए हम क्या करेंगे, टेक्स्ट करके लिख देंगे टेक्स्ट। यहाँ पे हम देख लेते हैं इमेज व्यू में क्या लिखे हमने, पावर्ड बाय। ओके, तो सेम यहाँ पे एंटर करेंगे पावर्ड बाय रोहित। इसके बाद अगेन एंटर करेंगे एंड अभी हम सेंटर हॉरिजॉन्टल में करेंगे क्योंकि हमें यहाँ पे चाहिए, इसलिए सेंटर हॉरिजॉन्टल ट्रू कर देंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे सेंटर में आ चुका है। बट यहाँ पे मार्जिन बॉटम थोड़ा देना पड़ेगा क्योंकि हमारा टेक्स्ट यहाँ पे शो हो रहा है, तो मैं मार्जिन बॉटम दे देता हूँ। मार्जिन बॉटम हम एट डी पी दे देंगे, तो मैंने यहाँ पे एट डी पी डिक्लेयर कर दिया। इसके बाद लास्ट टेक्स्ट कलर जो हमारा रहेगा उसको भी डिक्लेयर करना होगा, तो मैं टेक्स्ट कलर यहाँ से दे देता हूँ जल्दी से। आपको कोई भी रैंडमली चूज़ करना है एंड यहाँ पे क्लिक करना है, जो भी आपको कंफर्टेबल कलर लगे वो आपको यहाँ से दे देना है। तो मैं इसको थोड़ा कम्प्लीटली वाइट ब्लैक नहीं रखूँगा, थोड़ा ब्लैक रखूँगा। ओके, तो अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। तो आप देख सकते हो सेम हमने यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर दिया है। बट ये जो स्प्लैश स्क्रीन कलर है थोड़ा हमने डिफरेंट किया है, तो आपके मर्जी से आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। ग्रे में जाके मैं इसको थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ, जो वाइटिश है उसको हम थोड़ा चेंज करेंगे। तो आपके मर्जी से जो भी आपको कंफर्टेबल लगे वो आप चेंज कर सकते हो। हाँ, अभी हम क्या करेंगे, हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है एक्टिविटी स्प्लैश स्क्रीन का, बट यहाँ पे कुछ एरर शो हो रहा है। क्यों एरर शो हो रहा है? क्योंकि हमने यहाँ पर अभी तक इसको क्लोज नहीं किया, तो हमने इसको क्लोज कर दिया है, बट यहाँ पे अगेन अच्छे से शो नहीं हो रहा है, तो अगेन हम इसको चेंज कर देंगे, वाइटिश में ही रख देंगे, सबसे बढ़िया। ओके, हमारा अभी कंप्लीट वर्क हो चुका है एक्सएमएल पार्ट का। अभी हमें जावा पार्ट में जाना होगा, तो मैं जल्दी से ओपन कर देता हूँ एक्टिविटी स्प्लैश स्क्रीन को, एंड यहाँ से हमें सबसे पहले डिक्लेयर करना होगा इमेज व्यू को। ओके, तो आपको दिखा देता हूँ image view, text view, text view, इसको हमें डिफाइन करना होगा। तो मैं यहाँ से एंटर करूँगा इमेज व्यू, इसको नाम दे देंगे हम logo is equal to same find view by ID and इसको डिक्लेयर करेंगे R dot I D dot जो भी हमने आईडी दी थी यहाँ से हम सिलेक्ट करेंगे। तो हमने इमेज को आईडी दी थी लोगो। हम सबसे पहले देख लेते हैं एक बार कंफर्मेशन के लिए। तो आप देख सकते हो हमने इसको लोगो दी, इसको ऐप नेम दिया एंड इसको पावर्ड बाय दिया। ओके, तो जल्दी जल्दी हम इसको डिक्लेयर करते जाते हैं। तो मैं यहाँ से अभी टेक्स्ट व्यू को सिलेक्ट कर देता हूँ। इसके बाद ऐप नेम भी चूज कर देंगे हम, app name is equal to find view by ID R dot I D dot app name. Okay, तो आप देख सकते हो यहाँ पे आईडी हमने डिक्लेयर कर दिया है टेक्स्ट व्यू की। अगेन नीचे का टेक्स्ट व्यू भी हम डिक्लेयर करेंगे जल्दी से, text view power by is equal to find view by ID, same आपको डिक्लेयर कर देना है R dot I D dot power by. Okay, तो आप देख सकते हो यहाँ पे इमेज व्यू भी हो चुका है, टेक्स्ट व्यू भी इम्प्लीमेंट हो चुका है एंड अगेन टेक्स्ट व्यू भी इम्प्लीमेंट हो चुका है। अभी हमें न्यू हैंडलर का यूज़ करना होगा क्योंकि हमारी स्प्लैश स्क्रीन है, इसलिए हमें न्यू हैंडलर का यूज़ करना है। तो मैं जल्दी से इसको इम्प्लीमेंट कर देता हूँ, new handler dot post delay, यहाँ पे इंटर कर देंगे हम न्यू रनेबल। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पे खुद ब खुद कोड आ चुका है। अभी आपको क्या करना है, सबसे पहले इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए आपको यहाँ पे एंटर कर देना है, यहाँ पे आपको कॉमा दे देना है। ओके, ये होने के बाद हम क्या करेंगे, इसको बैक स्पेस से अगेन ये करेंगे एंड यहाँ पे मिली सेकेंड दे देंगे। आपको ये जो स्प्लैश स्क्रीन है वो कितने सेकेंड के लिए रन करना है, तो हमने 3000 मिली सेकेंड कर दिया है। इसके बाद आपको सेमी कॉलन दे देना, तो आपका देख सकते हो एरर रिजॉल्व हो चुका है। अभी आपको इंटेंट पास करना होगा क्योंकि हम सबसे पहले स्प्लैश स्क्रीन ऑन करेंगे, उसके बाद हम मेन एक्टिविटी में रीडायरेक्ट हो जाएंगे। ओके, तो इसलिए मैं जल्दी से इसको कोड लिख देता हूँ, intent, intent is equal to new intent and यहाँ से हम जिस एक्टिविटी में हो उस एक्टिविटी का नाम लिख देते हैं जल्दी से, splash screen dot this comma जिस एक्टिविटी में हमें जाना है तो हम मेन एक्टिविटी डॉट क्लास कर देंगे, मेन एक्टिविटी डॉट क्लास। इसके बाद इसको सेमी कॉलम से हम क्लोज कर देंगे। ओके, एंड अभी हम स्टार्ट कर देंगे एक्टिविटी को। तो यहाँ से आपको पास करना होगा स्टार्ट एक्टिविटी।
एंड यहाँ से आपको पास कर देना है इंटेंट को। मैं जल्दी से पास कर देता हूँ इंटेंट एंड अभी हम फिनिश बटन पे क्लिक कर देंगे, फिनिश। ओके, तो आप देख सकते हो अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है जो स्प्लैश स्क्रीन का होता है। बट यहाँ पे हमें एनिमेशन भी इम्प्लीमेंट करना है, क्योंकि अगर कोई स्प्लैश स्क्रीन को ओपन करेगा तो इमेज जो जल्दी से ऊपर से आनी चाहिए, ये नीचे से आना है, ठीक है। तो इसलिए हम एनिमेशन को जल्दी से इम्प्लीमेंट कर देते हैं। तो हम यहाँ पे इसको एंटर करेंगे कोड को, एनिमेशन, यहाँ पे नेम दे देंगे animation is equal to animation utils and यहाँ से हम एनिमेशन को लोड कर देंगे, लोड एनिमेशन। इसके बाद आप जिस एक्टिविटी में हो उस एक्टिविटी का नाम means this and R dot anim dot, तो यहाँ से हमें एनिमेशन को चूज कर देना है। तो हमने अभी तक इसको क्रिएट नहीं किया है, एनिमेशन जो फाइल होती है तो हमें जाना होगा एनिम में, यहाँ पे राइट क्लिक करना होगा एंड यहाँ से आपको न्यू चूज करना होगा एंड एनिमेशन रिसोर्स फाइल को सिलेक्ट करना होगा। तो मैं फाइल नेम जल्दी से दे देता हूँ यहाँ पे splash screen animation, splash screen animation. Okay, इसके बाद आपको ओके बटन पे क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे फाइल क्रिएट हो चुकी है। आपको सबसे पहले इसको चेंज करना है, सेट को चेंज करना है अल्फा से एंड इसको भी एंटर कर देना है एरो के पहले। तो मैं यहाँ से फ्रॉम अल्फा दे देता हूँ 0.0 एंड यहाँ से 2 अल्फा दे देता हूँ 1.0 एंड यहाँ से अगेन एंटर करेंगे एंड यहाँ से आपको ड्यूरेशन सेट कर देना है। यहाँ से आपको ड्यूरेशन नियर अबाउट 2000 मिली सेकेंड को एंटर करना होगा, इसलिए मैं जल्दी से कर देता हूँ एंड्रॉयड ड्यूरेशन 2000। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने स्प्लैश स्क्रीन एनिमेशन को भी क्रिएट कर दिया है। तो अभी हमें इसको सिलेक्ट करना होगा R dot anim dot splash screen animation को ऐसे सिलेक्ट कर देंगे हम जल्दी से, स्प्लैश स्क्रीन एनिमेशन। एंड यहाँ पे एरर शो हो रहा है तो इसको हम सेमी कॉलम से क्लोज कर देंगे। अभी हमें सबसे पहले एनिमेशन किस पे इम्प्लीमेंट करना है, तो लोगो पे इम्प्लीमेंट करना है। यहाँ पे जो लोगो दिखाई दे रहा है मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले ये जो लोगो दिखाई दे रहा है इस पे हमें एनिमेशन को इम्प्लीमेंट कर देना है। इसके बाद इसको भी एनिमेशन इम्प्लीमेंट करना है एंड इसको भी, इसलिए हम स्टार्ट एनिमेशन सब पे इम्प्लीमेंट कर देंगे। तो मैं आपको समझा देता हूँ जल्दी से। Logo dot start animation, start animation में हमने जो एनिमेशन क्रिएट किया है स्प्लैश स्क्रीन एनिमेशन, इसलिए हम एनिमेशन को यहाँ से पास कर देंगे जल्दी से। एंड सेम हम टेक्स्ट व्यू के लिए भी इम्प्लीमेंट कर देंगे। तो टेक्स्ट व्यू के लिए हमने आईडी दी है ऐप नेम App name dot start animation. यहाँ से आपको एनिमेशन को पास कर देना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने एनिमेशन को पास कर दिया है। अगेन हमें एंटर करना होगा एंड यहाँ पे भी सेम पावर्ड बाय के लिए एनिमेशन सेट करना होगा, इसलिए powered by dot start animation and यहाँ से आपको पास करना है एनिमेशन। ओके, तो आप देख सकते हो हमने इसको भी एनिमेशन को भी सेट कर दिया। अभी आपको एंटर करना होगा, अगेन कोड को टाइप करना होगा। तो मैं जल्दी से टाइप कर देता हूँ, व्यू डेकोर व्यू, हमने नेम दे दिया है is equal to get window dot get decor view. इसको आपको सेमीकॉलन से क्लोज कर देना है एंड इफ कंडीशन लगा देंगे हम, if dot S D K integer is greater than is equal to build dot version, okay, version code dot KitKat, sorry dot KitKat, उसमें हम लिख देंगे condition decor view dot set system UI visibility. इसमें हम कोड को जल्दी जल्दी एंटर कर देंगे, view dot system UI flag layout को आपको चूज कर देना है, बट आपको ध्यान में रखना है यहाँ से लेआउट स्टेबल को चूज करना है। ओके, तो लेआउट स्टेबल, इसके बाद आपको एंटर करना है एंड यहाँ पे इस सिंबल का यूज कर देना है। सेम आपको view dot system UI navigation का भी यूज करना है। तो जल्दी से हम इम्प्लीमेंट कर देते हैं layout hide navigation and again same इसको जैसे कि वैसे इम्प्लीमेंट करना है, इसलिए मैं कंट्रोल डी कर देता हूँ। ओके, एंड अगेन हम इम्प्लीमेंट कर देंगे कंट्रोल डी। यहाँ से आपको चेंज करना है इसको इम्प्रेसिव स्टिकी। अगर आप इस पार्ट को इम्प्लीमेंट नहीं करोगे तब भी हमारा स्प्लैश स्क्रीन रन हो जाएगा। ओके, तो अभी आप पे डिपेंड है आपको इम्प्लीमेंट करना है कि नहीं इम्प्लीमेंट करना है। तो मैं जल्दी से इम्प्लीमेंट कर देता हूँ इम्प्रेसिव स्टिकी। तो भी आप देख सकते हो हमारा कम्प्लीटली जो भी जावा पार्ट था वो क्रिएट हमने कर दिया। तो splash screen dot X M L भी क्रिएट हो चुका है and splash screen dot Java भी इम्प्लीमेंट हो चुका है। तो अभी हम रन क्लिक कर देते हैं रन ऐप पे एंड देखते हैं रन करके हमारे डिवाइस में कैसे क्या होता है। बट उसके पहले हमें कुछ चेंजेस करने होंगे।
तो मैं जल्दी से चला जाता हूँ मैनिफेस्ट में। हमें सबसे पहले क्या करना है, स्प्लैश स्क्रीन को रन करना है। तो यहाँ पे मेन एक्टिविटी नहीं रहनी चाहिए, तो स्प्लैश स्क्रीन रहना चाहिए। तो मैं इसको चेंज कर देता हूँ, मेन एक्टिविटी को रिप्लेस कर देता हूँ, तो मैं बैक स्पेस कर देता हूँ एंड स्प्लैश स्क्रीन यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर देता हूँ। तो अगर कोई भी यूज़र आएगा तो सबसे पहले स्प्लैश स्क्रीन रन होगी। ओके, इसके बाद हमारी एक्टिविटी मेन रन होना चाहिए। तो इस पार्ट को मैं कम्प्लीटली रिमूव कर देता हूँ क्योंकि हमारा यहाँ पे कोई वर्क नहीं है। ठीक है, तो कोई भी यूज़र आएगा तो अभी सबसे पहले स्प्लैश स्क्रीन में चला जाएगा एंड उसके बाद मेन एक्टिविटी में जाना चाहिए, इसलिए मैं इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ एंड सेम यहाँ पे पेस्ट कर देंगे एंड यहाँ पे नेम लिख देंगे मेन एक्टिविटी। ओके, तो आपको आई होप अभी समझ में आएगा। ये जो इंटेंट फिल्टर होता है ये होता है स्प्लैश स्क्रीन के लिए, मीन्स लॉन्चर एक्टिविटी के लिए। तो कोई भी यूजर आएगा तो लॉन्चर एक्टिविटी में चला जाएगा, बाद में मेन एक्टिविटी में, बाद में पीडीएफ में। ओके, तो आई होप ये भी पार्ट आपको समझ में आ चुका होगा। अभी हम क्या करेंगे, एरर को थोड़ा रिजॉल्व कर देंगे। तो हमसे कुछ मिस्टेक हो चुकी है, मैं आपको दिखा देता हूँ क्या क्या मिस्टेक हो चुकी है। ये जो मेन एक्टिविटी है इसमें हमने ऐप कॉम्पैक्ट एक्स की सिलेक्ट किया टूल बार को, तो एक्टिविटी मेन में हमने इसको सिर्फ टूल बार सिलेक्ट किया। तो इसको हम चेंज करेंगे टूल बार को, tool bar app compact widget tool bar. ठीक है, तो आपको ध्यान में रखना है एंड्रॉइड एक्स को ही अच्छे से सिलेक्ट करना है, कोई मिस्टेक आपको करनी नहीं है। एंड जो ये थीम दिखाई दे रहा है इसको आपको चेंज करना होगा, डार्क एक्शन बार को नो एक्शन बार कर देना है। तो मैं जल्दी से यहाँ से सिलेक्ट कर देता हूँ no action bar and same यहाँ पे भी थीम डॉट एक्सएमएल में भी नो एक्शन बार। ओके, ये होने के बाद अगेन आपको एक चेंजेस करना है, कलर प्राइमरी चेंज, जो कलर होता है उसको चेंज करना है। तो कलर प्राइमरी सिमिलर रख देंगे वाइट कलर के, तो यहाँ से हम टाइप कर देंगे प्राइमरी कलर को। तो बाय डिफॉल्ट हम टाइप करेंगे hash C F D one zero three and colour primary dark को भी हम सेम वैसे ही सिलेक्ट करेंगे, इसलिए इसको भी हम चेंज कर देते हैं जल्दी से। ओके, तो ये हैश आपको यहाँ पे अच्छे से इम्प्लीमेंट करना है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो जल्दी से हम चले जाते हैं अभी कलर डॉट एक्सएमएल में। तो अभी आप देख सकते हो अभी हमारा कंप्लीट वर्क हो चुका है, बट यहाँ पे हमने थोड़ा डिफरेंट कलर यहाँ से चूज कर दिया है। तो आपको ये जो 103 है इसको चेंज करना है आपको वन डी थ्री में, ज़ीरो नहीं इम्प्लीमेंट करना है यहाँ पे, आपको वन डी थ्री करना है, क्योंकि जो हमारा कलर रहेगा मैं आपको दिखा देता हूँ ये कौन सा कलर होता है। ये जो दिखाई दे रहा है आपको यही हमारा कलर प्राइमरी डार्क होता है, इसलिए हमने इसी कलर को यहाँ से सिलेक्ट कर दिया। ओके, अभी हमारा कम्प्लीटली जो भी एरर था वो भी रिजॉल्व हो चुका है एंड हमारा ऐप भी क्रिएट हो चुका है। तो मैं जल्दी से अभी प्रोजेक्ट को डिवाइस के साथ कनेक्ट कर देता हूँ एंड आपको रन करके दिखा देता हूँ कि हमारा ऐप कैसा लॉन्च हो रहा है। ओके, तो अभी आप देख सकते हो मैंने मोबाइल डिवाइस को कनेक्ट कर दिया है। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे थोड़ी देर में हमारा डिवाइस आ जाएगा। तो देख सकते हो हमने इसको कनेक्ट कर दिया है। अभी हम क्या करते हैं, रन ऐप पे क्लिक कर देते हैं। जैसे हम रन ऐप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे नीचे ग्रेडल बिल्ड रनिंग। जब तक ग्रेडल बिल्ड फिनिश नहीं होता तब तक हम वेट करते हैं। जैसे ग्रेडल बिल्ड फिनिश हो जाएगा तो हमारे डिवाइस में मोबाइल ऐप इंस्टॉल हो जाएगा। तो हम वेट करते हैं तब तक। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आ चुका है Gradle finish in 53 second and हमारे थोड़ी देर में ऐप इंस्टॉल हो जाएगा। यहाँ पे इंस्टॉल का मैसेज शो हो रहा है। जैसे ही प्रोग्रेस बार कंप्लीट हो जाएगा तो हम वेट करते हैं प्रोग्रेस बार कंप्लीट होने तक। तो आप देख सकते हो यहाँ पे प्रोग्रेस बार भी फिनिश हो चुका है एंड हमारे डिवाइस में अभी ऐप इंस्टॉल हो रहा है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अभी हमारा ऐप लॉन्च हो चुका है। यहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन शो हो रही है बुक ऐप जैसे हमने क्रिएट किए थे, बट यहाँ पे पावर्ड बाय करके शो नहीं हो रहा है, तो हम उसको थोड़ी देर में देखेंगे। एंड आप देख सकते हो यहाँ पे बुक ऐप करके ऊपर शो हो रहा है book one, book two, book three, book four जो हमने इम्प्लीमेंट किए थे। मैं सबसे पहले दिखा देता हूँ मेन एक्टिविटी डॉट जावा में जाके। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने जो चूज़ किया था book one, book two, book three, book four, कहाँ तक सिलेक्ट किया था, एट तक। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे एट एट जो भी बुक है वो सिलेक्ट हो चुके हैं। एंड इसके बाद यहाँ से आप कोई भी ड्रॉबल से जो हमारा लोगो है उसको भी चेंज कर सकते हो और यहाँ से आप लिंक भी चेंज कर सकते हो। तो मैं बुक वन पे क्लिक कर देता हूँ एंड हम अभी देखेंगे गेटिंग द कंटेक्ट का मैसेज हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो मैं आपको मेन एक्टिविटी में sorry P D F dot Java में जाके दिखाता हूँ। सॉरी, यहाँ पे कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म नहीं हो रही है, तो इसका कारण हम देख लेते हैं जल्दी से। तो मुझे पता चल चुका है अभी कि हमारा कौन सा एरर है। तो आपको सबसे पहले प्रोडक्ट एडेप्टर में जाना होगा। ओके, तो जल्दी से हम चले जाते हैं प्रोडक्ट एडेप्टर में। एंड यहाँ पे जो दिखाई दे रही है हमने यहाँ पे एम टी एक्स को प्रोवाइड नहीं किए, तो जल्दी से मैं प्रोवाइड कर देता हूँ M T X dot start activity का। तो हम इंटर करेंगे ऐसे and M T X dot start activity कर देंगे हम। एंड जो ये आई है इसको हम यहाँ से पास कर देंगे। तो ये मिस्टेक हुई थी इसलिए हमारा कोई भी कार्ड भी पे क्लिक नहीं हो रहा था। एंड अगेन हम चले जाते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पे एरर रिजॉल्व हो चुका है।
अभी हम चले जाएंगे पीडीएफ डॉट जावा में। ओके, अगेन हमसे एक मिस्टेक हो चुकी है, ये जो ऑन प्री एग्जीक्यूट है and post on post execute है, इसको इसमें सिलेक्ट करना होगा। तो मैं इसको सबसे पहले क्लोज कर देता हूँ एंड इसको मैं कंट्रोल एक्स से कट कर देता हूँ एंड ये जो डायलॉग दिखाई दे रहा है इसके अंदर आपको पेस्ट करना होगा। तो हमने इसको भी पेस्ट कर दिया है, जो भी हमारे एरर थे वो अभी रिजॉल्व हो चुके हैं। अगेन आपको एक एरर रिजॉल्व करना होगा, activity main dot sorry activity splash screen dot XML में चला जाना होगा। एंड ये क्यों दिख नहीं रहा इसको आपको देखना होगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, मार्जिन बॉटम हम दे देंगे यहाँ से एटीन डी पी, सॉरी यहाँ पे एटीन डी पी भी कम हो चुका है इसलिए हम दे देंगे twenty eight D P. Okay, and अभी हम क्या करेंगे तो रन ऐप पे क्लिक करके देखेंगे कि हमारा ऐप इंस्टॉल हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो मैंने यहाँ पे रन ऐप पे क्लिक कर दिया एंड ग्रेडल बिल्ड भी स्टार्ट हो चुका है। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे मैसेज आ चुका है Gradle build finish in 22 second and हमारा लॉन्चिंग एक्टिविटी भी शो हो रहा है। तो हम देखते हैं अभी हमारा ऐप में Book App लॉन्च हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। यस हो रहा है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन भी शो हो रही है एंड इसके बाद बुक वन, बुक टू, बुक थ्री भी शो हो रहा है। तो मैं जल्दी से भी क्लिक करके दिखा देता हूँ आपको बुक वन पे। जैसे हम बुक वन पे क्लिक करेंगे इसके बाद हमें मैसेज शो होगा डायलॉग में गेटिंग द कंटेंट का। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे हमारी पीडीएफ भी फाइल शो हो रही है। तो आई होप गाइज अभी आपको समझ में आओगा कि इसको कैसे क्रिएट करते हैं ऐप को। अभी हम नेक्स्ट वीडियो में नेविगेशन ड्रॉवर को इम्प्लीमेंट करने वाले हैं। तो प्रीवियस वीडियो में हमने स्प्लैश स्क्रीन को क्रिएट किए थे एंड जितने भी एरर थे उसको कम्प्लीटली रिजॉल्व कर दिए थे एंड हमारा जो ऐप था वो कम्प्लीटली रेडी हो चुका था। बट अभी हमें क्या क्रिएट करना है, नेविगेशन ड्रॉवर को अभी इम्प्लीमेंट करना है। तो नेविगेशन ड्रॉवर को इम्प्लीमेंट करने के लिए हमें कुछ कोड की जरूरत होगी। तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कुछ कोड प्रोवाइड करूंगा। तो मैं इसको सबसे पहले ओपन कर देता हूँ। ये जो पीडीएफ फाइल दिखाई दे रही है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं अवेलेबल कर दूंगा। मैंने इसको भी ओपन कर दिया है। आपको नेविगेशन ड्रॉवर क्रिएट करने के लिए आपको सिर्फ कॉपी एंड पेस्ट करना है, कॉपी एंड पेस्ट करना है, आपका नेविगेशन ड्रॉवर इजीली क्रिएट हो जाएगा। तो अभी हम स्टेप वन फॉलो करते थे मटेरियल, ठीक है। तो इस डिपेंडेंसी को हमें पेस्ट करना है, बट Android Studio अभी खुद ब खुद मटेरियल 1.10 को ऐड कर देता है। मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ। मैं सभी जितने भी स्क्रीन है उसको क्लोज कर देता हूँ, क्लोज ऑल टैब्स पे क्लिक कर देता हूँ एंड अभी मैं स्क्रॉल करता हूँ एंड जो ये बिल्ड डॉट ग्रेडल दिखाई दे रहा है इसको मैं आपको ओपन करके बताता हूँ।
तो आप देखोगे कि यहाँ पे मटेरियल का ऑलरेडी डिपेंडेंसी पेस्ट है। ओके, तो हमें स्टेप वन क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है। ये जो दिखाई दे रहा है आपको, ये जो स्ट्रिंग दिखाई दे रहा है, इसको आपको कंट्रोल सी से कॉपी करना होगा। तो मैं कॉपी कर देता हूँ इसको एंड Android Studio में चला जाता हूँ एंड ये जो स्ट्रिंग दिखाई दे रहा है स्ट्रिंग डॉट एक्सएमएल में इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। तो मैंने इसको अभी पेस्ट कर दिया है। अगेन हम क्रोम में जाएंगे, उस पीडीएफ को ओपन करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो जो स्टाइल है इसको नो एक्शन बार में क्रिएट करना है। तो ऑलरेडी हमने इसको नो एक्शन बार में क्रिएट कर चुके हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ। थीम डॉट एक्सएमएल में जाना है आपको एंड यहाँ पे जो डार्क एक्शन बार होता है हमने प्रीवियस वीडियो में ही इसको नो एक्शन बार क्रिएट कर दिया है। ओके, अगेन हम पीडीएफ में जाएंगे एंड आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है create a menu resource directory. आपको एक डायरेक्टरी क्रिएट करनी है मेनू के नेम से। तो ये भी ऑलरेडी क्रिएट हो चुकी है मेनू, तो सॉरी यहाँ पे क्रिएट नहीं है, तो इसको हमें सबसे पहले क्रिएट करना पड़ेगा। रिसोर्स में जाना पड़ेगा, राइट क्लिक करना पड़ेगा, न्यू एंड्रॉइड रिसोर्स डायरेक्टरी पे क्लिक करना है आपको एंड वैल्यूज में जाना है एंड ये जो मेनू ऑप्शन दिखाई दे रहा है इसको आपको सिलेक्ट करना है एंड ओके बटन पे क्लिक कर देना है। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पे डायरेक्टरी क्रिएट हो चुकी है एंड अभी हमें क्या करना है, एक नेविगेशन डॉट एक्सएमएल से नेम से एक हमें फाइल क्रिएट करनी है। तो मैं इसको कॉपी कर देता हूँ जो भी नेम है एंड प्रोजेक्ट में जाएंगे एंड मेनू पे राइट क्लिक करेंगे, new menu resource file and जो भी हमारा फाइल नेम है इसको हम पेस्ट कर देंगे एंड अभी ओके बटन पे क्लिक कर देंगे। ओके, अभी हम क्या करेंगे, स्प्लिट पे क्लिक कर देंगे। स्प्लिट पे क्लिक करने के बाद अगेन हम जाएंगे क्रोम में, इस पीडीएफ को ओपन करेंगे। हाँ, अभी जो भी कोड दिखाई दे रहा है यहाँ से आपको एक्सएमएल से लेके, तो इसको आपको कंट्रोल सी से कॉपी करते जाना है। तो मैं यहाँ तक इसको सिलेक्ट कर देता हूँ। तो मैं यहाँ से इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ। जो स्टेप फोर है इसको आपको कम्प्लीटली कॉपी करना है एंड आपके प्रोजेक्ट में आना है एंड जो नेविगेशन मेनू डॉट एक्सएमएल है इसमें जितना भी कोड है इसको रिमूव कर देना है एंड कंट्रोल वी से इसको पेस्ट कर देना है। तो आप देख सकते हो हमने इसको पेस्ट कर दिया है, बट यहाँ पे कुछ एरर शो हो रहे हैं। तो आइकन आपको सबसे पहले क्रिएट करना पड़ेगा। मैं जल्दी जल्दी इसके आइकन क्रिएट कर देता हूँ। तो मैं वेबसाइट के लिए क्रिएट करूँगा आइकन एक। तो हम चले जाएंगे ड्रॉएबल में एंड वेबसाइट के नेम से एक आइकन क्रिएट करेंगे। तो इसके लिए आपको वेक्टर असेट में जाना है। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, क्लिप आर्ट पे क्लिक कर देना है एंड यहाँ से जो भी आपको कंफर्टेबल लगे वेबसाइट के लिए वो यहाँ से आइकन चूज कर देना है। तो मैं यहाँ से सिलेक्ट कर देता हूँ इस आइकन को। ओके, वेबसाइट के लिए बेस्ट है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ नेम वेबसाइट।
ओके, इसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है, फिनिश पे क्लिक करना है। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पे एरर रिजॉल्व हो चुका है। वेबसाइट जो भी अभी एरर शो कर रहा था वो अभी एरर शो नहीं हो रहा है। तो आपको सेम फेसबुक के लिए भी क्रिएट करना है। तो मैं अभी के लिए कोई भी एक ऐसा इमेज क्रिएट कर देता हूँ बाय डिफ़ॉल्ट ऐसे ही। तो वेक्टर असेट पे जाएंगे, क्लिप आर्ट पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ से आपको जो भी कंफर्टेबल लगे उस आइकन को आपको चूज़ कर देना है। तो अभी फेसबुक का तो आइकन अभी हमारे पास अवेलेबल नहीं है, इसलिए मैं यहाँ से कोई भी फेस का ऐसे सिलेक्ट कर देता हूँ फेसबुक के नेम से। आपको जो भी कंफर्टेबल लगे उस आइकन को आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो या फिर डायरेक्ट ड्रॉबल में पेस्ट कर सकते हो एंड यहाँ से आप डायरेक्ट चूज कर सकते हो। ओके, अभी आपको रेट के नेम से सिलेक्ट करना होगा, तो मैं ड्रॉबल में जाऊंगा, right click new vector asset and यहाँ पे आपको सर्च करना है रेटिंग के नेम से, रेटिंग सॉरी रेटिंग के नेम से नहीं, स्टार के नेम से आपको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ से आपको सिलेक्ट कर देना है स्टार हाफ को, क्योंकि रेटिंग के लिए यही आइकन यूज़ किया जाता है। तो मैं यहाँ से नेम दे देता हूँ रेटिंग एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करूँगा, फिनिश बटन पे क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ पे जो भी एरर था रिजॉल्व हो जाएगा। सॉरी, यहाँ पे एरर रिजॉल्व नहीं हुआ है, तो रेट के नेम से हमें क्रिएट करने था, हमने क्रिएट कर दिया रेटिंग के नेम से। तो इसको रिफैक्टर कर देंगे, right click refactor rename and जो रेटिंग है इसको हम चेंज कर देंगे रेट से एंड रिफैक्टर पे क्लिक कर देंगे। तो आप देखोगे यहाँ पे एरर रिजॉल्व हो जाएगा। अभी हम शेयर के लिए करेंगे create icon new vector asset and यहाँ पे क्लिक करेंगे शेयर के नेम से, इसको हम सिलेक्ट करेंगे एंड ओके करके इसको नेम दे देंगे शेयर एंड नेक्स्ट बटन पे एंड फिनिश बटन पे क्लिक कर देंगे। सेम आपको प्राइवेसी के लिए क्रिएट करना है तो ड्रॉएबल में जाना होगा, आपको राइट क्लिक करना होगा, न्यू वेक्टर असेट। तो हम जल्दी से एक सिक्योरिटी के नेम से एक आइकन होता है, इसको हम सिलेक्ट कर देंगे एंड यहाँ पे आपको नेम दे देना है प्राइवेसी एंड नेक्स्ट बटन पे एंड फिनिश बटन पे आपको क्लिक कर देना है। आपको सेम टर्म्स के नेम से भी आपको एक क्रिएट करना होगा आइकन। तो मैं यहाँ से न्यू वेक्टर असेट, जो भी मुझे कंफर्टेबल लगे टर्म्स के लिए मैं आइकन सिलेक्ट कर देता हूँ जल्दी से।
तो भी इसको मैं सिलेक्ट कर देता हूँ एंड टर्म्स के नेम से इसको मैं लिख दे देता हूँ एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे एंड फिनिश बटन पे क्लिक कर देंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जितने भी एरर थे वो कम्प्लीटली अभी हमने रिजॉल्व कर दिए। अभी अगेन हम पीडीएफ में जाएंगे एंड स्टेप फाइव को फॉलो करेंगे। तो अभी आ चुके हैं हम स्टेप फाइव की तरफ, create all icons of error in drawable. तो हमने कर दिया, जितने भी एरर थे ड्रॉएबल में उतने हमने रिजॉल्व कर दिए। अभी हम स्टेप सिक्स की तरफ बढ़ेंगे, create a layout drawable dot XML. तो इस नेम से अभी हमें एक फाइल क्रिएट करनी है। तो मैं कंट्रोल सी से इसको कॉपी कर देता हूँ नेम को एंड लेआउट में चला जाता हूँ, न्यू पे क्लिक करूँगा, लेआउट रिसोर्स फाइल पे एंड जो भी नेम हमने कॉपी किया था उसको हम पेस्ट कर देंगे। ठीक है, drawable sorry drawer layout dot XML. आपको स्पेस नहीं देनी है आगे में, ये आपको ध्यान में रखना है। अगर आप स्पेस देते हो तो यहाँ पे एरर शो करेगा। अभी मैं ओके बटन पे क्लिक कर देता हूँ। तो अभी आप देख सकते हो हमारा जो भी लेआउट था वो क्रिएट हो चुका है। अभी हम कोड को कॉपी करेंगे ड्रॉएबल लेआउट डॉट एक्सएमएल के लिए। ओके, तो हम जल्दी से इसको कॉपी कर देते हैं। तो यहाँ तक आपको कंट्रोल सी से कॉपी कर देना है एंड प्रोजेक्ट में जाके इसको कंट्रोल ए से कंप्लीटली सिलेक्ट करना है, बैक स्पेस से रिमूव कर देना है एंड कंट्रोल वी से इसको पेस्ट कर देना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ एरर शो हो रहे हैं। तो मैं आपको सबसे पहले एरर रिजॉल्व करके बता देता हूँ जो जो एरर शो हो रहे हैं। तो ये पैकेज नेम है, हमारा पैकेज नेम हम ढूंढ लेते हैं जल्दी से, बिल्ड डॉट ग्रेडल में जाएंगे एंड इस पैकेज नेम को हम कंट्रोल सी से कॉपी करेंगे and navigation menu sorry drawable layout dot XML में ये जो एरर दिखाई दे रहा है इसकी जगह हम अपना पैकेज नेम को एंटर करेंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने इसको एरर को रिजॉल्व कर दिया है। इसके बाद हमें एक न्यू हेडर के नेम से फाइल क्रिएट करनी पड़ेगी, यहाँ पे एरर शो हो रहा है तो इसको हम बाद में करेंगे। सबसे पहले ये जो बैकग्राउंड दिखाई दे रहा है इसका हम एरर रिजॉल्व कर देंगे, at the rate colour tool bar को हम सिलेक्ट कर देंगे। इसके बाद अभी हम इस एरर को रिजॉल्व करेंगे। तो इसको रिजॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जाना होगा क्रोम में एंड ये जो दिखाई दे रहा है स्टेप सेवन में यही हमको फॉलो करना है, create a layout name header dot XML. तो इस कोड को कॉपी करना है। तो सबसे पहले मैं प्रोजेक्ट के नेम को क्रिएट कर देता हूँ। लेआउट में जाएंगे, new layout resource file and कौन सी लेआउट क्रिएट करनी है, new header. Okay, new header हमने क्रिएट कर दिया।
तो भी आप देखोगे यहाँ पे हमारा ये रिजॉल्व हो चुका है, जो भी एरर था वो। अभी हमें कोड को कॉपी एंड पेस्ट करना है, तो सबसे पहले मैं जल्दी से स्प्लिट पे क्लिक कर देता हूँ एंड ये जो भी कोड दिखाई दे रहा है इसको मैं कंट्रोल सी से कॉपी कर दूंगा। तो मैं इसको कंट्रोल सी से कॉपी करूंगा जल्दी से एंड जो भी है नेम हेडर इसमें इसको हम पेस्ट कर देंगे। तो कंट्रोल ए करेंगे, बैक स्पेस से कोड को रिमूव करेंगे, कंट्रोल वी कर देंगे, तो आप देखोगे जो भी एरर है वो कम्प्लीटली रिजॉल्व हो जाएगी। बट यहाँ पे कुछ एरर शो हो रहा है, तो इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, एट द रेट कलर हम टूल बार का कलर दे देंगे, सबसे बढ़िया। Okay, at the rate colour tool bar. तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने कलर दे दिया, बट यहाँ पे हमने दो टेक्स्ट व्यू दे दी है, यहाँ पे कलर डिफरेंट है इसलिए शो नहीं हो रहा। तो इसको हम चेंज करेंगे, इसको थोड़ा ब्लैकिश ज़्यादा रखेंगे एंड इसको थोड़ा कम ब्लैकिश रखेंगे, ये जो सेकंड टेक्स्ट व्यू है। हम्म, तो आई होप अभी आपको शो हो रहा होगा। तो Book App में ज़्यादा ही कलर डार्क दिखाई दे रहा है तो इसको भी हम थोड़ा कम कर देंगे। हाँ, तो अभी ये हमारा कम्प्लीटली रिजॉल्व हो चुका है। एंड ये जो आई सी लॉन्चर राउंड जो दिखाई दे रहा है, जो इमेज दिखाई दे रहा है, इसकी जगह जो हमने क्रिएट किया है, मीन्स हमने जो ड्रॉबल में पेस्ट किया रोहित के नेम से, इसको यहाँ से हम सिलेक्ट कर देंगे। तो भी आप देख सकते हो यहाँ पे हेडर फाइल भी हमारा क्रिएट हो चुका है। बट यहाँ पे एरर शो हो रहा है, तो सबसे पहले हम देख लेते हैं एरर क्यों शो हो रहा है। हाँ, हमने इस लीनियर लेआउट को क्लोज नहीं किया है, तो मैं इसको क्लोज कर देता हूँ जल्दी से। हाँ, अभी एरर रिजॉल्व हो चुके हैं जितने भी एरर थे। तो अगेन हम क्रोम में जाएंगे एंड आप देख सकते हो अभी in main activity Java paste all code. तो हमें क्या करना है, इस कोड को पेस्ट करना है। तो इसको पेस्ट करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे आना है एंड कंट्रोल सी करना है एंड प्रोजेक्ट में जाना है एंड जो मेन एक्टिविटी है इसको ओपन कर देना है। तो मैं इसमें जल्दी से इसको पेस्ट कर देता हूँ कंट्रोल वी से। हम्म, ये होने के बाद tool bar is equal to find R dot I D dot tool bar, तो ये तो हमने ऑलरेडी सेट किया है, आपको दिखा देता हूँ। ओके, तो इसको पेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है हमें, हम इस कोड को कॉपी कर देते हैं अभी, कंट्रोल सी एंड इसमें हम पेस्ट कर देंगे। अगेन हम जाएंगे एंड अभी जितना भी एरर शो, सॉरी जितना भी कोड दिखाई दे रहा है इसको हम कम्प्लीटली कंट्रोल सी से कॉपी करते जाएंगे।
हम्म, यहाँ तक आपको ये जो दिखाई दे रहा है सेमी कॉलम, यहाँ तक आपको कॉपी करते जाना एंड यहाँ पे आके इसको पेस्ट कर देना है। तो अभी जितने भी एरर हैं हम एक एक करते रिजॉल्व करते जाएंगे। तो आपको बस अल्ट एंटर प्रेस करना है सभी पे, आपके जितने भी एरर रह गए वो रिजॉल्व हो जाएंगे। Alt enter import class, okay. Same इसमें भी करना आपको अल्ट एंटर, एंड यहाँ पे भी करेंगे हम alt enter import class. But यहाँ पे एक्शन बार टॉगल के लिए पूछ रहा है, तो आपको फर्स्ट चूज कर देना है एंड इसके बाद आपको जो भी एरर शो हो रहा है उसकी जगह आपको बस अल्ट एंटर प्रेस करते जाना है। यहाँ पे भी हम सेम अल्ट एंटर, तो आप देख सकते हो जो भी एरर थे वो रिजॉल्व हो चुके हैं। बट अगेन यहाँ पे कुछ एरर शो हो रहे हैं, तो सेमी कॉलम से इसको हमने क्लोज नहीं किया था इसलिए एरर शो हो रहा था। तो अभी हमारा कंप्लीट वर्क हो चुका है, तो देख लेते हैं हम पीडीएफ में जाके सबसे पहले। हाँ, अभी हमारा कोड तो कंप्लीट हो चुका है, बट हमें कुछ चेंजेस करने होंगे। जैसे आर डॉट लेआउट है, R dot layout activity main के जगह हम क्या करेंगे यहाँ पे ड्रॉवर लेआउट, ये आपको ध्यान में रखना है, ओके। एंड अभी हम क्या करेंगे, ड्रॉवर लेआउट को ओपन कर देंगे, लेआउट में जाएंगे, ड्रॉवर लेआउट डॉट एक्सएमएल। तो आपको ध्यान में रखना है ये जो टूल बार है इसको आपको रिमूव कर देना है। क्यों हमें टूल बार रिमूव करना है, क्योंकि जो एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल है उसमें हमने ऑलरेडी टूल बार को क्रिएट कर दिया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये टूल बार ऑलरेडी इंप्लीमेंट है, तो हमें डबल तो इम्प्लीमेंट नहीं करना होगा, तो इसलिए मैं लीनियर लेआउट को सबसे पहले रिमूव कर देता हूँ जल्दी से। हम्म, तो आप देख सकते हो ये जो टूल बार है वो रिमूव हो जाएगा। अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। अभी हम जाएंगे एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल में, sorry main activity dot Java में, एंड यहाँ पे देख सकते हो कोड यहाँ पे लिखना है। तो जैसे कोई फेसबुक पेज पे क्लिक करेगा तो दूसरे पेज में जाना चाहिए, जैसे कोई वेबसाइट पे क्लिक करेगा दूसरे पेज में जाना चाहिए, प्राइवेसी पॉलिसी पे क्लिक करेगा तो दूसरे पेज में जाना चाहिए। सेम ऐसे जो भी दिखाई दे रहा है रेड शेयर, जैसे कोई शेयर आइकन पे क्लिक करेगा तो डायरेक्ट होना चाहिए, जो शेयर का ऑप्शन होता है व्हाट्सअप इंस्टाग्राम ये सभी खुलना चाहिए। रेड पे क्लिक करेगा तो डायरेक्ट रीडायरेक्ट होना चाहिए प्ले स्टोर में। तो इसके लिए भी हमें कोड क्रिएट करना होगा। तो चलिए जल्दी से हम इस कोड को क्रिएट कर देते हैं। तो अभी हम सबसे पहले फेसबुक पेज के लिए क्रिएट करेंगे। तो अभी आपको क्या करना है, यहाँ से आपको एंटर कर देना है जल्दी से, एंड यहाँ से आपको पास कर देना इंटेंट, क्योंकि हम एक पेज से दूसरे पेज में रीडायरेक्ट हो रहे हैं, इसलिए हम लिख देंगे इंटेंट। तो यहाँ पे कम स्पेस शो हो रहा है, इसलिए मैं जल्दी से इसमें थोड़ा स्पेस ले लेता हूँ। तो मैं इसको थोड़ा कम कर देता हूँ। हम्म, यहाँ पे इंटेंट दिखाई दे रहा है, इंटेंट एंड नेम दे देता हूँ Facebook, Facebook is equal to Intent intent dot action view comma U R I dot parse and double dot sorry double colon and इसको हम क्लोज कर देंगे। ओके, ये होने के बाद स्टार्ट एक्टिविटी इंटेंट पास कर देंगे, जो भी हमारा सॉरी फेसबुक है उसको हम पास कर देंगे। ये जो दिखाई दे रहा है डबल स्ट्रिंग का साइन, इसमें आपको क्या करना है, कोई भी यूआरएल पास कर देना है। जैसे कोई फेसबुक पेज पे क्लिक करेगा तो जो भी आपका फेसबुक पेज का प्रोफाइल रहेगा, जो भी यूआरएल रहता है उसका यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है। तो मैं सभी जगह गूगल का जो भी वेबसाइट होता है उसको पेस्ट कर दूंगा। H T T P S sorry direct paste कर देंगे W W dot Google dot com. Okay, तो इसमें आप स्टार्टिंग में एच टी टी पी एस भी लगा सकते हैं, तो मैं इसको भी लगा देता हूँ जल्दी से। डबल कॉलम लगा देना है ऐसे and W W Google dot com लिख देना है। ओके, तो सेम अभी हमें क्रिएट करना होगा वेबसाइट के लिए। अगर कोई वेबसाइट पे क्लिक करता है तो जो भी आपकी वेबसाइट रहेगी वो ओपन होनी चाहिए। तो इसके लिए हमें सेम कोड इम्प्लीमेंट करना होगा। तो मैं जल्दी से इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ, वेबसाइट में पेस्ट कर देता हूँ एंड यहाँ पे हम फेसबुक की जगह लिख देंगे वेबसाइट, क्योंकि इसको नेम कोई भी दे सकते हो आप, एंड इसमें इसको पास कर देना वेबसाइट में। आप यहाँ से कोई भी जो भी यूआरएल रहेगा आपका वेबसाइट का वो यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर सकते हो। सेम प्राइवेसी पॉलिसी के लिए भी आपको करना है, तो मैं इस कोड को पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ से लिखेंगे हम प्राइवेसी एंड यहाँ पे भी पास कर देंगे प्राइवेसी। आपका जो भी प्राइवेसी पॉलिसी रहेगा ऐप का, यहाँ से आप पास कर सकते हो प्राइवेसी पॉलिसी के लिए। ओके, इसके बाद हमें टर्म्स एंड कंडीशन के लिए भी सेम क्रिएट करना है, तो मैं जल्दी से क्रिएट कर देता हूँ। एंड यहाँ पे आपको लिखना है कंडीशन एंड इस कंडीशन को यहाँ पे पास कर देना है। तो मैं जल्दी से कंडीशन को पास कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो हमारा जो भी फेसबुक पेज पे क्लिक करेगा तो डायरेक्ट गूगल पे चले जाएगा, ये भी गूगल में जाएगा, ये भी गूगल में जाएगा, ये भी गूगल में जाएगा। ओके, इतना कोड आपको समझ में होगा। जैसे कोई फेसबुक पे क्लिक करेगा तो आपको सभी आपके यूआरएल प्रोवाइड कर देने हैं। अभी हम मोर ऐप्स का कोड क्रिएट कर देते हैं, तो इसके लिए भी हम कंट्रोल सी करेंगे एंड इसके लिए भी सेम है, बट आपको मोर ऐप्स का मीन्स कैसे आपको यूआरएल पास करना है वो मैं आपको समझा देता हूँ। तो सबसे पहले मोर लिख देता हूँ मैं यहाँ पे एंड यहाँ पे मैं इसको पास कर देता हूँ मोर।
तो आप देख सकते हो हमने मोर ऐप्स का भी कोड क्रिएट कर दिया है। इसमें आपका जो जितने भी ऐप्स रहेंगे, मीन्स एक ही प्ले स्टोर पे जैसे हमारे बहुत सारे ऐप्स होते हैं, जो हमारा होम पेज होता है उसको ही हमें यहाँ पे यूआरएल को पेस्ट करना होगा। ओके, तो हमने क्रिएट कर दिया website privacy policy terms and condition more के लिए। अभी हम रेट के लिए एंड शेयर के लिए कोड क्रिएट करते हैं। तो रेट का कोड थोड़ा हार्ड है तो जल्दी जल्दी हम इसको लिख लेते हैं जल्दी से। तो इसमें हमें ट्राई कैच का इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा, तो मैं लिख देता हूँ ट्राई अगर स्टार्ट एक्टिविटी, यहाँ पे भी हमें इंटेंट को ही पास करना पड़ेगा। ओके, तो जल्दी से मैं लिख देता हूँ इसका भी code intent, intent dot action view dot U R I dot phrase. तो यहाँ से आपको डॉट प्रोवाइड नहीं करना है, कॉमा प्रोवाइड करना है, U R I dot phrase. Okay, इसमें आपको क्या करना है, जो जो कोड बता रहा हूँ आपको जैसे कि वैसे बाय डिफॉल्ट टाइप करना है। तो आपको लिख देना है market double dot slash slash details question mark I D is equal to, आपको टाइप करना है ऐसे is equal to plus get package name. ये होने के बाद आपको क्या करना है, इसको क्लोज कर देना है। ओके, तो ये तो हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है ट्राई का। जैसे कोई यूजर आएगा एंड रेड बटन पे क्लिक करेगा तो डायरेक्ट जो मार्केट होता है app market means play store में वो रिडायरेक्ट हो जाएगा। तो अभी हमें एक्सेप्शन भी डालना पड़ेगा, जैसे कोई यूजर उनके पास प्ले स्टोर अवेलेबल नहीं है तो डायरेक्ट रिडायरेक्ट हो जाएगा क्रोम पे। तो इसके लिए हम एक कैच दे देते हैं एक्सेप्शन के लिए, कैच एक्सेप्शन एंड इसका नेम दे देंगे हम ई एक्स। एंड इसका भी कोड हमें लिखना होगा जल्दी से, सेम आपको कोड लिखना है स्टार्ट एक्टिविटी, तो स्मॉल एस लिखना आपको start activity new intent intent dot action view comma U R I dot phrase यहाँ से भी आपको जो भी यूआरएल रहेगा उसको पास कर देना है। मीन्स जैसे भी कोई प्ले स्टोर पे जाता है तो जैसे आपको पता होगा H T T P dot slash slash play dot Google dot com slash store slash apps slash details. तो आपको अच्छे से लिखनी है स्पेलिंग डिटेल्स की, details question mark ID and इसको क्लोज कर देना है। एंड इसके बाद कॉन्केनेट, तो मैं स्पेस दे देता हूँ, प्लस का साइन दे देता हूँ एंड जो भी हमारा पैकेज नेम रहेगा उसको रिडायरेक्ट कर लेगा। मीन्स जो भी हमारा ऐप का प्ले पैकेज नेम होता है उसको खुद ब खुद डिटेक्ट कर लेगा। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पे रेट का भी हमने कोड इंप्लीमेंट कर दिया है। अभी हम जाएंगे शेयर के कोड में। तो आई होप गाइज आपको समझ में आएगा ये जो रेट मैंने क्रिएट किया है इसका कोड भी काफ़ी ईजी है। अगर कोई क्लिक करता है रेट पे तो वो डायरेक्ट चला जाएगा प्ले स्टोर के पे। ओके, अगर प्ले स्टोर अवेलेबल नहीं है तो वो डायरेक्ट चला जाएगा क्रोम में, इसलिए हमने लिखे H T T P play Google dot com store apps details I D. Okay, and जो भी पैकेज नेम रहेगा वो डिटेक्ट कर लेगा। तो अभी हम चले जाते हैं शेयर के कोड पे। तो मैं आ चुका हूँ एंड यहाँ पे हम इंटेंट को पास करेंगे। इंटेंट शेयर इंटेंट नेम दे देता हूँ मैं, कोई भी नेम दे सकते हो आपकी इच्छा, is equal to new intent and यहाँ से हम पास करेंगे इंटेंट डॉट एक्शन सेंड, क्योंकि हमें सेंड करना है। ओके, शेयर पे, तो इसलिए हम यहाँ से चूज कर रहे हैं action send dot action send and यहाँ से सेमी कॉलम से इसको क्लोज कर देना है and share intent, share intent dot set type, तो हमें टाइप सेट करना पड़ेगा, सेट टाइप टेक्स्ट प्लेन में। ओके, तो टेक्स्ट स्लैश प्लेन। अभी हम जाएंगे शेयर इंटेंट में, सेम डॉट पे क्लिक करेंगे, पुट एक्स्ट्रा एंड सेम आपको यहाँ पे इंटेंट पास कर देना है, एक्स्ट्रा सब्जेक्ट लिख देना है यहाँ पे डॉट एक्स्ट्रा सब्जेक्ट एंड जो भी आपका ऐप का नेम रहेगा वो यहाँ पे आपको लिख देना है। तो मैं जल्दी से यहाँ पे लिख देता हूँ book app.
and semi column से इसको क्लोज कर देना है। ये होने के बाद आपको स्ट्रिंग यूज करना है, मीन्स कोई भी जैसे सेंड, कोई सेंड पे क्लिक कर देता है, ओके, जैसे शेयर पे क्लिक कर देता है, व्हाट्सअप में चला जाता है। इसके बाद उसे कुछ मैसेज शो होना चाहिए, मीन्स जैसे this is the best application for books apps, तो शो होना चाहिए। ओके, तो उसके लिए हम स्ट्रिंग पास कर रहे हैं अभी मैसेज में, स्ट्रिंग एंड इसका नेम भी ले देंगे हम share message, string share message is equal to this is the, हम लिख देंगे कोई भी मैसेज, आपकी इच्छा कोई भी लिख सकते हो, तो मैं ये ही लिखता हूँ this is the best application for book apps. Okay, and इसके बाद आपको सेमी कॉलम से इसको क्लोज कर देना है, तो मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। ये होने के बाद आपको शेयर मैसेज भी कर देना है अगेन, ये जो शेयर मैसेज है इसको आपको पास कर देना है, तो मैं शेयर मैसेज लिख देता हूँ जल्दी से। Share message is equal to share message plus का साइन दे देना है, जैसे कॉन्केनेट होता है आपको पता होगा, शेयर मैसेज एंड यहाँ पे जो भी आपका यूआरएल रहेगा आपके प्ले स्टोर के ऐप का वो प्रोवाइड होना चाहिए। ओके, तो इसलिए मैं इसको क्या करता हूँ, कंट्रोल सी से जस्ट इस कोड को कॉपी कर दूंगा एंड यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर दूंगा। Okay, and again plus and get package name यहाँ पे लिख सकते हो या फिर build configuration dot application ID भी लिख सकते हो, दोनों का भी मीनिंग सेम है। तो मैं जल्दी से लिख देता हूँ build configuration application ID means package name, semicolon, share intent, ये जो शेयर इंटेंट हमने नेम दिया था इंटेंट के नेम से इसको हमने पास कर दिया अभी, डॉट पुट एक्स्ट्रा एंड यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा टेक्स्ट प्रोवाइड कर देना, intent dot extra text comma share message and अभी हम सेमी कॉलम से इसको क्लोज कर देंगे एंड आपको यहाँ से प्रोवाइड करना है start activity intent dot create chooser, इसमें पास करना आपको share intent comma choose one तो भी आप देख सकते हो अभी हमारा जितना भी कोड था वो कम्प्लीटली क्रिएट हो चुका है। तो मैं सबसे पहले इस कोड को भी समझा देता हूँ। जैसे कोई यूज़र आता है तो हमने एक्सेंट सेंड किया है, मीन्स जितने भी व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, जितने भी सोशल मीडिया रह गए वो ओपन हो जाएंगे, ठीक है। एंड बाद में हमने इसको सेट टाइप दे दिया टेक्स्ट के नेम से, एंड यहाँ पे हमने इंटेंट पास कर दिया, मीन्स हमारा ऐप नेम सबसे पहले शो होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे शो होना चाहिए this is the best application for apps, and message में शो होना चाहिए नीचे हमारा जो भी यूआरएल रहेगा ऐप का, जैसे लिंक पे क्लिक करेगा तो रीडायरेक्ट होना चाहिए हमारे प्ले स्टोर में, इसलिए हमने इस यूआरएल को प्रोवाइड कर दिया। अभी हम देखते हैं सबसे पहले कि हमारा कोड अच्छे से क्रिएट हो चुका है क्या नहीं हो चुका है। तो अभी हम रन करेंगे हमारे कोड को, तो जल्दी से हम कनेक्ट कर देते हैं हमारे डिवाइस को। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे हमने मोबाइल डिवाइस को यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। मैं अभी रन ऐप पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम रन ऐप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो हम ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक वेट करते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एरर शो हो रहा है। एरर इसलिए शो हो रहा है क्योंकि हमने मोर ऐप्स के नेम से कोई भी Drawable फाइल में क्रिएट नहीं किया है। तो हम प्रोजेक्ट में जाएंगे, तो इसको मैं थोड़ा इंक्रीज कर देता हूँ एंड Drawable में हम देख लेंगे मोर ऐप से कोई भी नहीं है। तो सबसे पहले Drawable में जाएंगे, new vector asset and more apps का कोई भी आइकन हम सिलेक्ट कर देंगे। तो मैं सबसे पहले देख देता, आ, देख लेता हूँ सर्च करके। यस, यहाँ पे दिख रहा है मोर ऐप्स का, मैं इसको सिलेक्ट कर देता हूँ, ओके एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर दूंगा। सॉरी, इसका नेम इंटर हमने किया ही नहीं मोर के नेम से। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे एंड फिनिश बटन पे क्लिक करेंगे। ओके, तो आप देख सकते हो हमारा जो भी एरर था वो रिजॉल्व हो चुका है। तो अगेन हम अभी क्या करते हैं, रन ऐप पे क्लिक करके देखेंगे हमारा ऐप रन होगा क्या नहीं होगा, हम सबसे पहले देखना पड़ेगा हमें। तो चलिए मैं अभी रन ऐप पे क्लिक करके देखता हूँ। तो आप देख सकते हो जैसे रन ऐप पे क्लिक किया सेम यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो चुका है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आ चुका है Gradle build finish in 9 second and launch succeed का भी मैसेज आ चुका है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा स्प्लैश स्क्रीन शो हो रहा है Book App. ओके, एंड हमने जो नेविगेशन ड्रॉअर इंप्लीमेंट किए थे वो भी सक्सेसफुली इंप्लीमेंट हो चुका है। तो मैं इस पे जैसे क्लिक कर देता हूँ एंड रेड बटन पे क्लिक कर देता हूँ तो हमारा प्ले स्टोर का जो भी है मार्केट का ओपन होना चाहिए। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ऐप मार्केट का खुल चुका है, बट अभी हमारा ऐप प्ले स्टोर पे नहीं है तो नॉट रिजल्ट फाउंड शो होगा, इसलिए हम अभी ऐप मार्केट पे क्लिक करेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं लोडिंग शो हो रहा है, बट हमारा ऐप प्ले स्टोर पे है ही नहीं, इसलिए the app is not available in app market show कर रहा है। तो अगेन हम Book App में जाएंगे, अगेन हम अभी क्लिक करेंगे शेयर पे। तो जैसे हम शेयर पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे जैसे एक्सेंट सेंड हमने इम्प्लीमेंट किए थे, इसलिए व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम का पेज ओपन हो चुका है। तो मैं व्हाट्सअप पे क्लिक कर देता हूँ एंड किसी को भी मैं इस एप्लीकेशन को शेयर कर देता हूँ। तो जैसे हम शेयर करेंगे आप देखोगे कि जो हमने टेक्स्ट प्लेन आपको मैं सबसे पहले दिखा देता हूँ, जो हमने टेक्स्ट प्रोवाइड किए थे, this is the best application for apps, and जो भी हमारा लिंक था वो ओपन हो चुका है, H T T P play Google dot com store app details com dot example book app. Okay, तो इस तरीके से आप किसी को शेयर भी कर सकते हो। तो अभी हम क्या करेंगे, अगेन हम बैक चले जाएंगे एंड जो भी आपका rate, sorry privacy policy terms and condition more apps visit website follow on Facebook पे जो हमने Google dot com U R L pass किए थे वो अभी ओपन हो रहा है कि नहीं हो रहा है हम चेक कर लेते हैं। तो जैसे हम प्राइवेसी पॉलिसी पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो हम दूसरे पेज में रिडायरेक्ट हो चुके हैं, मीन्स क्रोम में आ चुके हैं। तो यहाँ पे गूगल पेज ओपन होता है कि नहीं होता है देखते हैं हम। तो आप देख सकते हो यहाँ पे गूगल डॉट कॉम ओपन हो चुका है। तो आई होप गाइज अभी आपको ये भी समझ में आओगा कि नेविगेशन ड्रॉअर को कैसे क्रिएट करते हैं। बट यहाँ पे आपको एक एरर देखने के लिए मिलेगा। जैसे हम Book App को ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पे पावर्ड बाय रोहित शो नहीं हो रहा है। मैं आपको अगेन ओपन करके बता देता हूँ। इसको सबसे पहले तो क्लोज कर देता हूँ एंड अगेन Book App पे मैं क्लिक करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे पावर्ड बाय रोहित शो नहीं हो रहा है। तो इसको क्रिएट करने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले जाना होगा लेआउट में, activity splash screen dot XML में जाना होगा एंड जो 28 दिखाई दे रहा है मार्जिन बॉटम, इसको हम कर देंगे 58 एंड फिर रन एंड पे क्लिक कर देंगे एंड देखेंगे अभी क्या पावर्ड बाय रोहित शो हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो भी आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आ चुका है बिल्ड सक्सेसफुल इन 26 सेकेंड। अभी मैं Book App पे क्लिक कर देता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे शो हो रहा है पावर्ड बाय रोहित। तो अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। जो भी हमारा ऐप था हमने कम्प्लीटली इसमें रिसाइकलर व्यू को पेस्ट कर दिया है, कम्प्लीटली ऐप क्रिएट कर दिया है। बट अभी हमारा सिर्फ एक ही वर्क बाकी है, जो हमने एड्स इंप्लीमेंटेशन दिखाई दे रहा होगा ये स्क्रीनशॉट में। देखो यहाँ पे टेस्ट ऐड दिखाई दे रहा है, इसी टेस्ट एड्स को हमें इम्प्लीमेंट करना है।
इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि टेस्ट एड्स को या फिर रियल एड्स को कैसे इंप्लीमेंट करते हैं। तो एड्स को इंप्लीमेंट करने के लिए सबसे पहले आपको क्रोम में जाना होगा। ओके, तो सबसे पहले मैं क्रोम में चला जाता हूँ एंड यहाँ पे मैं सर्च कर देता हूँ बैनर एड्स। तो मैं बैनर एड्स इम्प्लीमेंटेशन सर्च कर देता हूँ। जैसे हम बैनर एड्स इम्प्लीमेंटेशन सर्च कर देते हैं, जो आपको फर्स्ट दिखाई दे रहा है banner ads Android Google developer में इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्योंकि जो हमारा बैनर एड्स है, मैं सबसे पहले दिखा देता हूँ कि आपको बैनर एड्स मीन्स क्या होता है। ये जो दिखाई दे रहा है इसी को बैनर एड्स बोलते हैं। ओके, तो इसी को ही हम इम्प्लीमेंट करने वाले हैं एंड फेसबुक एड्स नहीं तो गूगल एडमॉब यूज़ करने वाले हैं, इसलिए हमने सर्च किए Google AdMob banner ads. Okay, तो सबसे पहले हम गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे। तो जैसे हम गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे, तो आपको नीचे स्क्रॉल करना है। ये जो आपको डिपेंडेंसी दिखाई दे रही है इसको आपको कंट्रोल सी से कॉपी कर देना है। तो मैं इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ एंड प्रोजेक्ट में आके मैं सबसे पहले इस सभी फाइल को क्लोज कर देता हूँ। तो right click, close all tabs and build dot Gradle में चला जाता हूँ एंड इसको मैं स्क्रॉल कर देता हूँ नीचे एंड यहाँ पे जो डिपेंडेंसी का ऑप्शन दिखाई दे रहा है इसमें मैं डिपेंडेंसी को पेस्ट कर देता हूँ एंड अभी मैं सिंक नाउ पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे हम सिंक नाउ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो हम ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक वेट करते हैं। ओके, अभी हम सबसे पहले तो क्रोम में चले जाते हैं जब तक ग्रेडल बिल्ड होता है तब तक। एंड ये जो नीचे में कोड दिखाई दे रहा है इसको आपको क्या करना है, कॉपी कर देना है यहाँ से तो यहाँ तक। मैं इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ एंड हमारे प्रोजेक्ट में आ जाता हूँ एंड हमें जाना होगा मैनिफेस्ट फाइल में। तो सबसे पहले मैं सभी इसको क्लोज कर देता हूँ, लेआउट को, मेन्यू को। ओके, एंड मैनिफेस्ट में मैं चला जाता हूँ। जैसे हम मैनिफेस्ट में जाएंगे, ये जो आपको दिखाई दे रहा है एप्लीकेशन एंड एक्टिविटी, इसके अंदर आपको इस कोड को पेस्ट कर देना है, क्योंकि आप देख सकते हो एप्लीकेशन के अंदर ही इसको पेस्ट किया है, इसलिए हम एप्लीकेशन के अंदर ही इसी कोड को हम पेस्ट करने वाले हैं। ओके, तो आप देख सकते हो हमने सक्सेसफुली इसको इम्प्लीमेंट कर दिया है। अभी हम क्या करेंगे, इस कोड को कॉपी करेंगे कंट्रोल सी से एंड यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे। ये जो डबल डॉट दिखाई दे रहा है यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे। तो हमने इस टेस्ट एड्स को इम्प्लीमेंट कर दिया। अगेन हम क्रोम में जाएंगे। ओके, तो आप देख सकते हो हमने कंप्लीटली गेट स्टार्टेड की स्टेप कंप्लीट कर दी। अभी हम क्या करेंगे, इम्प्लीमेंट बैनर एड्स पे क्लिक करेंगे, क्योंकि हमें बैनर एड्स को ही इम्प्लीमेंट करना है। एंड नीचे स्क्रॉल करेंगे एंड ये जो डॉट एक्सएमएल है इसको हम कंट्रोल सी से कॉपी कर देंगे। तो मैं जल्दी से इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ एंड प्रोजेक्ट में आ जाता हूँ। एंड हमें कहाँ पे इम्प्लीमेंट करना है तो मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ पे इम्प्लीमेंट करना है। तो जैसे कोई एक्टिविटी ओपन करेगा तो ये जो रिसाइकलर व्यू है इसके नीचे हमारी बैनर एड शो होनी चाहिए। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल में जाना होगा। तो मैं आ जाता हूँ एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल में एंड रिसाइकलर व्यू के नीचे में इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ कोड को। तो आप देखोगे यहाँ पे जैसे हमने पेस्ट कर दिया यहाँ पे आ चुका है एड्स बाय गूगल। अभी हमारा एक्सएमएल का तो पार्ट हो चुका है, अभी हमें जावा भी इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। तो इसके लिए हमें ब्राउजर में जाना है, अगेन इसको स्क्रॉल करना है नीचे एंड ये जो दिखाई दे रहा है अगेन आपको स्क्रॉल करना है एंड सबसे पहले इस कोड को आपको कॉपी करना है private add view M add view को। तो मैं आ जाता हूँ and main activity dot Java को ओपन कर देता हूँ एंड सबसे पहले आपको टॉप में आ जाना है एंड ये जो दिखाई दे रहा है ड्रॉवर लेआउट के नीचे आपको इस कोड को हम पेस्ट कर देंगे। तो आप देख सकते हो private add view M add view को हमने इंप्लीमेंट कर दिया। अगेन हम नीचे चले जाएंगे एंड ये जो कंप्लीट दिखाई दे रहा है कोड आपको इसको कंट्रोल सी से कॉपी करना है, एम से लेके तो ऐड रिक्वेस्ट तक एंड आ जाना है फाइल में एंड इसके नीचे कंप्लीटली पेस्ट कर देना है। तो मैं ड्रॉवर लेआउट के नीचे में इसको पेस्ट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो हमने कंप्लीटली वर्क कर दिया है, बट यहाँ पे कुछ एरर शो हो रहे हैं। तो इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए आपको सिलेक्ट करना है, अल्ट एंटर पे क्लिक करना है एंड इंपोर्ट क्लास पे क्लिक करते जाना है। Same alt enter import class, alt enter import class. Okay, तो मैं जल्दी जल्दी कर देता हूँ सभी पे। इस पे भी मैं सेम करूँगा, यहाँ पे भी alt enter import class and same यहाँ पे भी। तो भी आप देख सकते हो जैसे मैंने अल्ट एंटर इंपोर्ट क्लास किया तो जितने भी एरर थे वो कम्प्लीटली रिजॉल्व हो चुके हैं। ओके, तो अभी हम देख लेते हैं अगेन नीचे जाके कि अभी हमारा कुछ पार्ट्स बाकी है क्या नहीं बाकी है। तो ठीक है, आपको सिर्फ इतना ही इम्प्लीमेंट करना है। ओके, तो अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले मैं आपको इमेज दिखा देता हूँ कि अभी हमारा यहाँ का बैनर एड्स तो इम्प्लीमेंट हो चुका है, बट हमें बैनर एड्स इस यहाँ पे भी इम्प्लीमेंट करना है। तो सबसे पहले पीडीएफ में इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको क्या करना होगा, एक्टिविटी पीडीएफ में जाना होगा एंड इस कोड को कॉपी करना होगा। तो मैं आ जाता हूँ, सेम आपको स्टेप फॉलो करना है, आपको एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल में आना है एंड इस कोड को कॉपी करना है। मैं इसको कॉपी कर देता हूँ एंड यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ।
तो मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया है, बट यहाँ पे टॉप में शो हो रहा है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम रिलेटिव लेआउट में इसको इम्प्लीमेंट कर देंगे। तो मैं यहाँ पे रिलेटिव लेआउट को सर्च कर देता हूँ एंड यहाँ पे हम लिख देंगे match parent match parent, okay. And इसको हम क्लोज करेंगे एंड इस रिलेटिव लेआउट के अंदर हम ऐड व्यू को इम्प्लीमेंट करेंगे। तो आप देख सकते हो जैसे हमने रिलेटिव लेआउट को इम्प्लीमेंट कर दिया ऐड व्यू के अंदर, तो यहाँ पे ये जो एड्स बाय गूगल है वो कम्प्लीटली प्रॉपरली वर्क कर रहा है। अभी हम क्या करेंगे, अगेन हम क्रोम में जाएंगे एंड इसका जो जावा पार्ट है अभी हम उसको इम्प्लीमेंट करेंगे। तो इसको आपको स्क्रॉल करना है, यहाँ पे आपको आ जाना है एंड इसको आपको क्या करना है, कंट्रोल सी से कॉपी कर देना है। तो मैंने यहाँ पे कंट्रोल सी कर दिया है। अभी हमें क्या है, मेन एक्टिविटी में जाना है, सॉरी मेन एक्टिविटी में नहीं जाना है क्योंकि हमने जो कोड कॉपी एंड पेस्ट किया था वो पीडीएफ में किया था। तो सेम आपको क्या करना है, पीडीएफ के लिए आपको क्रिएट करना है। अभी हम जाएंगे सबसे पहले पीडीएफ में, क्योंकि हमने पीडीएफ में ही इम्प्लीमेंट किया था। तो इसके जावा पार्ट को भी इम्प्लीमेंट करेंगे। तो सबसे टॉप में आ जाना है एंड यहाँ पे आपको private add view add view को इम्प्लीमेंट कर देना है। एंड सेम आपको क्रोम में जाना है एंड यहाँ पे आपको कंट्रोल सी करना है सेम एंड यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है जो भी कोड था उसको। बट यहाँ पे एरर शो हो गया, तो इसको एरर को रिजोल्व करने के लिए आपको क्या करना है, अल्ट एंटर करना है, alt enter import class. Same यहाँ पे भी alt enter import class and same यहाँ पे भी अल्ट एंटर इंपोर्ट क्लास। यहाँ पे भी हम कर देंगे जल्दी से अल्ट एंटर इंपोर्ट क्लास पे and last finally import class. तो आप देख सकते हो अभी हमारा एरर कंप्लीटली रिजॉल्व हो चुका है। तो अभी हम क्या करते हैं, सबसे पहले ऐप को रन करके देखते हैं, देखते हैं कि यहाँ पे बैनर ऐड शो हो रहा है कि नहीं हो रहा है। जैसे पीडीएफ जैसे ओपन होगी तो यहाँ पे हमारा बैनर ऐड शो होना चाहिए एंड जैसे रिसाइकलर भी ओपन होगा तो यहाँ पे भी बैनर ऐड शो होना चाहिए। तो मैं सबसे पहले अपने डिवाइस को कनेक्ट कर देता हूँ। तो भी आप देख सकते हो मैंने मोबाइल डिवाइस को कनेक्ट भी कर दिया है एंड अभी रन ऐप पे भी क्लिक कर दिया है। जैसे हम रन ऐप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो हम ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक वेट करते हैं। तो भी आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आ चुका है Gradle build finish in one minute, okay. And यहाँ पे इंस्टॉल का प्रोग्रेस बार भी स्टार्ट हो चुका है। तो थोड़ी देर में हमारे मोबाइल डिवाइस में ऐप इंस्टॉल हो जाएगा। तो भी आप देख सकते हो हमारे मोबाइल डिवाइस में ऐप लॉन्च हो रहा है।
तो Book App का यहाँ पे लोगो आ चुका है, जो हमारी स्प्लैश स्क्रीन पे ओपन हो चुकी है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा रिसाइकलर व्यू भी ओपन हो चुका है। तो अभी हम वेट करते हैं जब तक हमारा बैनर ऐड शो नहीं होता तब तक, क्योंकि हमें इसको नेट की ज़रूरत होती है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा बैनर ऐड शो हो रहा है, ठीक है। तो आप देख रहे होंगे nice job test, this is the test ad. Okay, तो अभी क्या करते हैं, हम बुक टू पे क्लिक करके देखते हैं। जैसे हम बुक टू पे क्लिक करेंगे तो सेम यहाँ पे डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा गेटिंग द कंटेंट का। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो यहाँ पे नीचे आ चुका है banner ads, nice job this is the test ads. तो अभी आप देख सकते हो हमारे PDF ऐप में पीडीएफ भी लोड हो चुके हैं एंड यहाँ पे टेस्ट एड्स भी इंप्लीमेंट हो चुका है। तो मैं अभी बैक कर देता हूँ। तो जैसे हम बैक करेंगे हम डायरेक्ट होम पेज में आ जाएंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा होम पेज ओपन हो चुका है एंड नीचे भी टेस्ट एड्स भी इंप्लीमेंट हो चुका है। अभी हम क्या करते हैं, एक अगेन हम इम्प्लीमेंट करते हैं एड्स को। जैसे कोई बुक वन पे क्लिक करता है तो हमें इंटरेस्टियल एड शो होनी चाहिए। तो इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा, अगेन आपको क्रोम में जाना होगा। तो हम जल्दी से क्रोम में चले जाते हैं एंड इसके बाद अगेन आपको क्या करना है, इंटरस्टियल पे क्लिक कर देना, क्योंकि अभी हमारा बैनर का तो वर्क हो चुका है, इसलिए हम अभी इंटरस्टियल पे क्लिक कर देते हैं। जैसे हम इंटरस्टियल पे क्लिक कर देते हैं तो इसको आपको अभी नीचे स्क्रॉल करना है। इसके बाद अभी आपको क्या करना है, इस पे आ जाना है। ओके, ये जो दिखाई दे रहा है इसको आपको कंट्रोल सी से कॉपी कर देना है। तो हमने इसको कॉपी कर दिया है। तो सबसे पहले अभी आपको क्या करना है, PDF फाइल में चले जाना है। ओके, एंड यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे। ओके, एंड यहाँ पे आ जाएंगे नीचे एंड इसको हम कंट्रोल सी से कॉपी कर देंगे यहाँ तक। ओके, तो मैंने यहाँ पे इसको कॉपी कर दिया। इसके नीचे हम इसको पेस्ट कर देंगे जो भी हमारा कोड था। यहाँ पे एरर शो हो रहा है, तो एरर को रिजॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, अल्ट एंटर कर देंगे। तो सभी पे हम अल्ट एंटर प्रेस कर देते हैं जल्दी से। यहाँ पे एरर शो हो रहा है, ठीक है। तो इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए आपको जो ऐड रिक्वेस्ट दिखाई दे रहा है, ऐड रिक्वेस्ट वन कर देना इसको। यहाँ पे भी आपको पास कर देना है ऐड रिक्वेस्ट वन एंड यहाँ पे जो एरर दिखाई दे रहा है इसमें आपको अल्ट एंटर प्रेस कर देना है। तो आप देख सकते हो हमने यहाँ पे अल्ट एंटर पास कर दिया। तो जितने भी एरर थे वो कम्प्लीटली रिजॉल्व हो जाएंगे। तो भी आपको क्या करना है, अगेन आपको क्रोम में आना है एंड इसको नीचे स्क्रॉल करना है।
तो मैं इस कोड को कॉपी कर देता हूँ कंट्रोल सी से एंड अपने प्रोजेक्ट में आ जाता हूँ। एंड जहाँ पे भी हमें इंटरेस्टियल एड्स को इम्प्लीमेंट करना है उसमें हम इस कोड को इम्प्लीमेंट करेंगे। तो सबसे पहले हम नीचे स्क्रॉल करेंगे एंड आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑन पोस्ट एग्जीक्यूट मीन्स जैसे हमारा गेटिंग द कंटेंट का प्रोग्रेस डायलॉग ओपन हो जाएगा, जैसे ये प्रोग्रेस डायलॉग डिसमिस हो जाएगा तो हम इस कोड को पेस्ट कर देंगे, मीन्स हमारा इंटरेस्टियल एड शो होना चाहिए। तो आप देख सकते हो हमने यहाँ पे कोड को पेस्ट कर दिया, बट यहाँ पे एरर शो हो रहा है। तो एरर को रिजॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, पीडीएफ डॉट दिस। ओके, तो यहाँ पे हमने कंप्लीटली अच्छे से इम्प्लीमेंट कर दिया। अभी हमारा जो भी इंटरेस्टियल वर्क था वो कम्प्लीटली हो चुका है। जैसे कोई अभी क्लिक करेगा यूजर बुक वन पे, तो सबसे पहले हमें ये मैसेज या फिर प्रोग्रेस डायलॉग शो होगा, उसके बाद हमारा जो भी इंटरेस्टियल एड्स रहेगा वो शो हो जाएगा। ओके, तो अभी हम क्या करते हैं, मोबाइल डिवाइस को कनेक्ट कर देते हैं हमारे प्रोजेक्ट के साथ एंड रन ऐप पे क्लिक कर देते हैं। तो अभी आप देख सकते हो मैंने मोबाइल डिवाइस को यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। तो मैं अभी रन ऐप पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम रन ऐप पे क्लिक करेंगे यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो हम ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक वेट करते हैं। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आ चुका है Gradle build finish in 27 second. Okay, तो यहाँ पे इंस्टॉल का भी प्रोग्रेस डायलॉग भी शो हो रहा है। तो थोड़ी देर में हमारे मोबाइल डिवाइस में यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा। तो अभी आप देख सकते हो हमारी स्प्लैश स्क्रीन शो हो रही है। तो यहाँ पे देख सकते हो हमारा रिसाइकलर भी अभी शो हो रहा है एंड नीचे में आप देख सकते हो यहाँ पे टेस्ट एड भी अभी शो हो रही है। तो अभी हम क्या करते हैं, बुक वन पे क्लिक करके देखते हैं कि हमारा जो भी इंटरेस्ट एड्स है वो लोड हो रहा है कि वो नहीं हो रहा है, हम देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो जैसे मैं बुक वन पे क्लिक करूंगा यहाँ पे मैसेज आ चुका है getting the content please wait. तो आप देख सकते हो जैसे यहाँ पे गेटिंग द कंटेंट के बाद हमारा यहाँ पे इंटरेस्टियल एड शो हो चुका है। अभी मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो हमारी पीडीएफ भी लोड हो चुकी है, यहाँ पे टेस्ट एड्स भी इंप्लीमेंट हो चुका है एंड यहाँ पे नीचे में भी टेस्ट एड्स शो हो चुका है। तो अगेन मैं बुक फाइव पे क्लिक करके देखता हूँ। तो सेम यहाँ पे गेटिंग द कंटेंट आ चुका है एंड हमारा इंटरेस्टियल एड शो हो चुका है एंड जो भी हमारी पीडीएफ रहेगी वो यहाँ पे शो हो जाएगी। तो देख सकते हो यहाँ पे पीडीएफ हमारी शो हो चुकी है। तो आई होप गाइस अभी आपको ये भी समझ में आओगा कि टेस्ट एड्स को कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं। देख सकते हो यहाँ पे बैनर एड्स भी शो हो चुका है हमारा, इंटेल एड्स भी इंप्लीमेंट कर दिए हमने एंड अच्छे से बैनर एड्स भी इंप्लीमेंट कर दिए। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमारे प्रोजेक्ट जो हम क्रिएट कर रहे हैं बुक ऐप, उसका आइकन कैसे सेट करते हैं। तो सबसे पहले हम बाय डिफॉल्ट जो आइकन है उसको चेक कर लेते हैं। तो आइकन चेक करने के लिए आपको सबसे पहले मिप मैप को ओपन करना है। तो मैं यहाँ पे मिप मैप पे आ चुका हूँ एंड इस फोल्डर को ओपन कर देना है। इसके बाद जो आईसी लॉन्चर दिखाई दे रहा है हम इसको भी ओपन कर देंगे एंड जितने भी आइकन है हम सबसे पहले देख लेंगे। तो आप देख सकते हो बाय डिफॉल्ट ये आइकन है, बट हमें इस आइकन को चेंज करना है हमारे आइकन से। ओके, तो सबसे पहले हम इसके लिए आइकन क्रिएट कर देते हैं। तो आइकन क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपका इंटरनेट कनेक्ट होना चाहिए। तो मैं जल्दी से इंटरनेट को कनेक्ट कर देता हूँ।
अभी मेरा कम्प्लीटली यहाँ पे इंटरनेट कनेक्ट हो चुका है। अभी मैं ब्राउज़र में चला जाता हूँ। ब्राउज़र में जाने के बाद आपको इजी ऐप आइकन इस वेबसाइट में जाना होगा, तो इसलिए मैं गूगल में आके यहाँ पे सर्च कर देता हूँ इजी ऐप आइकन एंड यहाँ पे आपको प्रेस करना होगा एंटर। जैसे हम एंटर प्रेस करेंगे तो आपके सामने कुछ यूआरएल शो हो गए इजी ऐप आइकन के। तो देख सकते हो आप, जैसे हमने इजी ऐप आइकन को सर्च कर दिए, हमारे सामने फर्स्ट वेबसाइट ओपन हो चुकी है H T T P S easy icon dot com. Okay, तो इसको हम सबसे पहले क्लिक कर देते हैं एंड ओपन कर देते हैं। तो आप देखोगे easy app icon dot com में इसका इंटरफेस ओपन हो चुका है। तो आपको यहाँ से क्या करना है, सबसे पहले एक कोई भी फाइल सिलेक्ट कर देनी है, मीन्स कोई भी इमेज सिलेक्ट करनी है जिसका आपको ऐप आइकन क्रिएट करना है। तो मैं चूज फाइल पे क्लिक कर देता हूँ एंड आप देख सकते हो यहाँ पे मैं इसको सिलेक्ट कर देता हूँ। आपको कोई भी ऐप आइकन आपके मर्जी से सिलेक्ट कर देना है। अगर बाय डिफॉल्ट आपको इसी आइकन को क्रिएट करना है तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसके भी इमेज लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। अभी मैं ओपन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम ओपन पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे राउंड भी आ चुका है, फुल ब्लेड भी आ चुका है एंड लेगेसी भी आ चुका है। तो हम इसकी पैडिंग सेट करने वाले हैं। तो देख सकते हो यहाँ पे अच्छे से फिट नहीं है, तो इसको फिट करने के लिए हम इसकी पैडिंग थोड़ी कम कर देंगे, माइनस में चले जाएंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जैसे जब से हम थोड़ा ज़्यादा बढ़ा रहे हैं तो इसकी पैडिंग कम होती जा रही है। ओके, तो आप देख सकते हो प्रॉपर साइज है, इसलिए आपको इसी माइनस थर्टी एट पे रख देना है। यहाँ से आप बैकग्राउंड का कलर भी चेंज कर सकते हो। तो आपको मैं सबसे पहले दिखा देता हूँ, ये जो टिंट कलर है यहाँ से हम इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। ओके, अभी हम क्या करते हैं, आईसी लॉन्चर इसका नेम रख देते हैं एंड अभी हम डाउनलोड पे क्लिक करेंगे क्योंकि हमारा कम्प्लीटली यहाँ से वर्क हो चुका है। अगर आपको पता नहीं कि ऐप आइकन कैसे क्रिएट करते हैं तो मैंने इसके ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बना के रखा है। अभी हम डाउनलोड पे क्लिक कर देते हैं क्योंकि हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। जैसे हम डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने दो बॉक्स ओपन हो जाएंगे। तो iOS प्लस एडेप्टिव आइकन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जनरेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा आपको। थोड़ी देर में हमारे फाइल मैनेजर में ये फाइल डाउनलोड हो जाएगी। तो हम वेट करते हैं डाउनलोडिंग प्रोसेस होने तक। तो आप देख सकते हो यहाँ पे डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुके हैं। तो मैं डाउनलोड में चला जाता हूँ फाइल मैनेजर को ओपन करके। तो आप देखोगे कि थोड़ी देर में ये आईसी लॉन्चर क्रिएट हो जाएगी। तो यहाँ पे अभी कंप्लीट होने वाली है हमारी आईसी लॉन्चर की फाइल। तो अभी यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। तो मैं सबसे पहले अगेन फाइल मैनेजर में चला जाऊंगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे टुडे मीन्स अभी हमने इसको क्रिएट कर दिया। ये जिप फाइल में होगी तो इसको सबसे पहले हमें कॉम्प्रेस करना होगा। तो मैं यहाँ पे राइट क्लिक कर देता हूँ एंड यहाँ पे जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है एक्सट्रैक्ट ऑल, इस पे हम क्लिक कर देंगे। जैसे हम एक्सट्रैक्ट ऑल पे क्लिक करेंगे यहाँ पे अगेन एक्सट्रैक्ट के लिए हमें पूछा जाएगा। तो मैं इसको एक्सट्रैक्ट कर देता हूँ जल्दी से।
तो आप देख सकते हो यहाँ पे फाइल एक्सट्रैक्ट हो चुकी है। अभी मैं इसको सबसे पहले इस फोल्डर को ओपन कर देता हूँ। यहाँ पे मैं टैप कर देता हूँ। हमें iOS के लिए नहीं क्रिएट करना है, इसलिए हम एंड्रॉयड पे क्लिक करेंगे। एंड्रॉयड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत सारे ओपन हो जाएंगे जो भी ऐप आइकन रहते हैं। तो मैं इसमें जाके आपको सबसे पहले शो कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट है। तो ये प्ले स्टोर के लिए आइकन होता है। अगर आपको प्ले स्टोर के लिए ऐप आइकन अपलोड करना है तो इसी 512 512 पिक्सल को यूज़ करना होता है। बट ये जो आइकन होता है ये Android Studio में सेट करने के लिए होता है। ओके, तो मैं सबसे पहले आपको Android Studio में लेके चलता हूँ एंड कहाँ पे ऐप आइकन को सेट करना है ये बता देता हूँ। तो देखो ये जो मिपमैप फाइल है इसमें हमें इसको सेट करना होगा। तो हम सबसे पहले कंट्रोल प्रेस करेंगे एंड इस पर क्लिक कर देंगे कंट्रोल प्रेस करके। जैसे हम इस पर कंट्रोल एंड प्रेस करेंगे तो आपके सामने ये ओपन हो जाएगा। तो मैं मिपमैप एम डी पी आई पे क्लिक कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं book app, app source, main resource, ये जो फाइल है मिपमैप की वो ओपन हो चुके हैं एट द फाइल मैनेजर से। ठीक है, अभी हम क्या करेंगे, इसको कॉपी करेंगे एंड इसमें पेस्ट करेंगे। जो हमने डाउनलोड किया ये जो दिखाई दे रहा होगा आपको डाउनलोड्स में, इसको हम कंप्लीटली कॉपी करेंगे एंड सेम यहाँ पे हमारा जो प्रोजेक्ट है इसमें पेस्ट करते जाएंगे। तो इसके करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इसको कॉपी करना होगा मिपमैप एंड डी पी आई से S D P I, sorry L D P I पे कॉपी नहीं करना है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एल डी पी आई आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। आपको N A D P I, S D P I, M D P I, X S D P I, double X S D P I, triple X S D P I. Okay, तो इसलिए आपको यही फाइल सिलेक्ट करनी है जो वहाँ पे है। तो मैं इन सभी को सिलेक्ट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने सिक्स फाइल को सिलेक्ट कर दिया। आपको ध्यान में रखना है एल डी पी आई को सिलेक्ट नहीं करना है। तो मैं अभी कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ एंड यहाँ पे फाइल मैनेजर में जाके इसको कंप्लीटली पेस्ट कर देता हूँ कंट्रोल वी से। तो यहाँ से पूछा जाएगा replace the file in the destination, क्योंकि उसी नेम से ऑलरेडी फाइल्स अवेलेबल है। तो हम क्या करेंगे, न्यू फाइल से उसको रिप्लेस कर देंगे। अभी हम एक एक ओपन करके देखेंगे। सबसे पहले एस डी पी आई को ओपन करेंगे तो आप देख सकते हो अभी आपको नए आइकन देखने के लिए मिल जाएंगे। तो मैं सबसे पहले इसको डिलीट कर देता हूँ, जो भी बाय डिफॉल्ट पहले से आइकन थे तो डिलीट पे हम क्लिक कर देंगे। एस डी पी आई का वर्क हो चुका है। सेम आपको एम डी पी आई भी करना पड़ेगा। मैं इसको दोनों को सिलेक्ट कर देता हूँ एंड डिलीट बटन पे क्लिक कर देंगे। ओके, अगेन हम रिसोर्स में जाएंगे एंड यहाँ पे जो एक्स एस डी पी आई उसका भी सेम वर्क करेंगे। इसको एंड इसको सिलेक्ट कर देंगे एंड डिलीट बटन पे प्रेस कर देंगे। अगेन हम double X S D P I के लिए भी सेम वर्क करेंगे। आई सी लॉन्चर जितने भी है बाय डिफॉल्ट उसको डिलीट कर देंगे। एंड लास्टली मिपमैन ट्रिपल X S D P I के लिए भी इसको डिलीट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो हमने कम्प्लीटली आइकन को सेट कर दिया। अभी हम देखेंगे सबसे पहले कि आइकन सेट हो चुका है क्या नहीं हो चुका है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे चेंज हो चुका है IC launcher, IC launcher foreground and IC launcher round. मैं अभी इसको ओपन करता हूँ एंड इसको अभी क्लिक करके देखता हूँ तो आप देख सकते हो हमारा आइकन प्रॉपर शो हो रहा है।
अभी हमें क्या करना होगा, मैनिफेस्ट में जाना होगा। तो मैं सबसे पहले मैनिफेस्ट फाइल को ओपन कर देता हूँ एंड इसके बाद at the rate mipmap IC launcher को देखने के लिए यहाँ पे कंट्रोल प्रेस करना होगा इस पे। ओके, तो देख सकते हो यहाँ पे आईसी लॉन्चर अभी कम्प्लीटली क्रिएट हो चुका है। अभी हम सबसे पहले हमारे प्रोजेक्ट को मोबाइल डिवाइस के साथ कनेक्ट करते हैं एंड देखते हैं कि हमारा जो भी आइकन है वो प्रॉपर सेट हुआ है क्या नहीं हुआ है। तो जल्दी से मैं कनेक्ट कर देता हूँ प्रोजेक्ट को एंड्रॉइड मोबाइल के साथ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा मोबाइल डिवाइस कनेक्ट हो चुका है। मैं अभी रन ऐप पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम रन ऐप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो हम ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक वेट करते हैं। यहाँ पे जैसे ग्रेडल बिल्ड फिनिश हो जाएगा तो हमारे मोबाइल डिवाइस में ऐप लॉन्च हो जाएगा। ओके, तो हम वेट करते हैं तब तक। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे एरर शो हो रहा है। ठीक है, एरर इसलिए शो हो रहा है क्योंकि हमने N E D P I twenty six को चेक किया ही नहीं। तो सबसे पहले इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए आपको क्या करना होगा, कलर आईसी लॉन्चर बैकग्राउंड के नेम से कोई भी कलर नहीं है तो मैं इसको टूल बार के कलर से चेंज कर दूंगा, at the rate colour tool bar. Okay, I think अभी हमें कोई भी एरर देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो अभी मैं रन ऐप पे अगेन क्लिक कर देता हूँ। बस यहाँ पे एक एरर था, एट द रेट जो कलर था उसको चेंज करना था आपको टूल बार में। यहाँ पे भी सेम अगेन एक एरर देखने के लिए मिल रहा है हमें, एक आईसी लॉन्चर के लिए था और एक आईसी लॉन्चर राउंड के लिए था। ओके, अभी हम क्या करेंगे, इसके लिए भी कलर सेम टूल बार का कलर सेट कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे टूल बार का कलर सेट कर दिया है। अभी हमारा कम्प्लीटली आई थिंक अभी कोई भी एरर शो नहीं होगा। तो अभी मैं रन ऐप पे क्लिक करके देख लेता हूँ। आपको ये ध्यान में रखना है N E D P I twenty six के लिए भी चेक करना है। ओके, इसका कलर बाय डिफॉल्ट नहीं मिलता है तो आप कोई भी कलर यहाँ से चूज कर सकते हो, आईसी लॉन्चर के लिए and by default IC launcher round के लिए। तो अभी आप स्क्रीन में देख सकते हो यहाँ पे जो बुक ऐप है ये सिर्फ हमारा बाय डिफॉल्ट जो पहले का बाय डिफॉल्ट आइकन रहता है वही आइकन था। अभी हम देखेंगे कि ये आइकन चेंज होता है कि नहीं होता है। यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट है, अभी थोड़ी देर में ग्रेडल बिल्ड फिनिश हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज भी आ चुका है, Gradle build finish in 48 second and यहाँ पे इंस्टॉलिंग की प्रोसेस भी शो हो रही है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आ चुका है लॉन्च सक्सेस। तो आप देख सकते हो जो पहले बुक ऐप था इसका आइकन अभी कम्प्लीटली चेंज भी हो चुका है। तो अभी हम सबसे पहले तो हमारे ऐप है उसको लॉन्च करके देखते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन ओपन हो रही है, बुक ऐप एंड नीचे मेरा नाम आ रहा है पावर्ड बाय रोहित। तो आप देख सकते हो यहाँ पे बुक ऐप भी ओपन हो चुकी है। अभी हम सबसे पहले होम बटन में चले जाएंगे एंड चेक करेंगे कि हमारा ऐप आइकन शो हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो आप देख सकते हो बुक ऐप जो था अभी इसका ऐप आइकन आपको शो हो रहा होगा आई होप। तो देख सकते हो अभी ऐप आइकन चेंज हो चुका है।
तो प्रीवियस वीडियो में हमने आइकन को सेट किए थे। ओके, अभी इस वीडियो में हम सर्च बार के बारे में बात करने वाले हैं। मैं सबसे पहले आपको स्क्रीनशॉट में समझा देता हूँ। ये जो आपको सर्च दिखाई दे रहा है, इसको हम आज के वीडियो में इंप्लीमेंट करने वाले हैं। तो इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए सबसे पहले आपको Drawable फाइल में इस नेम से आपको एक आइकन क्रिएट करना होगा। तो हम चले जाते हैं प्रोजेक्ट में एंड सबसे पहले Drawable को ओपन कर देते हैं। इसमें हम राइट क्लिक कर देंगे एंड यहाँ से हम राइट क्लिक करने के बाद ये जो न्यू दिखाई दे रहा है, न्यू पे हम क्लिक कर देंगे एंड यहाँ से वेक्टर असेट पे क्लिक कर देंगे क्योंकि हमें आइकन को सिलेक्ट करना है। तो हम आ जाते हैं वेक्टर असेट में एंड यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है क्लिप आर्ट, मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ एंड यहाँ पे हम सर्च करेंगे सर्च के नेम से। तो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ सर्च। तो आप देख सकते हो यहाँ पे आइकन शो हो रहा होगा सर्च के नेम से, तो मैं इसको सिलेक्ट कर देता हूँ। जैसे हम इसको सिलेक्ट करेंगे इसके बाद हमें ओके पे क्लिक कर देना है एंड इसका नेम भी दे देंगे हम सर्च एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे एंड ये जो फिनिश का ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पे हम क्लिक कर देंगे। तो आप देखोगे कि यहाँ पे सर्च बार के जो यहाँ पे है आइकन आपको शो हो जाएगा। तो अभी हमें क्या करना है, सबसे पहले मेन्यू फाइल में जाना है एंड एक मेन्यू फाइल क्रिएट करनी है। तो मैं सबसे पहले मेन्यू फाइल में आ जाता हूँ एंड यहाँ पे राइट क्लिक कर देता हूँ and new and menu resource file. यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मेनू। तो हमने यहाँ पे फाइल नेम भी एंटर कर दिया। अभी हम ओके बटन पे क्लिक कर देंगे। अभी हमें मेनू में जो जो कोड होता है वो इंटर करना है। तो सबसे पहले हमें स्प्लिट बटन पे क्लिक करना होगा। स्प्लिट बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारे सामने मेनू डॉट एक्सएमएल ओपन हो जाएगा। ओके, तो सबसे पहले मैं इसको थोड़ा रिमूव कर देता हूँ, मीन्स थोड़ा इसको इंक्रीज कर देता हूँ। हाँ, ये होने के बाद अभी हमें सबसे पहले आइटम सिलेक्ट कर देना है क्योंकि हमें सर्च बार को इम्प्लीमेंट करना है। तो हम यहाँ से आइटम सिलेक्ट कर देंगे, आइटम एंड्रॉयड आईडी। ओके, तो सबसे पहले हम सर्च बार को आईडी डिक्लेयर कर देंगे, at the rate ID search. ये होने के बाद हम एंटर कर देंगे एंड यहाँ से हम जो सर्च बार है उसको टाइटल दे देंगे सर्च के नेम से। तो आप देखोगे यहाँ पे सर्च के नेम से यहाँ पे शो हो रहा है। ये होने के बाद हम आइकन सिलेक्ट कर देंगे जो अभी अभी हमने Drawable फाइल में सर्च के नेम से आइकन क्रिएट किए थे। ओके, एंड इसके बाद हम शो एज एक्शन, तो देखो शो एज एक्शन क्या होता है, जो हमारा टूल बार है वो यहाँ पे इम्प्लीमेंट होना चाहिए, ना कि यहाँ इस टूल बार में। ओके, तो इसको रिमूव करने के लिए हम क्या करेंगे, शो एज आइकन कर देंगे। तो शो एज आइकन हम ऑलवेज कर देंगे। इससे क्या हो जाएगा, ये जो टूल बार है यहाँ पे इम्प्लीमेंट हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अभी टूल बार इम्प्लीमेंट हो चुका है। अभी मैं एक्शन व्यू क्लास कर देता हूँ।
एक्शन व्यू क्लास। यहाँ से आपको सर्च व्यू सिलेक्ट कर देना है, तो मैं सर्च व्यू सिलेक्ट करूंगा। यहाँ से आपको ध्यान में रखना है एंड्रॉइड एक्स यहाँ से आपको सिलेक्ट नहीं करना है, Android dot widget dot search view ही सिलेक्ट करना है। तो मैं इसको यहाँ से एंटर क्लिक कर देता हूँ एंड इसको मैं क्लोज भी कर देता हूँ। ये होने के बाद अभी हमें एक्सएमएल पार्ट तो हो चुका है, अभी हमें जाना होगा जावा पार्ट में। ओके, तो जल्दी से मैं इसको ओपन कर देता हूँ एंड मेन एक्टिविटी में अभी आ जाता हूँ। अभी हम सबसे नीचे चले जाएंगे स्क्रॉल करके एंड यहाँ पे हमें ऑन क्रिएट ऑप्शन मेनू का एक मेथड क्रिएट करना होगा। तो मैं जल्दी से यहाँ पे लिख देता हूँ ऑन क्रिएट ऑप्शन मेनू। तो आप देख सकते हो यहाँ खुद ब खुद कोड आ चुका है। मैं जैसे इस पे एंटर कर देता हूँ यहाँ पे हमारा कोड आ जाएगा। तो अभी इसमें हमें कोड एंटर करते जाना है। तो मैं यहाँ पे गेट मेनू इन्फ्लेटर का कर देता हूँ सबसे पहले, get menu inflater dot inflate R dot menu dot. यहाँ से आपको जो भी मेनू फाइल है वो सिलेक्ट करते जाने है आपको। तो मैं यहाँ से मेनू सिलेक्ट कर देता हूँ एंड इसके बाद आपको एंटर कर देना है। Menu item is equal to menu, यहाँ से आपको सिलेक्ट कर देना again menu dot find item. यहाँ से आपकी जो भी आईडी है सर्च के नेम जो हमने दी थी आपको सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ। ये जो आईडी है यहाँ पे अभी आपको इम्प्लीमेंट करनी है, R dot I D dot menu sorry search. तो आप देख सकते हो यहाँ पे आईडी भी इम्प्लीमेंट हो चुकी है, बट यहाँ पे एरर शो हो रहा है। तो सबसे पहले हम इस एरर को रिजॉल्व कर देते हैं। आर डॉट मेनू डॉट यहाँ पे हम कॉमा दे देंगे एंड मेनू को पास कर देंगे तो हमारा एरर रिजॉल्व हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एरर रिजॉल्व हो चुका है। अभी हम सर्च के नीचे आ जाएंगे एंड हम सर्च व्यू को भी इम्प्लीमेंटेशन कर देंगे। तो सर्च व्यू एंड इसको नेम दे देंगे search view is equal to menu item dot get action view कर देंगे हम। तो जैसे हम इसको कॉल करेंगे तो यहाँ पे एरर शो होगा। ओके, तो इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए आपको ये जो बल्ब दिखाई दे रहा है इस पे आपको सिलेक्ट कर देना है एंड इसको कास्ट कर देना है, cast to Android widget dot search view. जैसे हम इसको कास्ट कर देंगे तो हमारा जो भी एरर रहेगा वो रिजॉल्व हो जाएगा। तो आप देख सकते हो अभी हमारा यहाँ पे मेथड क्रिएट हो चुका है। अभी हमें सबसे पहले प्रोडक्ट एडाप्टर डॉट जावा में जाना होगा। तो मैं इस फाइल को ओपन कर देता हूँ एंड इसको मैं सबसे टॉप में चला जाता हूँ एंड यहाँ पे हमें एक प्रोडक्ट क्रिएट करना होगा लिस्ट फुल के नेम से। तो मैं जल्दी से क्रिएट कर देता हूँ प्राइवेट लिस्ट एंड एरे पास कर देता हूँ। यहाँ से मैं प्रोडक्ट लिख देता हूँ, प्रोडक्ट एंड नेम दे देता हूँ मैं यहाँ से list full and semi colon से इसको क्लोज कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने अच्छे से नेम दी, नहीं दिया था इसलिए मैंने इसको चेंज कर दिया लिस्ट फुल के नेम से। ओके, अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे भी इसको डिक्लेयर कर देंगे लिस्ट फुल को। जैसे हम M T X and products list को हमने डिक्लेयर किए थे, सेम हमें लिस्ट फुल के डिक्लेयर करना होगा। तो list full is equal to new array list and यहाँ पे हम पास कर देंगे प्रोडक्ट लिस्ट। ये जो लिस्ट दिखाई दे रही है आपको प्रोडक्ट लिस्ट, हम इसमें इसको पास कर देंगे। ओके, एंड सेमी कॉलम से इसको क्लोज देंगे। तो अभी हमारा यहाँ का वर्क हो चुका है, हमने इसको डिक्लेयर कर दिया। अभी हम इसको सबसे पहले इम्प्लीमेंट कर देंगे जो भी मेथड है गेट इन्फ्लेटर के नेम से। तो इम्प्लीमेंट फिल्टरेबल, तो आप देख सकते हो यहाँ पे एंड्रॉइड डॉट विजिट जो दिखाई दे रहा है फिल्टरेबल, हम इसको सिलेक्ट करेंगे। जैसे हम सिलेक्ट करेंगे यहाँ पे एरर शो होगा। तो इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए हमें सबसे पहले बल्ब पे क्लिक करना होगा एंड जो भी मेथड है उसको हम इम्प्लीमेंट कर देंगे। तो इम्प्लीमेंट मेथड कर दिए हमने एंड ओके बटन पे क्लिक कर दिए। तो आप देख सकते हो यहाँ पे वो मेथड इम्प्लीमेंट हो चुका है जो हमने गेट फिल्टरेबल नेम से किया था। तो हमें सबसे पहले रिटर्न को नल पास नहीं करना है, यहाँ पे एक मेथड यूज करना है फिल्टर यूजर के नेम से। तो हम लिख देते हैं फिल्टर यूजर। तो यहाँ पे एरर शो हो रहा है, तो एरर को रिजॉल्व करने के लिए आपको एक मेथड क्रिएट करना होगा फिल्टर यूजर के नेम से। तो मैं जल्दी से इसको क्रिएट कर देता हूँ मेथड को। तो हम सबसे पहले एंटर कर देंगे and private filter filter user, sorry यहाँ से आपको स्पेस दे देनी है, फिल्टर यूजर। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एरर रिजॉल्व हो चुका है। Is equal to new filter user. तो जैसे हम फिल्टर पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने खुद ब खुद मेथड डिक्लेयर हो जाएगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे खुद ब खुद मेथड इंप्लीमेंट हो चुका है। अभी हमें कोड करना है सबसे पहले, तो हम कोड कर देते हैं फिल्टर रिजल्ट में। तो हम यहाँ पे एंटर करेंगे एंड यहाँ से हम सबसे पहले स्ट्रिंग पास कर देंगे। स्ट्रिंग सर्च टेक्स्ट के नेम से स्ट्रिंग को पास करेंगे। तो मैं नेम दे देता हूँ सर्च टेक्स्ट। ये होने के बाद आपको इज इक्वल टू दे देना है एंड कैर सीक्वेंस को आपको कॉल करना है, char sequence dot to string dot to lower case and इसको भी आपको सबसे पहले क्लोज कर देना है। बट यहाँ पे सिर्फ आपको टू लोअर केस से ही पास करना है, ना कि इसमें आपको कुछ रूट पास करना है। तो हमने गलती से इसको सिलेक्ट कर दिए थे। ओके, ये होने के बाद आपको एक लिस्ट इंप्लीमेंट करना है, लिस्ट एंड जो यहाँ पे हमारा एडेप्टर का नेम है, सॉरी मॉडल्स का नाम है, प्रोडक्ट के नेम से हम इसको यहाँ से दे देते हैं प्रोडक्ट।
एंड जो हमने टेम्प लिस्ट क्रिएट की थी यहाँ पे हम बाय डिफॉल्ट सिलेक्ट कर देंगे टेम्प लिस्ट। तो मैंने इसको नेम दे दिया is equal to new array list. तो आप देखोगे यहाँ पे हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। मैं तो सेमी कॉलम से इसको क्लोज कर देता हूँ। अभी हम क्या करेंगे, कंडीशन लगा देंगे। ओके, टू कंडीशन और की लगा देंगे if search text dot length, अगर सर्च टेक्स्ट की लेंथ जीरो है इज इक्वल टू, या फिर और पास कर देंगे हम search text dot is empty. तो हमें इसमें क्या करना होगा, हम कंडीशन प्रोवाइड कर देते हैं। सबसे पहले इसमें temp list dot add all, यहाँ से हम लिस्ट को पास कर देंगे। तो जो हमने लिस्ट यहाँ पे नेम दे दी थी वही हमने पास कर दिया। ओके, मैं अभी इसको सेमी कॉलम से क्लोज कर देता हूँ। ये होने के बाद अभी हमें वर्क करना होगा नीचे में, ये जो आपको कोड दिखाई दे रहा है, सॉरी हम सबसे पहले इफ एंड एल्स की भी कंडीशन को कम्प्लीटली इंप्लीमेंट कर देंगे। तो हमने इफ के कंडीशन को तो इंप्लीमेंट कर दिया है, अभी हम एल्स की भी कंडीशन प्रोवाइड कर देते हैं। एल्स ब्रैकेट हम डाल देंगे, फॉर सबसे पहले यूज करेंगे हम फॉर लूप, प्रोडक्ट आइटम, जितने भी आइटम है हम इसको सबसे पहले कॉल करेंगे आइटम लिस्ट फुल। ओके, ये होने के बाद हम कंडीशन अगेन इंप्लीमेंट करेंगे फॉर लूप में, if item dot get title dot to lower case dot contains हम प्रोवाइड कर देंगे, dot contains and search text जो दिखाई दे रहा है आपको वो हम पास कर देंगे। ये जो आपको सर्च टेक्स्ट स्ट्रिंग में प्रोवाइड हो रहा है इसी को हम पास कर देंगे। ओके, इसके बाद अभी हम क्या करेंगे, इसमें एक कंडीशन प्रोवाइड कर देंगे टेम्पलेट डॉट आइटम के नेम से, ऐड एंड आइटम को हम पास कर देंगे। तो आप देख सकते हो हमने इफ एंड एल्स की कंडीशन इंप्लीमेंट कर दी है। अभी हमें सबसे पहले नीचे आ जाना है, आपको रिटर्न नल ही यहाँ पे प्रोवाइड कर देना है, ये ध्यान में रखना आपको। तो अभी हमारा कंप्लीटली यहाँ का वर्क हो चुका है। तो अभी यहाँ पे एरर शो हो रहा है, तो इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले सेमी कॉलम दे देना है, तो यहाँ का एरर भी रिजॉल्व हो जाएगा। तो हम अभी रिटर्न नल के नीचे आ जाएंगे एंड इसको सबसे पहले रिमूव कर देंगे एंड यहाँ पे हम इम्प्लीमेंट करेंगे filter result, filter results is equal to new filter result एंड हम यहाँ पे पास कर देंगे filter results dot values. Okay, ये होने के बाद is equal to temp list को पास कर देंगे हम एंड सेमी कॉलम से इसको क्लोज कर देंगे। हम यहाँ से रिटर्न पास कर देंगे, जो भी यहाँ पे फिल्टर रिजल्ट था उसको पास कर देंगे, फिल्टर रिजल्ट। तो आप देख सकते हो जो भी एरर था वो कम्प्लीटली अभी रिजॉल्व हो चुका है। तो बट यहाँ पे अगेन कुछ एरर शो हो रहा है, तो हम सबसे पहले देख लेंगे एरर क्या शो हो रहा है। तो यहाँ पे हम देख सकते हो हमने इस सेमी कॉलम को क्लोज नहीं किया, इसलिए एरर शो हो रहा था। तो हमारा अभी वर्क हो चुका है यहाँ का। अभी हमें जाना होगा ऑन पब्लिश रिजल्ट में एंड यहाँ पे कुछ कोड टाइप करना होगा प्रोडक्ट लिस्ट डॉट क्लियर के नेम से एंड सेमी कॉलम से इसको अच्छे से क्लोज करना है एंड यहाँ पे हम लिख देंगे product list dot add all and हम यहाँ पे पास कर देंगे जो फिल्टर रिजल्ट यहाँ पे है, नेम दिया था हमने फिल्टर रिजल्ट, यही आपको पास कर देना है यहाँ पे filter results dot values. Okay, but यहाँ पे एरर शो हो रहा है, तो एरर इसलिए शो हो रहा है क्योंकि हमने इसको कास्ट नहीं किया। तो सबसे पहले हम इस पे क्लिक करेंगे and cast parameter to Java utils, इस पे हम क्लिक कर देंगे। तो आप देख सकते हो जो भी एरर था वो कम्प्लीटली रिजॉल्व हो जाएगा। इसको क्लोज कर देना है सेमी कॉलम से एंड यहाँ पे प्रोवाइड कर देना है नोटिफाई डेटा सेट चेंज। ये होने के बाद आपको अभी एक्टिविटी मेन में आ जाना है। तो मैं सबसे पहले मेन एक्टिविटी में आ जाता हूँ एंड इसके नीचे मैं कोड टाइप कर देता हूँ search view dot set on query text listener. Okay, आपको इसको सिलेक्ट कर देना है एंड न्यू यहाँ पे टाइप कर देना है एंड इसके बाद जैसे हम ओ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने खुद ब खुद सर्च व्यू की कंप्लीटली मेथड इंप्लीमेंट हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे खुद ब खुद मेथड इंप्लीमेंट हो चुका है। तो मैं यहाँ पे एडाप्टर को प्रोवाइड कर देता हूँ, एडाप्टर, बट यहाँ पे एडाप्टर शो नहीं हो रहा है। तो एडाप्टर को शो करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसको हम पब्लिक कर देंगे। तो मैं इसको कंट्रोल एक्स कर देता हूँ यहाँ से एंड यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे। ओके, बट इसको सेमी कॉलम हमें देना पड़ेगा एंड हम क्या करेंगे, जो हमने कंट्रोल एक्स किया था जहाँ से, हम वहाँ पे एडाप्टर प्रोवाइड कर देंगे। तो मैं यहाँ पे एडाप्टर लिख देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ का एरर रिजॉल्व है एंड हम अभी एडाप्टर को भी कॉल करेंगे तो खुद ब खुद डिटेक्ट कर लेगा। तो हम एडाप्टर को भी लिख के देखते हैं तो देख सकते हो यहाँ पे एडाप्टर अभी शो हो रहा है। Adapter dot get filter dot filter and इसमें हम ऑब्जेक्ट को क्रिएट कर देंगे एस डॉट टू स्ट्रिंग के नेम से।
ओके, एंड हम रिटर्न में फॉल्स ही प्रोवाइड कर देंगे। तो आप देख सकते हो अभी हमारा कम्प्लीटली वर्क हो चुका है। अभी हम सबसे पहले मोबाइल डिवाइस को कनेक्ट कर देते हैं हमारे प्रोजेक्ट के साथ एंड देखते हैं कि हमारा जो सर्च व्यू है वो इम्प्लीमेंट हुआ है क्या नहीं हुआ है। तो मैं जल्दी से कनेक्ट कर देता हूँ अभी। तो अभी आप देख सकते हो मैंने अभी मोबाइल डिवाइस को कनेक्ट कर दिया है। तो मैं अभी रन ऐप पे क्लिक करता हूँ। जैसे हम रन ऐप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो हम ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक वेट करते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मैसेज भी आ चुका है Gradle finish in 16 second and यहाँ पे अभी इंस्टॉलिंग भी प्रोसेस स्टार्ट हो चुके हैं। मीन्स थोड़ी देर में हमारे मोबाइल डिवाइस में ऐप लॉन्च हो जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन शो हो रही है book app powered by Rohit. Okay, तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा रिसाइकलर व्यू भी ओपन हो चुका है एंड हमारा बुक ऐप भी ओपन हो चुका है। यहाँ पे जो हमने अभी अभी सर्च व्यू इम्प्लीमेंट किए थे वो इम्प्लीमेंट हो चुका है। तो मैं अभी सर्च व्यू पे क्लिक कर देता हूँ एंड मैं अभी टाइप कर देता हूँ टू। तो आप देख सकते हो अभी सर्च व्यू काम नहीं कर रहा है, तो ठीक है। तो टू जैसे हमने सर्च किए एंड थ्री जैसे सर्च किए यहाँ पे सर्च नहीं हो रहा है। तो हमसे एक मिस्टेक हो चुकी है, तो मैं आपको सबसे पहले कोड में बता देता हूँ। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एडेप्टर डॉट गेट फिल्टर जो हमने इम्प्लीमेंट किया है वो ऑन क्वेरी टेक्स्ट चेंज में करना है, ना कि हमें टेक्स्ट सबमिट में करना है। ओके, तो मैं इसको कंट्रोल वी से कट कर देता हूँ एंड यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। अभी अगेन मैं रन ऐप पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम रन ऐप पे क्लिक करेंगे सेम प्रोसेस हो जाएगी, यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो हम तो ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक वेट करते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अगेन मैसेज आ चुका है ग्रेडल बिल्ड फिनिश। तो यहाँ पे इंस्टॉलिंग अगेन प्रोसेस स्टार्ट हो चुके हैं। यहाँ पे मैसेज भी आ चुका है लॉन्च सक्सेस का एंड हमारे इसमें ऐप लॉन्च हो चुका है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन भी शो हो रही है, same book app powered by Rohit. तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा रिसाइकलर व्यू भी शो हो रहा है। तो मैं अभी सर्च बार पे सर्च क्लिक कर देता हूँ एंड यहाँ पे मैं अभी सर्च करके देखता हूँ टू। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अभी हमारा सर्च व्यू कम्प्लीटली वर्क कर रहा है। तो अभी मैं क्लोज कर देता हूँ इसको एंड अभी मैं सेवन टाइप कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो बुक सेवन आ चुका है। अभी मैं एट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो बुक एट भी आ चुका है। मैं इसको क्लोज कर देता हूँ एंड अभी मैं नाइन पे क्लिक कर देता हूँ। तो देखो हमारे इसमें कोई नाइन नहीं है, इसलिए कोई डेटा शो नहीं हो रहा है। तो आई होप गाइज अभी आपको समझ में आया होगा कि सर्च व्यू को कैसे इंप्लीमेंट करते हैं हमारे ऐप में। तो आई होप गाइज आपको अभी ये सीरीज समझ में आई होगी कि हमने बुक ऐप कैसे क्रिएट किया होगा। तो ऐसे ही सीरीज आपको चाहिए तो इस चैनल को subscribe करके जाना एंड हम नेक्स्ट वीडियो जल्दी ही लाने वाले हैं दूसरे सीरीज में। तो मिलते अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।